हेलो फ्रेंड्स, मैं हिमांशु थापा एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं pw upsc wallah में। दोस्तों आज हमारा फोकस बैच है और इस फोकस बैच में हम लोग बात करने वाले हैं आज जिस टॉपिक की, वो टॉपिक है हमारा प्रेशर बेल्ट। ठीक है, आज हम लोग बात करने वाले हैं कंप्लीट प्रेशर बेल्ट को समझने वाले हैं, क्या होता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर, कैसे बनते हैं pressure belts, कौन सा हमारा थर्मली इंड्यूस होता है मतलब कि तापमान पे आधारित होता है, कौन सा जो है अर्थ के रोटेशन पे आधारित होता है। तो ये आपको पूरा आज प्रेशर बेल्ट में मिलने वाला है। तो आइए हम लोग अपनी जर्नी स्टार्ट करते हैं। में हम लोग बात करने जा रहे हैं आज, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे एटमॉस्फेरिक प्रेशर की। ठीक है, यहां पर हम लोग सबसे पहले जो बात करेंगे वो बात करेंगे एटमॉस्फेरिक प्रेशर की। ठीक है, कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता क्या है, जिसको आप बोल सकते हैं एक तरीके से कि वायुमंडलीय दाब। ठीक है, तो ये वायुमंडलीय दाब होता क्या है, वायुमंडलीय दाब होता क्या है, इसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। यहां पर याद रखिएगा कि ये नॉर्मल हम लोग प्रेशर के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, हम लोग एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बारे में बात कर रहे हैं। और एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बारे में अगर हम लोग बात कर रहे हैं तो एक चीज बताओ भाई, सबसे पहले तो यहां पर बात करेंगे हम लोग वायु की ना, तो सबसे पहले तो हम लोग एयर की बात करेंगे, क्योंकि यहां पर अगर हम लोग इसमें दो शब्द देखें तो एटमॉस्फेयर आ रहा है। अब एटमॉस्फेयर क्या आ रहा है, ये तो एटमॉस्फेयर क्या होता है ये तो मैंने आपको बता ही रखा है। तो सबसे पहले हम लोग यहां क्या बात करेंगे, हम लोग यहां बात करेंगे वायु की। ठीक है, अब आप जानते हैं जब हम बात करते हैं एयर की तो air is what, it is a mechanical mixture of gases. ठीक है, अगर हम लोग यहां पर एयर की बात करें तो ये बेसिकली क्या है, हम लोग ये कह सकते हैं कि एक मैकेनिकल मिक्सचर है, मैकेनिकल मिक्सचर ऑफ गैसेस। ये बात हम बोल सकते हैं कि नहीं, हम बिल्कुल बोल सकते हैं कि ये जो है ये यांत्रिक मिश्रण है गैसों का, हिंदी वाले लिख सकते हैं यांत्रिक मिश्रण गैसों का। ठीक है, इसका मतलब अगर गैस है, इसका मतलब गैस है अगर, तो जो ये वायु है, ठीक है, ये जो वायु है इसका क्या होगा, भार होगा, इसका अपना क्या होगा, एयर का वेट होगा, इजंट it? Obviously बात है भाई, अगर एयर है तो एयर का वेट होगा, राइट। और अगर एयर का वेट है तो ये एयर का वेट जो है ये कैसे होगा, ये कहां लगेगा? तो ऑब्वियस सी बात है अगर कोई भारी चीज है तो वो नीचे ही की तरफ क्या होगा, उसका प्रेशर एग्जर्ट होगा, बिल्कुल होगा। और इस तरीके से अगर हम लोग देखें, इस तरीके से देखें तो हमारा यहां पर क्या है, this is our sea level, ये हमारा क्या है, ये हमारा है सी लेवल, समुद्र तल इसको बोल सकते हैं हम लोग। ठीक है, ये हमारा क्या है, ये समुद्र तल है। और ये आप कह सकते हो यहां पर अगर हम इसकी हाइट देखें तो जीरो मीटर है, जीरो मीटर है इसकी हाइट यहां पर। ठीक है, तो यहां पर जो एयर है हमारा, एयर, एयर का प्रेशर भी तो लग रहा होगा, एयर का आप कह सकते हैं भार, भार लग रहा होगा। और जो एयर का ये भार लग रहा है ये पर यूनिट एरिया पे लग रहा होगा। ऑब्वियस सी बात है कि यहां पर जो आपका एरिया है, अब ये पर यूनिट एरिया आप प्रति इकाई क्षेत्र को मान सकते हो, सेंटीमीटर, है ना, इसको मीटर मान सकते हो, इसको किलोमीटर मान सकते हो, कुछ भी मान सकते हो। तो यहां पर जो आपका ये यूनिट एरिया है, इस यूनिट एरिया में क्या हो रहा होगा, इस यूनिट एरिया में ये पर यूनिट एरिया पे आपका एयर का प्रेशर लग रहा होगा कि नहीं लग रहा होगा, एयर का भार लग रहा होगा, एयर का आप कह सकते हो वेट लग रहा होगा। अगर इसको हिंदी में बोलूं तो मैं बोल सकता हूं भार, ठीक है। पर यूनिट एरिया का मतलब क्या हो गया, प्रति इकाई क्षेत्र, ये भी कह सकता हूं मैं, क्या बोल सकता हूं, प्रति इकाई क्षेत्र बोल सकता हूं, राइट। तो यहां पर पर यूनिट एरिया का जो वेट लग रहा है, पर यूनिट एरिया का जो वेट लग रहा है, इसी वेट को हम बोलते हैं क्या, इसी वेट को बोलते हैं प्रेशर, है ना। तो ये आपका जो यहां पर है, इसी को हम क्या बोलते हैं, इसी को हम बोलते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर। इट इसी को हम क्या बोलते हैं, इसी को हम लोग बोलते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ठीक है। इसी को, इसी वेट से लगने वाली चीज को हम क्या बोलते हैं, एटमॉस्फेरिक प्रेशर बोलते हैं बेटा, ठीक है। क्या बोल रहे हैं, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, वायुमंडलीय दाब, वायुमंडलीय दाब। और ये जो वायुमंडलीय दाब है, ये वायुमंडलीय दाब है, इसको बेसिकली जो है हम लोग मेजर करते हैं बैरोमीटर से। इसका जो मापन होता है, इसका जो मापन होता है वो किससे होता है, वो होता है बैरोमीटर से। इसका जो मेजरमेंट होता है वो किससे होता है, इसका मेजरमेंट बैरोमीटर से होता है। मैं फिर से बता रहा हूं, इसका मेजरमेंट जो है वो किससे हो रहा है बेटा, तो आप बोलेंगे सर बैरोमीटर से, ठीक है। तो भाई लिख दिया बैरोमीटर यहां पर तुम्हारे लिए, ठीक है, यहां पर लिख दिया बैरोमीटर। अब जो है इसको हम लोग जो मेजर करते हैं वो बेसिकली मेजर करते हैं किसमें, मिली बार में मेजर करते हैं। हम लोग इसको किसमें मेजर करते हैं, मिली बार में, जिसको एमबी से हम रिप्रेजेंट करते हैं, हम एमबी से रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये प्रति इकाई क्षेत्र पे लगने वाले डाइन, हजार डाइन का मतलब होता है, ठीक है। एक सेंटीमीटर यूनिट पे हजार डाइन जो लग रहे हैं उसी को हम क्या बोलते हैं, उसको हम मिली बार बोलते हैं। खैर हमें उतना टेक्निकल नहीं जाना है, हम लोग अब ज्योग्राफी पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो साइंटिफिक ज्यादा हम लोग नहीं जाएंगे। यहां पर आपका क्या है, बेसिकली एक प्रेशर लग रहा है। और आपको मैं बता दूं कि जो सी लेवल होता है, सी लेवल पे मैक्सिमम प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है। मैक्सिमम एटमॉस्फेरिक प्रेशर अगर कोई आपसे बोले तो आप क्या बोलेंगे, आप कहेंगे ये समुद्र तल पे लग रहा है। अधिकतम, अधिकतम वायु दाब जो है वो कहां लग रहा है, अधिकतम वायु दाब आपका समुद्र तल पे लग रहा है। हिंदी वाले लिख सकते हैं, अधिकतम वायु दाब समुद्र तल पे लग रहा है। Maximum atmospheric pressure is at the sea level, मतलब कि जीरो मीटर पे होता है, ठीक है। तो ये तो हमने बात कर ली किसके बारे में कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता क्या है। अब आप, आपको मालूम है कि कितना लगभग यहां पर भार होता है एयर का। अगर आपसे कोई पूछे सी लेवल पे वेट कितना होता है वायु का, भार कितना होता है, ठीक है, वेट जिसको हम बोल रहे हैं वो वेट कितना है, तो आप बोलेंगे सर यहां पर वेट होता है hundred thousand and thirty four grams, मतलब कि एक किलो वजन, एक किलो से ज्यादा हमारे ऊपर क्या हो रहा है, एयर का प्रेशर लग रहा है। आपके दिमाग में आएगा सही में क्या, एक किलो आप क्या फील कर रहे हो जब आप चेन्नई पे खड़े हैं या आप किसी बीच पे खड़े हैं? क्या आपने महसूस करा कि आपके ऊपर एक किलो एयर का प्रेशर लग रहा है? नहीं महसूस करा होगा। इसलिए आपने नहीं महसूस करा होगा क्योंकि जो आपकी बॉडी है वो भी उतना ही इक्वल प्रेशर बाहर की तरफ एग्जर्ट कर रही है। मतलब जितना प्रेशर हमें लग रहा है उतना ही प्रेशर हमारी बॉडी भी एग्जर्ट कर रही है बाहर की तरफ। चलो ठीक है, ये तो बात समझ में आ गई हमें कि सर समुद्र तल पे अगर हम हैं, अगर हम सी लेवल पे हैं तो हमको प्रेशर फील नहीं हो रहा है, क्योंकि यहां पर हम जितना प्रेशर हमें लग रहा है उतनी प्रेशर हमारी बॉडी भी बाहर की तरफ लगा रही है। लेकिन आपको मालूम है जब आप पहाड़ की तरफ चढ़ते हैं, जब आप ऊंचाई पे चढ़ते हैं, तो आपको मालूम होगा अगर यहां पर मैं कह रहा हूं कि मैक्सिमम एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, इसका मतलब यह है कि ऊंचाई के साथ जाने पर, इसका मतलब क्या है कि विद हाइट, अगर मैं ऊंचाई पे जाऊंगा, ठीक है, तो क्या होगा, with height the pressure will increase, with increasing height. मैं कह सकता हूं ये कि with increasing height, with increasing height pressure will decrease, pressure will decrease with increasing height. तो आप कहेंगे मतलब कि हिंदी वाले लिख सकते हैं ऊंचाई के साथ, ऊंचाई के साथ दबाव में, वायु दाब में कमी आएगी। ऊंचाई के साथ क्या होगा, वायु दाब में कमी आएगी। क्यों भाई? वही सिंपल सी बात है कि एयर जो है आपका, उसका भार है, तो वो कहां लगेगा, नीचे की तरफ। और नीचे की तरफ जब एयर का भार लगता जाएगा तो ऊपर प्रेशर ऑब्वियस सी बात है कम हो जाएगा। सबसे ज्यादा प्रेशर हमारे कहां पर होगा, सी लेवल पे होगा। तो यहां पर एक चीज याद रखनी है कि ऊपर जाने पे, ऊपर जाने पे ऊंचाई के साथ क्या होता है, प्रेशर कम होता है। अब आप पहाड़ चढ़ रहे हैं, आप माउंटेन चढ़ रहे हैं, तो आप ऊंचाई पे जा रहे हैं, राइट। आप पहुंच गए, पता चला 4000 मीटर, 4 किलोमीटर की ऊंचाई पे पहुंच गए। अब आप 4 किलोमीटर की ऊंचाई पे जब पहुंचे तो वहां पर हुआ क्या कि प्रेशर हो गया आपका कम, जो बॉडी पे लग रहा था वो तो प्रेशर कम हो गया, लेकिन आपकी बॉडी से जो आपका प्रेशर है, जो एग्जर्ट बाहर की तरफ हो रहा है, वो तो उतना ही है। इसका मतलब क्या है कि प्रेशर आपका जो बैलेंस हो जा रहा था सी लेवल पे, जो प्रेशर लग रहा था और जो प्रेशर बाहर जा रहा था, वो जो बैलेंस हो रहा था, वो संतुलन जो बढ़ रहा था, वो संतुलन यहां बिगड़ जाएगा, क्योंकि भाई अब आपकी बॉडी ज्यादा प्रेशर बाहर की तरफ एग्जर्ट कर रही है और आपका प्रेशर जो बाहर से वायुमंडल से लग रहा है वो कम है, प्लस यहां ऑक्सीजन भी कम है, प्लस ऊंचाई के साथ क्या होगा भाई, ऑक्सीजन भी एक गैस है जो कि हमें सतह पे ज्यादा मिलेगी, ऊंचाई के साथ ऑक्सीजन भी कम हो रही है। इसके वजह से आपको मालूम है आपके नाक से, कान से खून निकलने लगता है, राइट, प्रेशर का बैलेंस बिगड़ जाता है। खैर हमारा साइंस से मतलब नहीं है, लेकिन मैं आपको ये कॉन्सेप्ट जो है ये थोड़ा सा समझा रहा था। अब हमें यहां पर एक चीज समझनी पड़ेगी, हमें यहां समझना पड़ेगा कि यहां पर आ, कुछ कॉन्सेप्ट हमें समझने पड़ेंगे। जैसे कि सबसे पहली चीज तो कि आइसोबार क्या होता है, ठीक है। यहां पर आपको एक शब्द यहां पर समझना पड़ेगा कि आइसोबार क्या होता है, ठीक है। व्हाट इज आइसोबार, जिसको हम बोलते हैं समदाब रेखाएं, ठीक है। ये आपको समझना पड़ेगा कि समदाब रेखाएं क्या होता है, ठीक है। तो ये बेसिकली क्या है, काल्पनिक रेखा है, ये क्या है, इमेजिनरी लाइन है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, मैं लिख भी दे रहा हूं यहां पर ताकि आप नोट्स बनाते चलें। It is an imaginary line, it is an imaginary line, it is an imaginary line, it is an imaginary line joining, joining places, joining places, joining places of equal pressure, of equal pressure, ठीक है। यहां पर आपसे अगर कोई पूछे कि समदाब रेखाएं क्या हैं, तो आप समदाब रेखाओं को क्या बोलेंगे कि ये एक काल्पनिक रेखा है, ठीक है। ये कैसी रेखा है, ये एक काल्पनिक रेखा है। पहली चीज कि समदाब रेखाएं काल्पनिक रेखा है, जो याद रखिएगा, जो, जो बराबर, जो बराबर दबाव वाले या दाब वाले, दाब वाले क्षेत्रों को, क्षेत्रों को जोड़ती है, क्षेत्रों को जोड़ती है, ये भी इंपॉर्टेंट है। क्षेत्रों को क्या कर रही है, जोड़ती है, ठीक है। अब यहां पर आप बोलेंगे सर इसका मतलब क्या है। सपोज मैं ऐसे कहता हूं ये है इंडिया हमारा, ठीक है, this is India, this is India, ठीक है, ये इंडिया है हमारा। और अगर मैं यहां पर कहूं कि यहां पर सपोज इंडिया में यहां पर है एक सौ बारह मिलीबार, ठीक है, यहां पर, यहां पर समुद्र में है, इधर है एक सौ बारह मिलीबार, ठीक है, इधर समुद्र में है एक सौ बारह मिलीबार, ठीक है। फिर यहां पर आपका जो है लैंड पोर्शन आ जाता है, यहां पर हमने कहा एक सौ बारह मिलीबार, ठीक है। इसी तरह हम देखते हैं, इसी तरह हम देखते हैं अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग सेम टेम्परेचर होंगे। सपोज यहां पर भी हो सकता है, इस वाले रीजन में भी हो सकता है आपका एक सौ बारह मिलीबार इधर, ठीक है। तो यहां से अगर मैं एक लाइन ज्वाइन कर दूं इसको, अगर मैं ऐसे एक लाइन ज्वाइन कर दूं तो ये हमारी क्या बन गई, ये हमारी बन गई आइसोबार। तो ये लाइन जो बन गई ये आइसोबार। इसी तरीके से हो सकता है हम और एक और आइसोबार बना दें, एक और आइसोबार। यहां हमने बोला कि एक सौ आठ मिलीबार है, ठीक है। ये जो लाइन रिप्रेजेंट कर रही है ये एक सौ आठ मिलीबार को रिप्रेजेंट कर रही है। मतलब आप देख रहे हैं जहां जहां पर मैं ये लाइन जा रही है वहां वहां पर एक सौ आठ मिलीबार आपका क्या होगा, प्रेशर होगा, ठीक। यहां हमने देखा, पता चला यहां हमने देखा इस तरीके से, यहां हमने कहा कि प्रेशर है नौ सौ छियानवे मिलीबार, ठीक है, यहां पे लिख दिया नौ सौ छियानवे मिलीबार। तो जहां जहां से ये रेखा गुजर रही है, जहां जहां से ये लाइन, इमेजिनरी लाइन गुजर रही है, वहां वहां पे आपका क्या होगा प्रेशर, हर जगह पे नौ सौ छियानवे मिलीबार होगा, नौ सौ छियानवे मिलीबार आपका यहां पर एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा। तो बेसिकली ये लाइंस क्या हैं, ये लाइंस जो हैं इक्वल, इक्वल जो आपके जहां पर प्रेशर होता है उनको जोड़ती चलती है। ये काल्पनिक रेखाएं हैं, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया क्या, ये मैंने बता दिया आपको समदाब रेखाओं के बारे में। कई बार हम लोग आइसोबार को यूज करेंगे, ठीक है। अब यहां पर आपको कुछ चीज समझनी है। क्या समझना है? सबसे पहले आपको समझना है कि हम लोग जो बात कर रहे हैं प्रेशर की, वो बात प्रेशर की कहां कर रहे हैं। देखिए प्रेशर की बात जो है वो हमारे सरफेस पे एक तो हो सकती है और सरफेस के ऊपर भी हो सकती है, ठीक है। प्रेशर जो है अलग-अलग तरीकों से है, रिलेटेड है। अब सबसे पहले, सबसे पहले कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स आपको, कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजीज और बेसिक प्रेशर आपको समझना पड़ेगा क्या होता है। पहली चीज तो आपको समझनी पड़ेगी कि जो आपका मूवमेंट ऑफ एयर होता है, ठीक है, आपको कुछ चीज समझनी पड़ेगी कि जो आपका मूवमेंट ऑफ एयर है, ठीक है, मतलब कि वायु का संचलन आप कह सकते हैं। जो वायु का संचलन है बेटा, क्या मैंने फिर से बोला, वायु का संचलन ये किस पर निर्भर करता है? वायु का संचलन निर्भर करता है कि वहां पर प्रेशर कैसा है। वायु का संचलन किस पर निर्भर करता है? वहां पर प्रेशर कैसा है। जैसे सपोज आप यहां पर, यहां पर मैं कहता हूं यह हमारी सतह है, यह हमारी सतह है, ठीक है, और सतह पे इस जगह पे, सतह पे इस जगह पे मैं मान लेता हूं पॉइंट ए, ठीक है, प्लेस ए मान लेता हूं। प्लेस ए में मैं कह रहा हूं कि यहां पर हमारा वायु दाब है 1008 एमबी, ठीक है, एक मान लो फिगर, एक काल्पनिक फिगर है, 1008 एमबी है यहां, ठीक है। अब यहां पर प्रेशर अगर मैंने देखा, यहां पे प्रेशर देखा, यहां पर क्या है प्रेशर, यहां पर है बी प्रेशर, यहां पर है बी पॉइंट, और यहां मैंने मान लिया प्रेशर है हमारा 102 एमबी, ठीक है, यहां हमने प्रेशर मान लिया कितना है हमारा 102 एमबी प्रेशर है, या मान लो 1000 एमबी प्रेशर है, ठीक है, 1000 एमबी हमारा यहां पर प्रेशर है। तो आपने कहा ठीक है सर, तो अब मुझे बताइए यहां पर हाई प्रेशर कहां है, लो प्रेशर कहां है? तो आप कहेंगे सर यहां पर हमारा जो है ज्यादा प्रेशर दिख रहा है हमें, तो हम इसको हाई प्रेशर बोल देंगे, है ना, और यहां पर हमारा कम दिख रहा है तो हम इसको बोल देंगे लो प्रेशर। अभी होता क्या है हाई प्रेशर लो प्रेशर, मैं बहुत डिटेल में बताऊंगा आपको, ठीक है, लेकिन अभी फिगर देख के तो हम क्लियरली कह सकते हैं ना, इतना तो ज्ञान हम सबको है कि फिगर में ज्यादा ये है तो हम कह देंगे हाई प्रेशर, यहां कम है तो हम कह देंगे लो प्रेशर। अब याद आपको ये रखना है यहां पर इंपॉर्टेंट चीज कि जो मूवमेंट ऑफ एयर होता है, ये मूवमेंट ऑफ एयर हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर होता है। मूवमेंट ऑफ एयर जो है वो मैंने क्या बताया आपको, हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ होता है। इज इट क्लियर? क्या ये बात समझ में आ रही है? तो आप कहेंगे ठीक है सर। अब एक केस अगर हम यहां और ले लें और मैं यहां पर कहूं, यहां पे कहूं कि यहां पर क्या है, यहां पर है हमारा सी पॉइंट और यहां पर एक सौ चार, एक हजार चार एमबी हमारा प्रेशर है, ठीक है। अब मुझे बताइए मूवमेंट ऑफ एयर कैसे होगा, अब मुझे बताइए मूवमेंट ऑफ एयर कैसे होगा। अब यहां आप देख रहे हैं क्या है, यहां है आपका हजार एमबी और यहां पर है एक हजार चार एमबी, ठीक है, यहां पर है एक हजार चार एमबी, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है यहां पर क्या हुआ, हाई प्रेशर हुआ। किसके रेस्पेक्ट में? इसके रेस्पेक्ट में हाई प्रेशर हुआ, ठीक है। और हाई प्रेशर अगर इसके रेस्पेक्ट में ये है तो मूवमेंट ऑफ एयर कैसी होगी? मूवमेंट ऑफ एयर इस तरफ होगी, इस तरफ होगी मूवमेंट ऑफ एयर, है ना, क्योंकि हाई प्रेशर यहां है, लो प्रेशर यहां। इसका मतलब हम ये कह सकते हैं, इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि जो मूवमेंट ऑफ एयर है, जो मूवमेंट ऑफ एयर है वो हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर होगी। क्या ये बोल सकता हूं कि हमेशा it will be, movement of air will be, will be from high pressure towards, high pressure towards low pressure, high pressure towards low pressure. ये मैं बोल सकता हूं high pressure towards low pressure, बिल्कुल मैं बोल सकता हूं, राइट। मैं ये कह नहीं सकता हूं क्या कि जो संचलन वायु का है वह वायु का संचलन, वायु का संचलन उच्च दाब से, उच्च दाब से निम्न दाब की ओर होगा, उच्च दाब से निम्न दाब की ओर होगा। ये बात हम बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते हैं? उच्च दाब से निम्न दाब की ओर होगा, हमेशा होगा, है ना, उच्च दाब से निम्न दाब की ओर होगा, isn't it? We can clearly say that the movement of air, the movement of air will be from high pressure towards the low pressure. उच्च दाब से निम्न दाब की तरफ होगा। ये चीज हम क्लियरली यहां पर कह सकते हैं। लेकिन यहां पर एक और चीज आपको देखने को और समझने को मिली होगी, वो ये है कि जो ये प्रेशर शब्द है, ये जो हाई प्रेशर लो प्रेशर, ये एब्सोल्यूट टर्म नहीं है। याद रखिएगा, यहां पर नोट करके लिख लीजिएगा, नोट करके आपको क्या लिखना है, नोट करके लिख लेना है कि high pressure, high pressure and low pressure are not, are not absolute terms, are not absolute terms, rather they are, rather they are, rather they are relative in nature, rather they are relative in nature, rather they are what? They are relative in nature. यहां पर मैंने जो बात बोली वो ये बोली है कि उच्च दाब जो है, उच्च दाब एवं निम्न दाब, याद रखिएगा, उच्च दाब एवं निम्न दाब ये सापेक्षिक हैं, ठीक है। यह, अ, साप, यह निरपेक्ष शब्द ना होकर, यह निरपेक्ष शब्द ना होकर, निरपेक्ष शब्द ना होकर क्या है, तो आप बोलेंगे निरपेक्ष शब्द ना होकर यह सापेक्षिक स्वभाव का शब्द है, सापेक्षिक स्वभाव का शब्द है, सापेक्षिक स्वभाव का शब्द है, ठीक है। ये बात समझ में आ गई? क्या है? नहीं समझ में आई, मैं बता रहा हूं समझ में आई। कहने का मतलब यही एब्सोल्यूट नहीं है, मतलब यह है कि आप किसी जगह को निर्धारित करके ये नहीं बोल सकते कि यहां पर हाई प्रेशर है, ठीक है। ये रिलेटिव है कि किस जगह से आप उसका कंपैरिजन कर रहे हैं। सपोज अगेन मैं आपको यहां बताता हूं, अगेन मैं आपको बताता हूं, यहां पर, यहां पर अगर आप देखेंगे कि ये हमारा अगर भारत देश है, this is you know India, अगर ये हमारा भारत देश है राइट। तो मैंने कहा यहां पर क्या, यहां पर मैंने कहा कि यहां पर हमारा है 112 एमबी, यहां मैंने मान लिया क्या 112 एमबी हमारा प्रेशर है, ठीक है। यहां पर मैंने माना कि नौ सौ चौरानबे एमबी हमारा प्रेशर है, ठीक है, नौ सौ चौरानबे एमबी हमारा प्रेशर है। और यहां पर मैंने माना कि इस तरफ जो है नौ सौ अट्ठानबे एमबी प्रेशर है, ठीक है। यहां पर क्या माना नौ सौ अट्ठानबे एमबी, तो ये हो गया प्लेस ए, ठीक है, इसको मान लो प्लेस बी, इसको मान लो प्लेस सी, ठीक है। ये आपके पास तीन जगहें हैं जहां पर अलग-अलग प्रेशर है। तो इसको अगर मैं देख के कहूं, अगर मैं इस पॉइंट से इसको कंपेयर करूं, किससे, इसको और बी को कंपेयर करूं, ठीक है, अगर मैं ए को बी से इसकी तुलना करूं तो मैं क्या कहूंगा, हजार बारह एमबी हमारा ज्यादा है और नौ सौ अट्ठानवे एमबी क्या है हमारा कम है, ऑब्वियस सी बात है कम है, ठीक है। तो यहां पर मैं कह दूंगा कि भैया इन दोनों के कंपैरिजन में ये क्या है, हाई प्रेशर है, और ये बी वाला क्या है, ये बी वाला आपका लो प्रेशर है। दिख रहा है क्लियरली, हमको दिख रहा है लो प्रेशर है। तो क्या मैं बोल दूं कि बी लो प्रेशर क्षेत्र है? ये क्या मैं बोल दूं कि बी जो है वो लो प्रेशर है? नहीं बोल सकता। क्यों नहीं बोल सकता बी लो प्रेशर है? क्योंकि अगर सोचिए मैं बी और ए को कंपेयर ना करके बी और सी को कंपेयर कर रहा होता तो क्लियरली हमको यहां पर दिख रहा है क्या कि ये वाला जो है यहां पर नौ सौ चौरानबे, नाइन नाइंटी फोर एमबी कम है नाइन नाइंटी एट से। ये चीज हमको क्लियरली समझ में आ रही है। इसका मतलब इस केस में ये लो प्रेशर है, ठीक है, और ये वाला क्या है, हाई प्रेशर है, ये वाला क्या है, हाई प्रेशर है। तो मेरी बात जो मैं बताना चाह रहा था आपको यही है क्या कि ये जो टर्म्स देख रहे हैं आप, ये क्या है, रिलेटिव है, किससे कंपेयर कर रहे हो, किसके रिलेशन में आप देख रहे हो, है ना, सापेक्षिक है कि आप तुलना किससे कर रहे हैं। तो अगर ए और बी की करेंगे तो पता चला बी लो प्रेशर है, लेकिन बी और सी की कर दिया तो पता चला क्या है, ये हाई प्रेशर है। मतलब बी लो प्रेशर भी दिख रहा है आपको और बी हाई प्रेशर भी दिख रहा है। तो आप फिक्स नहीं कह सकते हैं कि बी का क्षेत्र जो है वो कैसा है। सिमिलरली यहां पर भी हो सकता है कि यहां पर 112 एमबी है, अगर हम लोग इधर देखें तो यहां पता चला कि, आ, यहां पर एक सौ, you know, अट्ठारह एमबी है, जो कि बहुत हाई प्रेशर है। तो इन दोनों को अगर हम डी को, डी को ए से कंपेयर करें तो यहां पर हमें क्या दिखेगा, ये हाई प्रेशर दिखेगा, और यहां पर ये हमको क्या दिखेगा इस केस में डी और उसमें ये हमें लो प्रेशर दिखेगा। तो कोई भी फिक्स जो है आप कह नहीं सकते वो जगह पे फिक्स आपका प्रेशर होता है। तो these terms, यही मैंने बताया कि ये जो शब्द हैं हाई प्रेशर है ना, ये जो शब्द है लो प्रेशर, ये एब्सोल्यूट नहीं है, ये आपका फिक्स नहीं है, ये निरपेक्ष शब्दावली नहीं है, ये जो है ये सापेक्षिक है। ये I hope आपके बाद क्लियर हो गई होगी इस एग्जाम्पल के थ्रू भी, ठीक है। तो ये हमने छोटी सी बात करी यहां पर मूवमेंट ऑफ एयर की भी, ठीक है, यहां पर हमने छोटी सी बात करी मूवमेंट ऑफ एयर की भी कि movement of air high pressure से लो प्रेशर चलता है। अब आइए एक और बात करते हैं यहां पर, अब एक और बात करते हैं, अब बात करते हैं हमारा कि अगर मैं कहता हूं कि लो प्रेशर है, जब भी आपके दिमाग में क्या है, लो प्रेशर है, तो कुछ चीजें मैं बता रहा हूं, इसको हम लोग समझेंगे भी डिटेल में, लेकिन अभी फिलहाल आप समझिए जो मैं लिखवा रहा हूं, इसको हम लोग डिटेल में समझने की कोशिश बाद में करेंगे। यहां पर अगर मैंने लिखवाया है कि निम्न दाब है, यहां मैंने लिखवाया है क्या कि अगर यहां निम्न दाब है, यहां पर लो प्रेशर है, तो लो प्रेशर में आपको क्या समझना है? लो प्रेशर में आपको समझना है कि अगर if the if the isobars if the isobars are circular are circular, ठीक है, तो क्या होगा? तो यहां पर हम बोलेंगे साइक्लोनिक प्रेशर होगा, यहां पर साइक्लोनिक लो प्रेशर कहलाएगा, ये जगह कहलाएगी साइक्लोनिक लो प्रेशर एरिया, ठीक है। यहां पे साइक्लोन आने, आने की आपकी संभावनाएं पूरी बन जाएंगी। जब आपका प्रेशर कैसा होगा, सोचो एक स्थान है, मैं इसको एग्जांपल के तौर पर दिखा रहा हूं, ये आपका स्थान है, ठीक है, एक प्लेस है, पर्टिकुलर प्लेस है। यहां पर हमने कहा कितना है, यहां पर हमने कहा नौ सौ चौरानवे एमबी है। ये जो है सेंटर में, केंद्र में क्या है, नौ सौ चौरानवे, और इसके चारों ओर, इसके चारों ओर जैसे जैसे आप बाहर की ओर निकल रहे हैं, जैसे जैसे आप बाहर की ओर निकल रहे हैं, यहां पर आप देख रहे हैं क्या, यहां पर आप देख रहे हैं कि प्रेशर बढ़ रहा है। मतलब यहां पर हमने देखा नौ सौ अट्ठानबे एमबी, ठीक है, यहां हमने देखा एक, एक हजार दो एमबी, यहां देखा एक हजार छह एमबी। तो प्रेशर क्या हो रहा है, धीरे धीरे बढ़ रहा है। तो मैं कह सकता हूं यहां पर क्या है, यहां पर है हाई प्रेशर, है ना, यहां पर इसके बाद हाई प्रेशर, इधर भी हाई प्रेशर है ना, ये वही लाइन तो है एक हजार छह एमबी वाली, एक हजार दो एमबी वाली और नौ सौ अट्ठानबे एमबी वाली। और आप जानते हैं हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ एयर मूव करती है। तो याद रखिएगा, जब आपका हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर एयर मूव करेगी, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर एयर मूव करेगी, ठीक है, इनवर्ड्स इस तरीके से आएगी, तो हमेशा यहां पर साइक्लोन बनने की संभावना होती है, जो अभी हम आगे देख लेंगे, ठीक है, आगे हम देख लेंगे कि कैसे मूवमेंट होता है एयर। तो ये क्या हो रहा है, अंदर की तरफ एयर आ रही है, ठीक है। तो क्या मैं बोल सकता हूं यहां पर लो प्रेशर में, क्या मैं बोल सकता हूं if the isobars are circular, है ना, तो साइक्लोनिक कंडीशन है। लेकिन क्या लो प्रेशर में एक चीज और बोल सकता हूं यहां पर कि यहां पर हमेशा कन्वर्जेंस ऑफ एयर होगा, यहां पर हमेशा क्या होगा, कन्वर्जेंस ऑफ एयर, ठीक है, मतलब कि वायु का, वायु का अभिसरण होगा यहां पर, ये बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते हैं। यहां पर आके वायु जो है मिलेगी, अभिसरण मतलब क्या होता है, मिलती है यहां पर। भाई हाई प्रेशर से लो प्रेशर मूव कर रही है तो सब वायु आके मिल रही है कि नहीं मिल रही है। ये जो जा रही है, ये जो डायरेक्शन में दिखा रहा हूं, ये एयर की ही तो दिखा रहा हूं, एयर का movement, this is movement of air, ये जो मैं दिखा रहा हूं this is what, this is movement of air.
एयर मूव करके अंदर की तरफ जा रही है। अगर हमारा आइसोबार, ये भाई आइसोबार है ना, 1006 है और मैंने ऐसे डायग्राम बना रखा है, तो हर जगह पे जहां जहां पे ये लाइन है वो 1006 एमबी को ही तो बताएगी, यही तो अभी आइसोबार में पढ़ा था। तो ये जो आप देख रहे हैं यहां पर जब कन्वर्जेंस ऑफ एयर हो रही है, ठीक है, और जब हमारी समदाब रेखाएं क्या हैं, गोलाकार हैं, यहां पर लिख लो, जब हमारी समदाब रेखाएं क्या हैं, गोलाकार हैं, तो यहां पर क्या है बेसिकली मैंने बताया चक्रवात आने की संभावना है। यहां पर किसकी संभावना, चक्रवात आएगा, चक्रवात आने की संभावना, ठीक है, यहां पर साइक्लोन आने की संभावना है, ठीक। अच्छा, दूसरी चीज, अगर यहां पर, अगर यहां पर यह हो गया हमारा केस ए, ठीक है, और यहां पर अगर हम ऐसे देखें केस बी कि अगर हमारे आइसोबार जो हैं वो इस तरह नहीं है, आइसोबार हमारे सोचो इस तरीके से है, ये है हमारा you know नौ सौ चौरानबे एमबी अगेन, और आइसोबार हमारे कुछ इस तरीके से हैं, ये है हमारा आइसोबार नौ सौ अट्ठानबे एमबी का, ये है इस प्रकार से हमारा you know एक हजार दो एमबी का, इस प्रकार से ये फिर हमारा है एक हजार छह एमबी का, और ये ऐसे करके हमारा एक और बन रहा है एक हजार आठ एम, आठ एमबी का या दस एमबी का, ठीक है, या वॉट एवर, ठीक है, एक हजार ऐसे बना लो दस एमबी का, ठीक है। तो यहां पर आप जब देख रहे हैं तो अब ये सर्कुलर नहीं दिख रहा आइसोबार, क्या यहां पर आइसोबार सर्कुलर है? तो यहां पर लिख लो if the isobars are, if the isobars are elongated, elongated, if the isobars are elongated, then यहां पर इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं ट्रोफ, इसको हम क्या बोलते हैं, ट्रोफ, ठीक है। तो यहां पर क्या बन रहा है, यहां पर इस तरीके से ट्रोफ बन रहा है, जिसको आप गर्त भी बोलते हैं, जिसको आप डिप्रेशन भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, डिप्रेशन भी बोलते हैं, ठीक है। तो अगर हमारी लिख लो समदाब रेखाएं खिंची हुई हैं, हिंदी वाले, अगर हमारी समदाब रेखाएं खिंची हुई हैं इस प्रकार से आपको दिख रही हैं, यहां पर लो प्रेशर है, आप देख सकते हैं नौ हजार नौ सौ चौरानबे एमबी, और धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है, मतलब कि यहां पर हाई प्रेशर है, यही तो है भाई हाई प्रेशर का मतलब है ना, एक हजार, एक हजार नौ सौ अट्ठानबे, एक हजार दो, एक हजार छह, इसका मतलब मूवमेंट कैसा हो रहा होगा एयर में, मूवमेंट एयर में इसी तरीके से हो रहा होगा, मूवमेंट इस तरीके से हो रहा होगा एयर में, लेकिन ये खिंची हुई जो आपकी है सर्कुलर नहीं है, इस केस में जो ये बन रहा है यहां पर क्या बन रहा है, इसको हम बोलते हैं गर्त, इसको हम क्या बोलते हैं, गर्त बोलते हैं। जो ये सेंटर का पॉइंट है, जो ये सेंटर का पॉइंट आप देख रहे हो ये वाला, जहां पर आपको लो प्रेशर दिख रहा है, जो केंद्र है, यहां पर भी देख सकते हैं आप केंद्र है, यहां पर भी केंद्र है। इस लो प्रेशर को हम लोग क्या करते हैं, एल से भी डिफाइन करते हैं, एल, एल भी लिख देते हैं, या हम यहां पर क्या लिख देते हैं, केवल लो, लो अगर हमने लिख दिया, से लो मतलब क्या हो गया, लो पर मतलब हो गया लो प्रेशर। इसका मतलब क्या हो गया, अगर मैंने लो लिख दिया या एल लिख दिया, इसका मतलब लो प्रेशर है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा आप बात। तो ये बात करी हमने किसके बारे में, यहां पर हमने बात करी लो प्रेशर के बारे में। लो प्रेशर में हमेशा एयर क्या होगी, कन्वर्ज करेगी। बताइए क्या यहां पर आप देख रहे हैं एयर क्या हो रही है हमारी, एयर हमारी कन्वर्ज कर रही है। कन्वर्ज कर रही है कि नहीं कर रही है? एयर हमारी जो है हमेशा आप देखेंगे कन्वर्ज कर रही है। क्लियर है बात यहां तक आपको समझ में आ रही है? अब अगर हाई प्रेशर में मैं बात करूं, यहीं पर लिख लो बेटा, अगर मैं यहीं पर हाई प्रेशर के बारे में बताऊं आपको, जिसको हम बोलते हैं क्या, उच्च वायु दाब। उच्च वायु दाब के बारे में भी कुछ चीजें समझ लो, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें हैं। अभी इसको मैं बहुत डिटेल में बताऊंगा कि उच्च वायु दाब के फीचर क्या होते हैं, निम्न वायु दाब के फीचर क्या होते हैं, लेकिन पहले इस चीजों, इन चीजों को जो है, इन चीजों को बड़े आसानी से अपनी कॉपी में लिख लो। अगर मैं कभी भी बात करूं, अगर मैं कभी भी बात करूं किसकी, अगर मैं बात करूं यहां पर उच्च वायु दाब की, हाई प्रेशर के बारे में बात करूं, ठीक है, तो हाई प्रेशर में दो कंडीशन है। एक कंडीशन है आपकी ए, ठीक है, when the isobars, when the isobars are circular, when the isobars are circular, ठीक है। यहां पर हम क्या बोल रहे हैं, जब हमारे, जब समदाब रेखाएं, जब समदाब रेखाएं, जब समदाब रेखाएं क्या होंगी, समदाब रेखाएं क्या होंगी, वृत्ताकार होंगी, समदाब रेखाएं वृत्ताकार है ना, या गोलाकार होंगी, तो क्या होगा, तो क्या होगा, ठीक है, तो यहां पे एंटी साइक्लोन होगा। यहां पे क्या होगा, एंटी साइक्लोनिक कंडीशन होगी। याद रखिएगा, anti cyclonic high pressure, anti cyclonic high pressure होगा यहां पर। मतलब याद रखिएगा कि हमेशा हमेशा एंटी साइक्लोन की कंडीशन में हाई प्रेशर होती है। अब एंटी साइक्लोन होता क्या है, एंटी साइक्लोन है क्या? सपोज ये है हमारा हाई प्रेशर है ना, यहां पर है 1012 एमबी, यहां पर कितना है, ये हाई प्रेशर है 1012 एमबी। बाहर जाने पे, इसके बाहर जाने पे, जब आप बाहर जा रहे हैं तो पता चल रहा है आपको इस प्रकार से हमारा क्या बना हुआ है, हमारे आइसोबार्स बने हुए हैं, और बाहर जाने पे ये आइसोबार में कमी आ रही है। इन आइसोबार्स में क्या आ रही है, आपके कमी आ रही है। क्लियरली दिख रहा है यहां पर आपको 1012 एमबी, 1008 एमबी, 1004 एमबी, 1000 एमबी। तो ये बेसिकली क्या दिखा रहे हैं, ये बेसिकली दिखा रहे हैं कि हमारे जो प्रेशर है वो प्रेशर डिक्रीज हो रहा है बाहर की तरफ। तो मैं क्या ये बोल सकता हूं कि ये लो प्रेशर है? क्या मैं बोल सकता हूं कि ये लो प्रेशर है? ठीक है, और ये हम क्लियरली बोल सकते हैं हाई प्रेशर है। जो केंद्र में हाई प्रेशर है इसको हम क्या बोल देते हैं, एच बोल देते हैं या सिंपली हाई बोल देते हैं। ठीक है, इसको आप एच भी बोल सकते हैं और हाई भी बोल सकते हैं। अब ऑब्वियस सी बात है, मैंने आपको बताया था मूवमेंट ऑफ एयर कैसे होगा। मूवमेंट ऑफ एयर हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर होगा, हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर होगा, इसलिए मूवमेंट हमेशा कैसे होगा, इस तरफ बाहर की तरफ होगा। मूवमेंट जो होगा वो किस तरफ होगा, एयर का बाहर की तरफ मूवमेंट होगा। ठीक है, तो ये जो एयर जा रही है आपकी, ये केंद्र से बाहर की ओर निकल रही है, ये जो आप देख रहे हैं ये केंद्र से बाहर की तरफ निकल रही है। तो क्या मैं ये बोल सकता हूं कि हाई प्रेशर में, हाई प्रेशर में क्या हो रहा है, डाइवर्जेंस ऑफ एयर। क्या मैं बोल सकता हूं डाइवर्जेंस ऑफ एयर हो रहा है? एयर जो है वो क्या हो रही है, वो एक तरफ गिर रही है और दूर दूर फैल जा रही है, फैल रही है, पास नहीं आ रही है, दूर जा रही है, डाइवर्जेंस हो रहा है। तो क्या मैं बोल सकता हूं यहां पर बेटा अपसरण हो रहा है, वायु का अपसरण बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते हैं? आप कहेंगे बिल्कुल बोल सकते हैं। ये क्या हो गया, ये हो गया वायु का अपसरण, यहां पर वायु का अपसरण हो रहा है, ठीक है। तो ये बात जो है बड़ी ही इंपॉर्टेंट है और ये बात आपको समझनी है कि डाइवर्जेंस ऑफ एयर या वायु का अपसरण कहां होता है, हमेशा हाई प्रेशर में होता है। हाई प्रेशर में हमेशा दूर जाती है वायु, ठीक है। तो ये आप यहां पर भी आपने देखा। अच्छा, इसके साथ भी हम बी कंडीशन देख सकते हैं, इसके साथ भी हम बी कंडीशन देख सकते हैं। क्या बी कंडीशन? कि सपोज हमारा इस प्रकार से ये हाई प्रेशर है हमारा, ठीक है, ये हाई प्रेशर है और यहां पर आइसोबार जो हमारे हैं वो आइसोबार्स कैसे हैं, वो आइसोबार जो हैं वो बेसिकली इलोंगेटेड हैं, ठीक है। आइसोबार्स कैसे हैं हमारे, इलोंगेटेड हैं, ठीक है। तो यहां पर हम देख सकते हैं इस तरीके से आइसोबार्स हमारे क्या हैं, इलोंगेटेड हैं, खिंचे हुए हैं इस तरीके से, ठीक है। तो यहां पर हमने कहा, हमने देखा कि लो प्रेशर बाहर की तरफ है, यहां पर ये हम देख सकते हैं लो प्रेशर है, ठीक है, आप क्लियरली देख सकते हैं बाहर जाने पे लो प्रेशर दिख रहा है, अंदर जाने पे हाई प्रेशर है। मूवमेंट ऑफ एयर क्या होगा, बाहर की तरफ। मूवमेंट ऑफ एयर किधर होगा, बाहर की तरफ होगा। मूवमेंट ऑफ एयर इस तरह होगा, मूवमेंट ऑफ एयर इस तरह होगा, मूवमेंट ऑफ एयर इस तरह होगा, है ना, इस तरह मूवमेंट ऑफ एयर आपका होगा। तो यहां पर ये जो खिंचा हुआ भाग है, ये जो खिंचा हुआ भाग है, इसको हम बोलते हैं वेज। इसको हम क्या बोलते हैं, वेज बोलते हैं, या इसको हम बोलते हैं रिज, इसको हम बोलते हैं वेज या रिज। तो यहां पर आप देख रहे हैं, यहां पर आपको क्या दिख रहा है, यहां पर आप देखते हैं साइक्लोन, एंटी साइक्लोन बनते हुए, और यहां पर खिंचा हुआ जो भाग है उसको हम क्या बोल रहे हैं, रिज बोल रहे हैं, ठीक। तो यहां पर आप लिख सकते हैं, यहां पर आप लिख सकते हैं if when the when the isobars are when the isobars are elongated, when the isobars are elongated, तो यहां क्या बन रहा है, यहां पर बन रहा है रिज, यहां पर बन रहा है क्या बेटा, रिज। तो लिख सकते हैं आप जब जब समदाब रेखाएं, समदाब रेखाएं खिंची हुई होती है, जब समदाब रेखाएं खिंची हुई होती हैं तो क्या दिख रहा है आपको, रिज का निर्माण होता है। जब समदाब रेखाएं खिंची हुई हो रही है तो क्या बना हुआ है, यहां रिज बन जा रहा है भाई, ठीक है। तो आपने देखा, आपने देखा, देखो फिर से मैं दिखा दूं, आपने देखा लो प्रेशर में, लो प्रेशर भी ऐसा ही था, लेकिन लो प्रेशर में विंड का मूवमेंट क्या था, अंदर की तरफ, कन्वर्जेंस। यहां पर उसको क्या कह रहे हैं हम, ट्रोफ बोल रहे हैं, ठीक है, या डिप्रेशन बोल रहे हैं, गर्त बोल रहे हैं। यहां पर भी आप देख रहे हैं इस तरीके से अंदर की तरफ। लेकिन हम जब आते हैं हाई प्रेशर में, तो हाई प्रेशर में क्या हो रहा है, मूवमेंट बाहर की तरफ हो रहा है, डाइवर्जेंस हो रहा है। तो लो प्रेशर में कन्वर्जेंस, हमेशा याद रखिए, लो प्रेशर में कन्वर्जेंस ऑफ एयर, वायु पास आएगी, ठीक है, और हाई प्रेशर में हमेशा वायु दूर जाएगी, ठीक है। और अब हम समझते हैं क्या हाई प्रेशर और लो प्रेशर की स्पेशल फीचर्स।
तो अब एक और चीज आपको समझना बहुत जरूरी है यहां पर प्रेशर में, और वो क्या है मैं बताता हूं आपको। तो यहां पर आप जानते हैं कि हमारा अर्थ सरफेस है, दिस इज अर्थ सरफेस, ये हमारी क्या है, पृथ्वी की सतह है, इस तरीके से मान लो, ठीक है। ये हमारा क्या है, अर्थ का सरफेस है, दिस इज अर्थ सरफेस, आप कह सकते हैं पृथ्वी की सतह हिंदी में, है ना, पृथ्वी की सतह। अब यहां पर मैं दो प्लेस ले लेता हूं, एक जगह मैं लेता हूं, एक जगह मैं लेता हूं जहां पर आपका जो हमारी सरफेस है वो सरफेस हमारी क्या है, गर्म है, या ऐसे मान लो हम कहते हैं कि यहां मैं मान लेता हूं इक्वेटर है, यहां मैं मान लेता हूं क्या, विषुवत रेखा है, विषुवत रेखा के समीप क्या हो रहा है, ठीक है, विषुवत रेखा के पास क्या होता है इसको देख लेते हैं। और इधर मान लेते हैं हम क्या है, हमारा ध्रुव है, यहां पर हमारा क्या है, पोल्स हैं, पोल्स या ध्रुव कह लो, ठीक है, इनके पास हम देखते हैं क्या होता है। अब आप जानते हैं कि यहां पर जो हमारी एयर होगी इक्वेटर पे, बताओ मुझे इक्वेटर पे गर्म होगी एयर की नहीं होगी? बिल्कुल होगी, क्योंकि वहां पर जो सन है वो परपेंडिकुलर चमक रहा है ना भाई, लंबवत चमक रहा है, परपेंडिकुलर फॉल कर रही है sun rays, so obviously the air will be what, air will be warmer, ठीक है। तो यहां पर मैं कह सकता हूं कि यहां पर हमारा वार्मर यूनिट होगा एयर का। यहां पर मैं कह सकता हूं कि जो हमारी इकाई जो गर्म है हमारी वायु कैसी होगी, यहां वायु हमारी गर्म वायु होगी। और अगर गर्म वायु है, गर्म वायु है तो क्या हो रहा है, अच्छा इससे साथ साथ एक चीज और समझ लो, यहां पर मान लो एक हमारा लिड है, और ये लिड क्या है, ये लिड है हमारा ट्रोपोपॉज मान लो, ठीक है, ये लिड है ट्रोपोपॉज, ठीक है। अब ट्रोपोपॉज के ऊपर जो है, आप जानते हैं ट्रोपोपॉज के ऊपर एयर हमारी क्रॉस नहीं करती है, ये एक ढक्कन की तरह काम करता है। वो क्यों ढक्कन की काम करता है, ये जब हम लोग आगे पढ़ेंगे, ठीक है, चीजों को समझेंगे, जब हम लोग इंस्टेबिलिटी समझेंगे तब आपको ये समझ में आएगा। अभी फिलहाल इतना मान लो कि जो हमारा क्षोभ मंडल है, क्षोभ मंडल की ऊपरी सतह, जो ऊपरी ढक्कन है, उसको हम क्या बोलते हैं, ट्रोपोपॉज बोलते हैं। ये हमने पढ़ रखा है पहले भी। अब यहां पर अगर हम लोग वर्टिकल इसके अगर हम लोग पिलर को देखें, एयर, एयर के वर्टिकल पिलर को देखें, अगर हम लोग वायु के लंबवत स्तंभ को देखें, लंबवत स्तंभ वर्टिकल एयर, तो यहां पर क्या होगा, और अगर हम यहां पर देखें वर्टिकल प्लेयर को, तो वर्टिकल प्लेयर यहां पर हमारा किस तरह होगा प्लेयर, ठीक है, ये जो पिलर है हमारा ये बेसिकली कैसा होगा ये समझते हैं। तो यहां पर हम देखेंगे कि जो हमारी एयर है, एयर जो हमारी है, अगर मैं इसको एक डिवाइड कर लूं दो पार्ट्स में, ठीक है, ये कह लूं मैं हमारा लोअर, लोअर एटमॉस्फेयर है, उसके ऊपर क्या है, अपर एटमॉस्फेयर है। अगर मैं इसको मान लूं ये हमारा क्या है, ये हमारा लोअर एटमॉस्फेयर है, ठीक है, ये लोअर ट्रोपोस्फेयर है, रादर मैं कह दूं ये हमारा क्या है, लोअर ट्रोपोस्फेयर है, ठीक है, और ये जो है हायर ट्रोपोस्फेयर है, ये हायर ट्रोपोस्फेयर है, ऑब्वियस सी बात है ऊंचाई पे है ये, तो हायर ट्रोपोस्फेयर बोल दो इसको, ठीक है, मतलब कि ये हमारा जो है ये कह सकते हैं आप निम्न क्षोभ मंडल है। ये क्या है, ये हिंदी वाले लिख सकते हैं निम्न क्षोभ मंडल है, और इधर क्या है, इधर आपका उच्च क्षोभ मंडल है, इधर आपका क्या दिख रहा है बेटा आपको, उच्च क्षोभ मंडल दिख रहा है, ठीक है। तो यहां पर हमने देखा, यहां पर हमने देखा दो पा, पार्ट्स में हमने इसको बांट लिया। अब एक चीज बताओ, जब मेरी एयर गर्म होगी, जब मेरी एयर गर्म होगी तो मेरी एयर जो गर्म होगी वो कैसी होगी, ठीक है, वहां यहां पर प्रेशर कैसा होगा। अगर मैं इसको मान लूं 100 यूनिट, अगर मैं मान लूं इसको 100 यूनिट, तो क्या मैं बोल सकता हूं कि यहां पर लगभग जो यूनिट्स होंगी एयर की वो लोअर एटमॉस्फेयर में लगभग 70 यूनिट होगी और ऊपर मैं कह लूं लगभग हमारा 30 यूनिट होगी, ठीक है। जबकि इधर अगर मैं देखूं तो यहां पर 90 यूनिट मैं मान लेता हूं होगी लगभग, ठीक है, 90%, और इधर कह लेता हूं 10 यूनिट होगी। अगर 100 यूनिट ओवरऑल हैं इस वर्टिकल प्लेयर में, पिलर में आपका एयर है, अगर इस लंबवत स्तंभ पे आपका क्या है, एयर है, मैं बस वर्टिकल बोल रहा हूं, हॉरिजॉन्टल भूल जाओ, मैं केवल ऐसे खड़े स्तंभ में इक्वेटर पे खड़े हो और इक्वेटर से ऊपर जा रहे हो तुम, तो यहां पर आप देखेंगे क्या, आपको एक चीज नजर आएगी, वो ये नजर आएगी कि यहां पर आपका 70 यूनिट है और ऊपर आपका 30 यूनिट है, जबकि यहां पर 90 यूनिट है और ऊपर 10 यूनिट है। ऐसा क्यों कि यहां पर 30 है और यहां पे 10, ऐसा क्यों कि यहां पर 30 यूनिट्स है, यहां पर एयर ऊपर के एटमॉस्फेयर पे ज्यादा क्यों है, ऊपर के जो हमारा ट्रोपोस्फेयर है वहां पर ज्यादा क्यों है? तो इसका आंसर क्या होगा, सिंपल सा मालूम है आपको। आप जानते हैं यहां एयर कैसी है, वार्मर, यहां एयर कैसी है, गर्म, और गर्म एयर जो होती है उसके मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, एक्टिव होते हैं। भाई एक चीज बताओ, लोहे को गर्म कर देते हो, पिघला देते हो, पिघल जाता है ना, क्यों पिघलता है? लोहा जब गर्म होता है तो उसके मॉलिक्यूल्स एक्टिव हो जाते हैं, उसके जो आपके अणु हैं वो क्या हो रहे हैं, वो आपके सक्रिय हो रहे हैं और दूर दूर जा रहे हैं। ऐसे ही एयर में भी तो हो रहा है, एयर के मॉलिक्यूल्स दूर दूर जा रहे हैं, और दूर जाने का मतलब क्या है, वो एक्सपैंड कर रही है। क्या हो रही है, विस्तार कर रही है, एक्सपैंड कर रही है, फैल रही है। ये मैंने पहले भी आपको लेक्चर में बताया वायुमंडल में। और अगर विस्तार कर रही है तो वो विस्तार करने पे हल्की हो जाएगी एयर, है ना, और विस्तार करने पे, गर्म होने पे ऊपर की तरफ लिफ्ट करेगी। किस तरफ लिफ्ट करेगी, ऊपर की तरफ। और इसलिए एयर जो है यहां पर बहुत सारी एयर जो है वो ऊपर की तरफ राइज करेगी। वो एयर क्या होगी, ऊपर की तरफ राइज करेगी, राइट। और राइज करेगी तो होगा क्या, यहां पर जो पहले से मौजूद एयर है, यहां पे जो पहले से मौजूद एयर है उनको धक्का लगेगा। आप इमेजिन करो, ये आपका एक है और ये आपका एक है, यहां नीचे से एयर ऊपर आ रही है, नीचे से एयर ऊपर जा रही है, है ना, ऊपर एयर उठ रही है, तो ऑलरेडी यहां पर मौजूद एयर होंगी और ये ढक्कन है, तो ये एयर क्या होगी, ये एयर कंप्रेस होगी कि नहीं होगी, नीचे से, नीचे से एयर क्या होगी, ऊपर की तरफ जा रही है। यहां पर ऊपर एयर क्या हो रही है, यहां ऊपर की तरफ एयर जा रही है, और ऊपर की तरफ एयर जाएगी तो यहां पर एयर को और ज्यादा भर जाएगी एयर, राइट, यहां पर और ज्यादा एयर भर जाएगी, और यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पर आपको 30 यूनिट एयर नजर आएगी। जबकि यहां पर इतना ठंडा होता है, पोल्स पे आप जानते हैं कि सरफेस कैसी है, सरफेस कैसा है, कोल्डर, और एयर कैसी है, very cool air, colder air है, ठंडी एयर है। और ठंडी एयर है अगर, तो मुझे बताओ ये एयर नीचे की तरफ आएगी कि नहीं आएगी, बताओ ये एयर क्या होगी, नीचे की तरफ आएगी। तो ऑब्वियस सी बात है यहां पर एयर किधर आएंगी, ये एयर ज्यादा नीचे की तरफ होगी। इसलिए इस स्तंभ पे अगर तुम देखोगे तो एयर तुम्हें कहां ज्यादा मिलेगा, नीचे ज्यादा मिलेगा, और यहां पर एयर कहां ज्यादा मिलेगा, ऊपर ज्यादा मिलेगा। ठीक है, मतलब ऊपर इन दोनों के कंपैरिजन में नहीं, इन दोनों के कंपैरिजन में।
अब यहां पर आपको एक चीज और क्लियर कर लेनी है कि मैंने बोला है कि सरफेस पे एयर हमेशा क्या होगी, ज्यादा होगी, है ना, इसलिए प्रेशर हमेशा सरफेस पे ज्यादा होगा। आप इस स्तंभ पे भी देखेंगे, अगर आप इस स्तंभ पे भी देखेंगे तो यहां पर 70 यूनिट है, यहां 30, तो क्या मैं बोल सकता हूं इन दोनों का कंपैरिजन अगर करूंगा तो यहां पर हाई प्रेशर है कि नहीं है हमेशा इन दोनों के कंपैरिजन में, और यहां पर लो प्रेशर है, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा बताओ मुझे। अगर आप मतलब कि आपसे कोई पूछे कि सरफेस पे आपका प्रेशर ज्यादा है कि ऊपर, तो आप हमेशा बोलेंगे सरफेस पे प्रेशर ज्यादा है, ऊपर हमेशा कम होगा। ये मैंने पहले भी आपको बताया था कि विद इंक्रीजिंग हाइट, अभी लेक्चर में बताया ना, with increasing height pressure will decrease. देख लो 70 यूनिट है, ऊपर जाके 30 यूनिट है, यहां पर भी देख लो 90 यूनिट है, ऊपर जाके 10 यूनिट है, तो ऊपर हमेशा कम होगी। लेकिन हम लोग यहां पर मैंने बताया ना प्रेशर का आप कंपैरिजन किससे कर रहे हैं, प्रेशर का आप जो है वो कंपैरिजन किससे कर रहे हैं, ये भी हमें ध्यान देना है। अब कंपैरिजन यहां पर जो होता है सरफेस से अगर होगा, सरफेस से अगर होगा तो हम क्लियरली देख सकते हैं कि 90 यूनिट जो है ये क्या है, ज्यादा है, और 70 यूनिट जो है वो हमेशा क्या है, कम है। तो अगर एयर को चलना होगा, अगर एयर को चलना होगा तो एयर हमेशा कैसे चलेगी, कम से ज्यादा क्यों चलेगी। तो इन दोनों के अगर कंपैरिजन में मुझे बनाना हो तो क्या मैं यहां लिख सकता हूं, यहां पर क्या है हमारा हाई प्रेशर है ना, ये हम लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं। हमेशा याद रखिएगा पोल्स पे कैसा प्रेशर रहेगा, हाई प्रेशर रहेगा, और इक्वेटर पे अगर हम सरफेस पे कंपेयर करेंगे तो इक्वेटर पे हमेशा कैसा प्रेशर होता है, लो प्रेशर होता है। इसको हम लोग अभी बहुत डिटेल में बात करेंगे, ठीक है। इसका मतलब ध्रुवों पे हमारा क्या होगा, ध्रुवों पे हमारा हाई प्रेशर है और हमारा लो प्रेशर कहां पर है, हमारा विषुवत रेखा पे। लेकिन इसके कंपैरिजन में अगर हम इन दोनों को कंपेयर करें तो यहां पर क्या है, हाई प्रेशर है, और इसके कंपैरिजन में इधर कैसा प्रेशर है, लो प्रेशर है। भाई इधर 30 यूनिट एयर है, इधर एयर ज्यादा है और यहां पर 10 यूनिट एयर है, तो यहां एयर कम है, ठीक है। इसका मतलब इधर अगर कंपेयर करोगे तो यहां हाई प्रेशर इक्वेटर पे और यहां पर लो प्रेशर, और अगर नीचे कंपेयर करोगे सरफेस पे तो यहां पर लो प्रेशर 70 यूनिट और यहां पर 90 यूनिट। तो ये आपको कॉन्सेप्ट अपने दिमाग में बैठाना है। और अब हम बात करेंगे किसके बारे में, हम बात करेंगे कि लो प्रेशर कंडीशन में क्या होता है और प्रेशर को बेसिकली कौन-कौन सी चीजें प्रभावित करती हैं उसको हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो यहां पर आपको यह चीज समझ में आ जानी चाहिए कि क्या कैसे होता है, ठीक है। तो नेक्स्ट हम लोग जो बात करने जा रहे हैं वो ना, नेक्स्ट बात करने जा रहे हैं किसके बारे में, यहां पर हम बात करने जा रहे हैं, लिख लीजिएगा हेडिंग डाल या ऐसे नोट करके लिख लो कि atmospheric pressure, atmospheric pressure, atmospheric pressure, ये हम लोग लिख सकते हैं वायु दाबी, वायु दाब आपका वायुमंडलीय, वायुमंडलीय दाब जो है आपका, वायुमंडलीय दाब जो है वो दो कारणों से प्रभावित होता है। Is affected, is affected by two factors, affected by two factors. याद रखिएगा दो, दो कारकों से प्रभावित होता है आपका, ठीक है। तो हिंदी में लिख लो, वायुमंडलीय दाब दो कारकों से प्रभावित होता है, वायुमंडलीय दाब दो कारकों से प्रभावित होता है। पहला जो है हमारा कारक वो है क्या, टेम्परेचर। पहला कारक जो है वो है हमारा टेम्परेचर, ठीक है, जिसको आप बोलते हैं तापमान। तो तापमान के कारण हमारा वायुमंडल जो है वो इफेक्ट होता है। और दूसरा हमारा जो फैक्टर है, सेकंड फैक्टर जो है, सेकंड फैक्टर है हमारा rotation of the earth, rotation of the earth, ठीक है, रोटेशन ऑफ द अर्थ, पृथ्वी के घूर्णन गति से, घूर्णन के कारण, पृथ्वी के, लिख लो, पृथ्वी के घूर्णन के कारण, ठीक है। तो यह भी यहां पर याद रखना है, पृथ्वी के घूर्णन के कारण, ठीक है। ये बेसिकली जो हम लोग बात करेंगे, ये बेसिकली जो बात करेंगे, ये हमारा जो है, है आपका thermal factor, this is thermal factor. ये हमारा कैसा फैक्टर है, ये थर्मल फैक्टर है। और ये हमारा जो है this is dynamic factor, dynamic factor, ठीक है। मतलब कि अगर आपसे कारक के बारे में पूछा जाए तो ये हमारा क्या है, तापीय कारक है, ठीक है। और ये जो है हमारा गतिक कारक है, ये कैसा कारक है, गतिक कारक है, ठीक है। तो यहां से इनके वजह से, इन दो कारणों की वजह से हमारे पृथ्वी पे जो सरफेस है, सतह है, वो प्रेशर हमारा प्रभावित होता है, ठीक है। इनके दो कारणों से हमारा पृथ्वी पे प्रेशर प्रभावित होता है, ठीक है। तो सबसे पहले जो हम लोग प्रेशर के बारे में बात करेंगे वो टेम्परेचर के बेसिस पे देखेंगे टेम्परेचर कैसे प्रभावित करता है, टेम्परेचर कैसे प्रभावित करता है हमारे किसको, pressure belts को, ठीक है। तो हम लोग समझेंगे कि कहां पे टेम्परेचर की वजह से लो प्रेशर बेल्ट होता है और कहां पे टेम्परेचर की वजह से हाई प्रेशर बेल्ट होता है। तो अब इसके बाद एक चीज और आप, तो यहां पर हम सबसे पहले बात करेंगे लो प्रेशर के बारे में, ठीक है। यहां पर हम लोग सबसे पहले बात करेंगे लो प्रेशर के बारे में, ठीक। तो लो प्रेशर के बारे में समझ लीजिए, निम्न दाब जिसको आप बोलते हैं, हिंदी वाले लिख सकते हैं निम्न दाब, ठीक है। यहां पर कुछ चीजें आपको लो प्रेशर के बारे में समझनी है, कुछ इंपॉर्टेंट चीजें आपको लो प्रेशर के बारे में समझनी है, और वो इंपॉर्टेंट चीज क्या है इसको समझो। अगर सपोज आप यहां खड़े हैं, सपोज इस तरीके से आप यहां पर खड़े हुए हैं, ठीक है, ये है अर्थ सरफेस, यहां पर आप खड़े हुए हैं, ठीक। और सोचो यहां पर आपके बगल में मैंने दो फैन लगा दिए, यहां बगल में लगा दिए क्या, दो फैन, जो कि ऊपर की तरफ हवा फेंक रहे हैं, जो कि कैसे है, हवा जो है वो ऊपर की ओर हवा फेंक रहे हैं, ठीक है। इनकी जो एयर जा रही है वो एयर जा रही है ऊपर की ओर, मतलब मैं खड़ा हूं ऐसे, ठीक है, और यहां मैंने दो फैन लगा दिए। अब ये दो फैन जो है, ये फैन जो है ऊपर की तरफ हवा फेंक रहे हैं, ऊपर की तरफ एयर राइज कर रही है। अब यहां पर एक चीज बताओ, अगर ये फैन चलते रहेंगे हमेशा तो हवा हमेशा ऊपर की तरफ जाएगी, क्या मेरे ऊपर हवा गिरेगी?
नहीं गिरेगी। तो क्या मुझे हवा का भार, वायु का भार, क्या मुझे एयर का वेट महसूस होगा? नहीं होगा। मतलब अगर एयर ऊपर की तरफ उठ रही है और अगर मैं ऐसे खड़ा हूं तो क्या मुझे एयर महसूस हो पाएगी? नहीं महसूस होगी। मुझे जो है एयर का प्रेशर महसूस नहीं होगा। इसका मतलब यह है कि जब भी, जब भी एयर आपका ऊपर उठे, यहां तो दो फैन मैंने लगा दिए, फैन के अलावा भी एयर बहुत कारणों की वजह से ऊपर उठ सकती है। हम लोग देखेंगे बहुत सारे रीजन होते हैं जिसकी वजह से एयर जो है वो ऊपर उठती है। तो एयर अगर ऊपर राइज कर रही है, याद रखिएगा, एयर अगर आपका ऊपर राइज कर रही है, reason can be anything, reason can be temperature, reason can be you know dynamic rotation of the earth. कारण कुछ भी हो सकता है। कारण आपका क्या हो सकता है? तापमान हो सकता है कारण आपका, पृथ्वी का घूर्णन हो सकता है कारण, और भी बहुत सारे कारण हो सकते हैं, ठीक है, रॉस्बी वेव्स हो सकते हैं कारण। तो कारण पे हम नहीं जा रहे, बस इतना मैं बता रहा हूं कि अगर एयर ऊपर उठी, अगर if the air is rising, ठीक है, मतलब मैंने ये कहा कि अगर याद रखिएगा असेंडिंग एयर है, याद रखिएगा मैंने क्या बोला, मैंने बोला असेंडिंग एयर मतलब कि आरोही वायु है। अगर याद रखिएगा कि आरोही वायु है तो इसमें एक कंडीशन आपको बहुत क्लियरली समझ लेनी है। क्या समझ लेनी है क्लियरली? कि यहां पर हमेशा प्रेशर कैसा रहेगा, तो आप बोलेंगे लो प्रेशर। प्रेशर कैसा रहेगा? हमेशा लो प्रेशर रहेगा। एयर ऊपर उठेगी तो प्रेशर हमेशा हमारा कैसा होगा? लो प्रेशर होगा। ये याद रखिए, निम्न दाब होगा। ये आपको इंपॉर्टेंट चीज समझनी है। अब यहां पर क्योंकि हम लोग टेम्परेचर के बारे में बात कर रहे हैं कि जो हमारा प्रेशर बेल्ट है वो टेम्परेचर से भी अफेक्टेड होता है और रोटेशन ऑफ the earth से भी होता है, तो पहले टेम्परेचर को समझ लेते हैं, लो प्रेशर को, हाई प्रेशर को टेम्परेचर के पर्सपेक्टिव में समझते हैं, ठीक है। यहां पर अगर मैं बात करूं, यहां पर बात करूं कि टेम्परेचर से रिलेटेड, ठीक है, टेम्परेचर से रिलेटेड, तो आप इस तरीके से समझ सकते हैं। सपोज, सपोज, ठीक है, सपोज आप यहां पर, ये हमारा अर्थ सरफेस है, this is the earth surface, ये हमारी क्या है, this is the earth surface, ये हमारी जो है पृथ्वी की सतह है, ये पृथ्वी की सतह है, तो आप कहेंगे बिल्कुल सर पृथ्वी की सतह है। अगर ये हमारे अर्थ की सरफेस है और ये अगर मैं मान लूं कि लो प्रेशर हमारा जो है टेम्परेचर के बेसिस पे कब बनता है, तो तब बनेगा, ये याद रखिएगा, ज्यादातर नॉर्मली कब बनेगा, समर्स में। नॉर्मली लो प्रेशर जो होता है वो कब बनता है, समर्स में बनता है, ग्रीष्म ऋतु में बनता है, ग्रीष्म काल में बनता है, ठीक है। और ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं, ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि इस समय टेम्परेचर कैसा होता है, हाई टेम्परेचर होता है। टेम्परेचर कैसा होता है, हाई टेम्परेचर होता है, ठीक है, याद रखिएगा। तो यहां सरफेस पे अगर हाई टेम्परेचर है, यहां एच टी मतलब क्या हुआ, हाई टेम्परेचर, उच्च तापमान है ना, हाई टेम्परेचर। तो जो एयर है हमारी एयर, ये मुझे बताओ, ये एयर भी तो बेटा गर्म हो जाएगी। ये जो सरफेस के कांटेक्ट में एयर है, जो वायु सतह के संपर्क में है, है ना, the air in contact, air in contact, air in contact with the warm surface, air in contact with the warm surface, with the warm surface, ठीक है, air in contact with the warm surface will also become warmer.
will also become warm. तो ये कैसी एयर हो जाएंगी, वायु हमारी गर्म हो जाएगी। मतलब कहने का यह है कि जो वायु, जो वायु क्या है, वायु जो गर्म, जो गर्म सतह के संपर्क में है, जो गर्म सतह के संपर्क में है, जो गर्म सतह के संपर्क में है, याद रखिए वायु जो गर्म सतह के संपर्क में है वो क्या हो जाएगी, वो भी गर्म हो जाएगी। और अगर वो गर्म हो गई, ठीक है, ये वायु गर्म हो गई, तो ऑब्वियस सी बात है, आपको मैंने पहले भी लेक्चर में बताया है कि वायु अगर गर्म है तो क्या है, हल्की हो जाएगी, और हल्की हो जाएगी तो क्या होगा, ऊपर की तरफ राइज करेगी। ये क्या होगा, ऊपर की तरफ राइज करेगी। एयर जो है बेटा वो ऊपर की तरफ क्या होगी, राइज करेगी, इजंट it, बिल्कुल करेगी राइज। और आपको एक कॉन्सेप्ट मैंने इससे पहले और बताया है क्लास में वायुमंडल में कि एयर जब ऊपर जाती है, एयर जब ऊपर जाती है तो ठंडी हो जाती है, एयर जब ऊपर जाती है तो क्या हो जाती है, कोल्ड एयर हो जाती है। यह भी मैंने कॉन्सेप्ट आपको बता रखा है यहां पर, ठीक है, कि जब एयर ऊपर जा रही है तो ये ऊपर एयर क्या हो रही है, ठंडी वायु हो रही है। आप कहेंगे सर कब आपने बताया? भाई आप याद करिए कि मैंने आपको बताया था सामान्य पतन दर, मैंने आपको बताया था normal lapse rate, isn't it, मैंने आपको बताया था एक रेट के बारे में एटमॉस्फेयर में नॉर्मल लैप्स रेट, और जिन्होंने वो क्लास नहीं अटेंड करी वो क्लास अटेंड कर ले, तब भी आप यहां समझ ले, यहीं पर आपको कहानी समझ में आ जाएगी। मैंने बताया था कि हर एक किलोमीटर ऊपर जाने पे 6.5 डिग्री सेंटीग्रेड कम होता है, है ना। इसके पीछे मैंने रीजन भी बताया था। तो ऊपर जाने पे क्या हो रहा है, ऊपर जाने पे आपका जो टेम्परेचर है वो टेम्परेचर आपका कम हो रहा है, ठीक है। ऊपर जाने पे आपका एक किलोमीटर टेम्परेचर क्या हो रहा है, कम हो रहा है, इसकी वजह से एयर जो है वो कोल्ड हो रही है। एक चीज मैंने आपको और बताई थी जो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्या बताया था मैंने? कहा था warm air is equal to, warm air basically होती क्या है, वार्म एयर जो है उसको हम वार्म एयर भी बोल सकते हैं और उसको हम वाटर वेपर भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? वार्म एयर भी बोल सकते हैं या वाटर वेपर, मतलब कि जलवाष्प भी बोल सकते हैं। आप कहेंगे सर जलवाष्प क्यों बोल रहे हैं, इसको आपने वाष्प क्यों बोला? देखो एक चीज समझना, जो गर्म वायु होती है उसके अंदर एक खूबी है, है ना, इसको तुम अभी याद कर लो, बाद में तुम्हें ये चीज समझ में आएगी जब रिलेटिव ह्यूमिडिटी पढ़ोगे, जब सापेक्षिक आर्द्रता पढ़ोगे तो तुम्हें समझ में आएगा। लेकिन फिलहाल इतना समझ लो कि जो वार्म एयर होती है ना, जो गर्म वायु होती है वार्म एयर, इसके अंदर क्या होता है, ह्यूमिडिटी को होल्ड करने की कैपेसिटी होती है, ठीक है। तो तुम यहां पर एक चीज लिख सकते हो कि ये जो एयर गर्म होती है ना, इसके अंदर क्या होता है, ह्यूमिडिटी होल्डिंग कैपेसिटी बहुत हाई होती है। ह्यूमिडिटी होल्डिंग कैपेसिटी क्या होती है, ह्यूमिडिटी होल्डिंग कैपेसिटी क्या होती है, हाई होती है, हाई, ठीक है, इट इज हायर, ठीक। आप बोलेंगे सर ह्यूमिडिटी होल्डिंग कैपेसिटी क्या है, ठीक है, इसको हिंदी में बोलते हैं आर्द्रता ग्रहण क्षमता, ठीक है। तो याद रखिएगा यहां पर उच्च आर्द्रता ग्रहण क्षमता होती है, उच्च आर्द्रता ग्रहण क्षमता होती है। कैसी होती है? उच्च आर्द्रता ग्रहण क्षमता। फिर से मैं बता रहा हूं कैसी क्षमता होती है, उच्च आर्द्रता ग्रहण क्षमता होती है। मतलब ये ह्यूमिडिटी को ज्यादा होल्ड कर पाता है, ये फैल जाता है तो उसमें पानी की मात्रा और आ सकती है, ठीक है। ये एयर जो होती है बड़ी हो जाती है तो इसके अंदर ह्यूमिडिटी, नमी को ये क्या करता है, निचोड़ लेता है, बेसिकली अपने पास कैप्चर कर लेता है, ठीक है। याद रखिएगा जो ये गर्म वायु होती है ये नमी को क्या करती है, निचोड़ लेती है वायुमंडल से, ठीक है। गर्म वायु फिर से याद रखिए निचोड़ लेती है, अपने पास क्या करती है, ग्रहण कर लेती है। तो यहां पर क्या करा इसने, कैप्चर कर लिया, ह्यूमिडिटी को कैप्चर कर लिया, और यही गर्म वायु, तो इसीलिए मैंने क्या बोला कि इसके अंदर क्या है, पानी है। अगर किसी किसी कोई एयर वाटर को कैप्चर कर ले, वही तो वाटर वेपर है, ठीक है, सिंपल सी बात है, वही वाटर वेपर है, तो वही जलवाष्प है। अब ये जलवाष्प जो है ऊपर गई, अब ऊपर जब जाएगी तो यहां पर मुझे बताओ क्या यहां पर कंडेंसेशन का प्रोसेस नहीं होगा? यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर संघनन की प्रक्रिया या जिसको बोलते हैं कंडेंसेशन, कंडेंसेशन का प्रोसेस नहीं होगा क्या? यहां पर संघनन की प्रक्रिया होगी। अब आप बोलेंगे सर संघनन क्या होता है? बेटा ये भी बता रखा था मैंने आपको। अपने घर में आप, अपने घर में आप एग्जाम्पल के तौर पर सब्जी बनाते हैं, मैं बार बार ये एग्जाम्पल देता हूं, सब्जी बनाते हैं, आप उसको ढक देते हैं, है ना, पकने के लिए ढक देते हैं, और फिर आते हैं आप हटाते हैं ढक्कन को, आप जो लिड है उसके ऊपर उस लिड को वेसल के हटाते हैं, और आप लिड पे ढक्कन पे क्या देखते हैं, आप ढक्कन पे देखते हैं कि भाप होती है, भाप, that is water vapour, that is actually air, warmer air नजर आती है आपको, है ना, उसके अंदर बहुत ज्यादा क्या है, एयर है जिसमें पानी बहुत ज्यादा है, वो एयर है, भाप है। उस ढक्कन को आप निकाल के रख देते हैं साइड में और सब्जी चलाने लगते हैं। आपने उस ढक्कन को जिसमें वार्म एयर चिपकी हुई थी वो उसको क्या कर दिया, उस एयर वाली आपने ढक्कन को दूर कर दिया, हीट से, हीट से दूर कर दिया। अब जब आप उसको वापस ढकने के लिए उठाते हैं तो देखते हैं वहां पर जलबूंद बनी हुई है, वहां पर क्या बना हुआ है, वाटर ड्रॉपलेट्स बने हुए हैं। तो बेसिकली ये जो वाटर वेपर हैं, ये जो वाटर वेपर हैं, जब ये ठंडे हो जाएंगे, वो जो ढक्कन के ऊपर एयर थी वो ठंडी हो गई क्योंकि आपने गैस से उसको हटा दिया, हीट से हटा दिया, और जब हीट से हटा दिया तो ऑब्वियसली बात है वो ठंडी हो गई, और ठंडी होने के बाद वो वाटर ड्रॉपलेट में बन गई। सिमिलरली ये वाटर वेपर, ये जो वार्म एयर है वाटर वेपर, ये क्या होगा, ये आपका इस तरीके से वाटर ड्रॉपलेट्स में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये क्या होंगे बेसिकली, यहां पर आपको क्या दिख लिया, कंडेंसेशन के बाद वाटर ड्रॉपलेट्स बन गए। और आप ऑब्वियसली जानते हैं, इससे पहले मैंने बताया है कि यहां पर एरोसॉल होना जरूरी है, वो आपको मैं पहले ही कॉन्सेप्ट बता चुका हूं। तो यहां पर हमने क्या देखा, यहां पर हमने देखे कि बादल बन गए, है ना, यहां पर हमने देखा क्या बन गया, बादल बन गए। और जब बादल बन गए, जब बादल बन गए तो ऑब्वियस सी बात है यहां पर क्या होगा, रेनफॉल होगी। जब बादल बन गए तो यहां पर क्या होगा, यहां पर रेनफॉल होगी, ठीक है। इनफैक्ट हमने देखा था इक्वेटर पे हम लोग इसको क्या बोलते हैं, इनफैक्ट इक्वेटर पे इसको हम लोग फोर ओ क्लॉक रेन भी बोलते हैं, है ना, विषुवत रेखा पे से चार बजे की वर्षा भी बोलते हैं, ये भी हमने पढ़ा था, फोर ओ क्लॉक रेन बोलते हैं। तो यहां पर रेन भी आपको मिल गई। तो यहां पर क्या हमको कुछ चीजें मिली, हमें लो प्रेशर से क्या मिला? हमें लो प्रेशर से अगर हमें यहां पर लिखना हो तो हम बता सकते हैं कि हमारी सरफेस गर्म होती है, ठीक है, और यहां पर, यहां पर आप क्या है, एयर राइज करती है, ठीक है। यहां हमने क्या देखा, air is rising, air ascends लिख सकता हूं मैं, है ना, इसको हिंदी में लिख लो, वायु आयो आरोहण होता है। यहां पर क्या लिख सकते हैं, वायु आरोहण। तो वायु क्या हो रही है, ऊपर की तरफ उठ रही है, ये चीज हमने समझी। वायु जब ऊपर की तरफ उठ रही है तो यहां पर प्रेशर कैसा बन रहा है, ऑब्वियस सी बात है लो प्रेशर बन रहा है, ये चीज हमने देखी समझी कि निम्न वायु दाब बन रहा है। लेकिन एक चीज और भी तो समझी कि जब वायु ऊपर उठ रही है, वायु ऊपर उठ रही है तो आपका आसमान कैसा है, क्लाउड्स बन रहे कि नहीं बन रहे। आप कह सकते हैं कि ये मेघ आच्छादित हो रहे हैं, क्लाउडीनेस है यहां पर। जब एयर ऊपर उठेगी तो क्लाउडीनेस है, ऊपर एयर उठने के साथ मतलब कि लो प्रेशर में क्लाउड्स बन रहे हैं। इसका मतलब यह भी तो है, लो प्रेशर अगर एयर ऊपर उठ रही है तो लो प्रेशर में क्लाउड्स भी बन रहे हैं, और अगर लो प्रेशर में क्लाउड्स बन रहे हैं तो मैं कह सकता हूं कि ये जो प्रेसिपिटेशन होता है, इसके बारे में बात मैं कर चुका हूं। वर्षण क्या होता है, प्रेसिपिटेशन क्या होता है, जैसे कि आपका वर्षा, ओले का गिरना, बर्फ, है ना, ये सब क्या है, वर्षण के प्रकार हैं। तो जब आपकी यहां पर आपके मेघ बनेंगे तो इसी से हो सकता है बर्फ गिरे, इसी से हो सकता है ओले गिरे, इसी से हो सकता है वर्षा हो, है ना। तो यहां पर वर्षण की प्रक्रिया होगी, मतलब कि आप देखेंगे तो यहां पर बारिश हो रही है बेसिकली, ठीक है। और अगर बारिश होगी, मुझे बताओ, अगर बारिश होगी इस केस में, अगर वर्षा होगी खासकर, ठीक है, तो यहां पर मैं क्या कह सकता हूं कि ये हमारा जो सीजन है ये हमारा वेट सीजन हो जाएगा। ऐसे सीजन को हम क्या बोलेंगे, आर्द्र मौसम बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते, बताओ। ऐसे सीजन को हम लोग आर्द्र मौसम बोल सकते हैं, बिल्कुल बोल सकते हैं। जहां बारिश हो रही है वहां पर क्या होगा, आर्द्र मौसम ही इसको बोलेंगे हम लोग, राइट। इसका मतलब यह है कि पहली बात आपको यह याद रखनी है कि अगर कोई लो प्रेशर बोल रहा है तो याद रखिएगा लो प्रेशर मतलब वहां पर क्लाउड बनने की संभावनाएं बहुत ज्यादा है, ठीक है। दूसरी चीज, आपका वहां पर क्लाउड बनेंगे तो बारिश होगी, और बारिश होगी तो आपका मौसम कैसा होगा, मौसम आपका आर्द्र हो जाएगा। मौसम कैसा हो जाएगा आपका, आर्द्र हो जाएगा, वेट हो जाएगा। इसके साथ साथ क्या मैं ये बोल सकता हूं, अगर हमारा वेट सीजन है, है ना, मतलब एयर हमारी कैसी है, मॉइस्ट एयर होगी। यहां पर हम बोल सकते हैं कि हमारी वायु कैसी होगी, तो आप कहेंगे आर्द्र वायु। तो लो प्रेशर में आपकी वायु कैसी होती है, तो आप कहेंगे सर मॉइस्ट एयर होती है, ये भी बोल सकते हैं हम लोग इसके साथ ही साथ, है ना। अच्छा, क्या एक चीज बताओ मुझे, एक चीज बताओ कि जब एयर ऊपर उठ रही है, जब एयर ऊपर उठ रही है तो आपने कभी भी आज तक, कभी भी आपने देखा है जब हम चक्रवात की बात करते हैं, जब भी हम साइक्लोन की बात करते हैं, तो साइक्लोन जैसे कि ट्रॉपिकल साइक्लोन, ट्रॉपिकल साइक्लोन, ये ट्रॉपिकल साइक्लोन क्या होता है, जब एयर आपकी ऊपर उठती है, जब ये एयर आपकी ऊपर उठती है तभी आपके ट्रॉपिकल साइक्लोन आते हैं, है ना। मतलब नीचे आपका प्रेशर कैसा होता है, लो प्रेशर, सिमिलरली अगर हम फ्रंटल साइक्लोन को भी देख लेंगे तो उसमें भी क्या हो रहा है, उसमें भी आपकी कोल्ड एयर जो है, कोल्ड एयर वो इस प्रकार है और वार्म एयर क्या हो रही है, ऊपर की तरफ उठ रही है, है ना, और इधर आपका कोल्ड एयर है, ये कोल्ड एयर है, इनके बीच में आपकी वार्म एयर फंस जाती है। ये सब हम लोग बाद में देखेंगे, अभी फिलहाल इतना समझ लो कि एयर जब ऊपर उठती है तभी क्या आता है, साइक्लोन आता है। एयर जब ऊपर उठती है तभी आपका क्या आता है, साइक्लोन आता है। मतलब एयर गिरेगी नीचे अगर तो कभी साइक्लोन नहीं आएगा, एयर ऊपर उठेगी तभी आएगा। अब ये नहीं बोल रहा हूं मैं कि हमेशा एयर ऊपर उठी और साइक्लोन आना, नहीं, एयर ऊपर उठेगी बारिश करेगी, हो सकता है, है ना, हो सकता है कि आपका साइक्लोन ना आए, लेकिन साइक्लोन जब भी आएगा, चक्रवात जब भी आएगा, वो आपको क्या याद रखना है, तो आप बोलेंगे सर जब भी एयर ऊपर उठेगी चक्रवात आएगा, मतलब कि लो प्रेशर होना चाहिए। अगर चक्रवात आ रहा है तो वहां पर प्रेशर कैसा होगा, आप बोलेंगे, आप बोलेंगे सर लो प्रेशर है। मतलब कि मैं ये कह सकता हूं, दूसरा पॉइंट यहां पर कह सकता हूं मैं क्या, कि जो हमारा लो प्रेशर है, ठीक है, लो प्रेशर, ये हम कह सकते हैं कि यहां पर चक्रवाती स्थिति होगी, यहां पर हमारी स्थिति कैसी होगी, चक्रवाती स्थिति, ठीक है। मतलब कि आप कह सकते हैं कि साइक्लोनिक कंडीशंस होंगी कि नहीं होंगी, बिल्कुल लो प्रेशर में ही साइक्लोन्स आएंगे। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि हर बार साइक्लोन आएंगे, मैं ये बोल रहा हूं कि जब भी साइक्लोन आएंगे तब आपका क्या होगा, वहां पर लो प्रेशर होगा, ठीक है। तो लो प्रेशर मतलब साइक्लोनिक कंडीशंस। इसका मतलब क्या लो प्रेशर में मैं एक और चीज यहां पर लिख सकता हूं, क्या लो प्रेशर में कह सकता हूं कि एटमॉस्फेयर जो हमारा है, एटमॉस्फेरिक इंस्टेबिलिटी होगी। क्या मैं यहां पर बोल सकता हूं कि यहां पर एटमॉस्फेरिक इंस्टेबिलिटी होगी, वायुमंडलीय अस्थिरता मैं कह सकता हूं यहां पर होगी कि नहीं होगी? बिल्कुल बेटा कह सकते हैं। यहां पर वायुमंडल हमारा कैसा है, वायुमंडल हमारा अस्थिर है। अस्थिर मतलब क्या, सोचो बर्फ गिर रहा है, चक्रवात आ रहा है, आंधी तूफान चल रही है, थंडर स्टॉर्म, तड़ झंझा रहा है, ऐसे वायुमंडल को तुम इस, आपका स्थिर बोलोगे, स्टेबल बोलोगे? नहीं बोलोगे ना। स्थिर मतलब होता है शांत। जैसे अभी शीतकाल में उत्तर भारत में अगर आप हैं तो यहां अभी बारिश नहीं हो रही है, होगी वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से, लेकिन यहां अभी फिलहाल आप देखेंगे तो बारिश नहीं हो रही है, ठीक है। तो कैसा मौसम है यहां पर आप देखेंगे शांत है मौसम, तो स्टेबिलिटी है। लेकिन जब आप देखते हैं कि मानसून आता है हमारे यहां, मानसून विंड आती है जब हमारे यहां, तो आप क्या देखते हैं, हमारा एटमॉस्फेयर कैसा हो जाता है, इनस्टेबल हो जाता है, क्योंकि तब लो प्रेशर डेवलप हो जाता है। तब क्या डेवलप हो जाता है हमारे इंडिया में, लो प्रेशर डेवलप हो जाता है। इसका मतलब यह है, इसका मतलब यह है कि क्या आप यहां पर कुछ पॉइंट्स लो प्रेशर के साथ रिलेट कर सकते हैं? तो पहला पॉइंट आप क्या रिलेट कर सकते हैं, यहां क्लाउड है, क्लाउड है तो यहां पर क्या है, बारिश है, ठीक है, बारिश है तो मतलब यहां पर वेट सीजन है, ड्राई सीजन नहीं है, वेट सीजन है। और दूसरा इसके साथ हम बोल सकते हैं ये क्या है, साइक्लोनिक कंडीशन है, ठीक है। तीसरा पॉइंट हमारा क्या है, साइक्लोनिक। और चौथा मैं बोल सकता हूं क्या कि एटमॉस्फेयर इनस्टेबल है, हमारा वायुमंडलीय अस्थिरता है। ये लो प्रेशर के कुछ फीचर्स हैं जो आपको मालूम होने चाहिए, ठीक है। तो बारिश वही होगी जहां लो प्रेशर होगा, बारिश वहीं पर होगी जहां पर क्या होगा, लो प्रेशर होगा, ठीक है। अब आते हैं हम लोग किसके बारे में बात करते हैं, अब बात करते हैं हाई प्रेशर के बारे में। इसी प्रकार से हम लोग हाई प्रेशर की कुछ विशेष स्पेशल जो कंडीशंस होती हैं उनको समझ लेते हैं, ठीक है। जो हाई प्रेशर हमारा है, हाई प्रेशर के बारे में हम लोग कुछ स्पेशल चीजें, उच्च वायु दाब जिसको बोलते हैं, उच्च वायु दाब के बारे में कुछ चीजें और हम लोग समझ सकते हैं। एक तो हमने लो प्रेशर के बारे में यह भी समझा कि कन्वर्जेंस ऑफ एयर हो रही है, है ना, लेकिन हाई प्रेशर में हमने क्या देखा, डाइवर्जेंस ऑफ एयर हो रही है। अब देखो हाई प्रेशर की कंडीशन टेम्परेचर के बेसिस पे बात करें हम लोग यहां पर, है ना, किसके बारे में, टेम्परेचर के बेसिस पे। लेकिन एक नॉर्मल हाई प्रेशर की कंडीशन भी समझ लेते हैं क्या होता है। सपोज यहां पर, सपोज यहां पर ये हमारा सरफेस है, ठीक है, अगेन, और यहां पर अगेन हम लोग खड़े हैं, कोई भी खड़ा हुआ है यहां पर। अब सोचो अगर मेरे ऊपर दो फैन लगा दिए ऊपर और फैन की हवा नीचे की तरफ आए, अगर जैसे फैन चल रहा है अभी यहां पर और मैं फैन के नीचे खड़ा हो जाऊं, तो फैन की हवा क्या होगी, मेरे ऊपर गिरेगी। फैन की हवा क्या होगी, मेरे ऊपर गिरेगी कि नहीं गिरेगी, मेरे ऊपर इस तरीके से गिरेगी। और जब भी एयर गिरेगी तो एयर का वेट होगा, वायु का वजन है, हमने पहले ही लाइन में बोला ये वायु का अपना भार होता है, तो ये जो भार है इसको महसूस करेंगे कि नहीं, और यही भार तो क्या है, यही भार हमारा प्रेशर है, इसी को हम एयर प्रेशर बोलते हैं। तो यहां पर <clears throat> याद रखिएगा हमेशा कैसा प्रेशर होगा, हाई प्रेशर होगा। मतलब जब भी आपका, इसका मतलब क्या हुआ, जब भी आप कह सकते हैं कि हमारी वायु क्या होगी, डिसेंडिंग एयर होगी। हमारी एयर कैसी होगी बेटा, तो आप कहिएगा एयर हमारी सर यहां डिसेंडिंग है, ठीक है, मतलब कि अवरोही वायु है, नीचे गिरने वाली वायु, अवरोही वायु है, ठीक है। वायु का क्या हो रहा है, अवरोहण हो रहा है, सब्सिडेंस हो रहा है, अवतलन हो रहा है वायु का, मतलब नीचे गिर रही है साधारण भाषा में। जब भी वायु साधारण भाषा में नीचे गिरे, कुछ भी कारण की वजह से, हो सकता है टेम्परेचर की वजह से गिरे, है ना, हो सकता है यहां पर अर्थ के रोटेशन की वजह से गिरे, हो सकता है रॉस्बी वेव या किसी जेट स्ट्रीम के फंक्शन की वजह से गिरे, जब भी जैसे भी गिर रही है, कुल मिला के हमको एक चीज समझनी है, कुल मिला के समझना है कि यहां पर प्रेशर कैसा रहेगा, यहां पर प्रेशर हमेशा हाई रहेगा। अब अगर हाई प्रेशर को हम यहां पर टेम्परेचर के पर्सपेक्टिव से देखें, अगर हम लोग तापमान के, अभी हम लोग देखेंगे रोटेशन की वजह से कैसे बनता है, लेकिन अगर प्रेशर हम लोग टेम्परेचर के पर्सपेक्टिव से देखें तो एक चीज हम कह सकते हैं कि ऐसा प्रेशर आपको कब दिखेगा, ऐसा प्रेशर आपको विंटर सीजन में दिखेगा, ऐसा प्रेशर आपको जो है ये शीतकाल में दिखेगा। ये चीज तो हम बोल सकते हैं कि ये कब दिखेगा आपको, शीतकाल में दिखेगा, ठीक है। इस प्रकार का जो हवा आपकी नीचे की ओर गिर रही है, है ना, क्योंकि शीतकाल में होता क्या है कि शीतकाल में जो हमारी वायु है, ठीक है, वायु ठंडी होती है, वायु जो है वो कैसी होती है, ठंडी होती है, याद रखिएगा। एयर जो हमारी है, air is what, air is colder, air is colder, ठीक है, ये चीज याद रखनी है आपको कि जो हमारी वायु होती है वो ठंडी होती है। अब ठंडी वायु है तो क्या हो रहा है यार, इस प्रकार से आप देखिए, इस प्रकार से देखिए, अगर ठंडी वायु होगी, ठीक है, तो आप ठंडी वायु के बारे में एक चीज जानते होंगे, तो आप बोलेंगे सर क्या, कोई भी चीज अगर ठंडी होती है, कोई भी चीज ठंडी होती है तो वो कॉन्ट्रैक्ट करती है, संकुचन होता है उसमें, ठीक है, मतलब कि कॉन्ट्रैक्शन होता है, सिकुड़न होती है। तो यहां वायु ठंडी होकर क्या होती है, वायु सिकुड़ जाती है। वायु क्या होती है, सिकुड़ जाती है, ठीक है। वायु क्या होता है, एयर कॉन्ट्रैक्ट्स। वायु क्या हो रही है बेटा, सिकुड़ रही है, एयर कॉन्ट्रैक्ट्स। अब आप बोलेंगे इसका मतलब बेटा जब एयर कॉन्ट्रैक्ट हो रही है तो उसका क्या हो रहा है, मॉलिक्यूल्स पास पास आ रहे हैं, इसका मतलब वो डेंसर हो रही है। उसका मतलब क्या हुआ, air will be denser. Air is what, air is denser. ये बोल सकते हैं कि वायु जो है ये अधिक घनी हो जाएगी, ये हम कह सकते हैं अधिक घनत्व तो इसका हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा, क्योंकि मॉलिक्यूल्स पास पास आ रहे हैं, है ना। अब ठंडी चीज, एक ठंडा लोहा सोच लो और एक गर्म लोहा सोच लो, पिघला हुआ, पिघले वाले में मॉलिक्यूल्स दूर दूर चले जाते हैं, जैसे हमने देखा था, उसमें डेंसिटी कम हो जाती है। यहां पर क्या होता है, यहां डेंसिटी पास पास आपकी कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है मॉलिक्यूल्स, तो डेंसिटी बढ़ रही है, और डेंसिटी बढ़ने का मतलब समझ रहे हो क्या होगा, वायु का भार क्या होगा, अधिक हो जाएगा। इसका मतलब यह है कि जो हमारी एयर है, air will be heavier, air will be what, air will be heavier, and when the air is heavier, when the air is heavier, obviously gravitational force will work, ठीक है, गुरुत्व बल हमारा काम करेगा और उसके कारण एयर भारी होके क्या होगी, एयर भारी होके इस प्रकार से नीचे आएगी। एयर भारी होके क्या होगी, इस प्रकार से नीचे आएगी। और अगर आप नीचे खड़े हुए हैं, अगर आप नीचे खड़े हुए हैं तो आपको एयर का भार महसूस हो रहा है। एयर का क्या महसूस हो रहा है, भार महसूस हो रहा है। और अगर आपको एयर का भार महसूस हो रहा है तो ऑब्वियस सी बात है यहां पर प्रेशर कैसा हो जाएगा, उच्च वायु दाब हो जाएगा। यहां पर प्रेशर कैसा हो जाएगा, उच्च वायु दाब हो जाएगा। अब यहां पर एक कॉन्सेप्ट आपको और समझना है। यहां पे कॉन्सेप्ट ये समझना है कि जब एयर नीचे गिर रही है, एयर जब नीचे गिरती है, ठीक है, एयर जब नीचे गिरती है, वायु, वायु जो नीचे गिरती है, ठीक है, मतलब कि एयर जब सबसाइड करती है, एयर when subsides, ठीक है, तो ऑब्वियस सी बात है यहां पर एक कॉन्सेप्ट काम करता है। आप लोग पहले भी वाले लेक्चर में देख चुके हैं, मैंने बताया था कि एयर जब नीचे आती है तो गर्म होती है नॉर्मल लैप्स रेट के हिसाब से। भाई अगर ऊपर आप जाने पे आपको ठंडा लग रहा है, ऊपर जाने पे एयर ठंडी हो रही है, तो नीचे आने पे गर्म भी तो होगी। और इसके पीछे मैंने पूरे कॉन्सेप्ट बता रखे हैं, अगर याद रखिए आप, जब मॉलिक्यूल्स आपस में टकराते हैं फ्रिक्शन होता है, है ना, तो हीट जनरेट होती है। मैंने एडियाबैटिक हीटिंग के बारे में आपको बताया था, राइट। तो यहां पर आपको, अगर आपने प्रीवियस लेक्चर्स नहीं देखे तो प्लीज देख लीजिए, प्लेलिस्ट बनी हुई है, है ना, और वो उसके बाद भी आप ये, उसके बाद अगर ये लेक्चर देख रहे हैं तो और ज्यादा समझ में आएगा आपको। तो यहां पर आप देख रहे हैं क्या कि वायु नीचे आने पे एयर जो हो रही है वो क्या हो रही है, वार्मर एयर बन रही है। एयर कैसी हो रही है यहां पर, नीचे आने पे वार्मर। अब आप बोलेंगे सर ठंडी में तो हमको गर्म एयर लगती नहीं है। अब यहां पर जब मैं वार्मर बोल रहा हूं तो ऊपर के कंपैरिजन में ऊंचाई पे, ऊंचाई पे ठंडी है, उसके बाद जैसे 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 नीचे आएगी, ऊंचाई पे ठंडी, जैसे जैसे नीचे आएगी क्या होगी, गर्म होगी, ठीक है। और अगर गर्म होगी, गर्म होगी तो इसके अंदर एक प्रॉपर्टी आ जाएगी। जो हमारी वार्मर एयर है, यहां पर गर्म वायु है, आप बताइए क्या प्रॉपर्टी है? मैंने बताया था आपको वार्मर एयर की एक प्रॉपर्टी होती है, कि ये नमी को निचोड़ लेती है वायुमंडल से, नमी को, नमी को निचोड़ लेती है। क्या बताया मैंने? नमी को निचोड़ लेती है, नमी को निचोड़ लेती है, मतलब कि it absorbs, it absorbs the moisture from the atmosphere, ठीक है, it absorbs, it absorbs the moisture from the air, moisture from the air, from the air, ठीक है। तो ये मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर ले रही है। आपने कभी इसका कॉन्सेप्ट समझा होगा तो आप कहेंगे सर अगर आपने अभी बताया कि गर्म एयर जब होती है ऊपर जाती है, फिर वो आपने कहा कि सर बारिश होती है तो वेट सीजन होता है, अब नमी रहती है एयर में, अब आप कह रहे हैं कि यहां पर जो है कंडीशन कुछ अलग सी है, एयर में एब्जॉर्ब कर ले नमी। अगर आप जो है उत्तर भारत के मैदान में रहते हैं, जैसे उत्तर प्रदेश में, दिल्ली में, हरियाणा में, यहां पर मई के महीने में, ठीक है, मई के महीने में लू चलती है, लू लोकल विंड है एक, है ना। जब हम लोग लोकल विंड पढ़ेंगे तो पढ़ेंगे, लोकल विंड है लू, लू चढ़ती है जब, तब आपने देखा है एयर कितनी ड्राई होती है, एयर गर्म भी है और ड्राई भी है, है ना। जो मैंने बताया उसका ऑपोजिट, एयर गर्म भी है ड्राई भी है, क्योंकि एयर में मॉइस्चर ही नहीं है, एयर फैल के बड़ी हो गई, उसने सारी नमी को क्या करा, निचोड़ लिया। ठीक इसी प्रकार, इसी प्रकार यहां पर भी याद रखिए, जब वायु नीचे गिर रही है तो गर्म हो रही है। और मैंने पहली वाले लेक्चर में यहां बताया था आपको, यहां मैंने क्या बताया था कि जो एयर होती है, एयर के अंदर ह्यूमिडिटी होल्डिंग कैपेसिटी ज्यादा होती है अगर वो गर्म होती है, मतलब वो फैल जाती है गर्म होके और नमी को निचोड़ लेती है। ठीक है, तो यहां पर क्या हो रहा है बेटा, यहां पर ये नमी को निचोड़ ले रही है और इस वजह से, इस वजह से यहां पर जो एयर है, ये एयर कैसी हो जाएगी, ये एयर ड्राई हो जाएगी, शुष्क हो जाएगी। ये एयर कैसी हो जाएगी, शुष्क वायु हो जाएगी। अब याद रखिएगा, यहां पर जो मैं बोल रहा हूं गर्म वायु, यहां पर जब मैं बोल रहा हूं वार्मर एयर, ठीक है, तो आपको वार्मर एयर से यह समझना है कि विंटर्स में वार्म एयर नहीं है। जब मैं वार्म एयर बोल रहा हूं तो यहां से बोल रहा हूं, ये है हमारी कोल्ड एयर, ठीक है, जो कि नीचे आते आते, आप जानते हैं ये हमारी ठंडी वायु है, ठीक है, ये ठंडी वायु जो है ये नीचे आते आते गर्म हो रही है, क्योंकि जैसे हर एक किलोमीटर ऊपर जाने पे आपको ठंडा हो रही थी वायु, वैसे ही हर एक किलोमीटर नीचे आने पे, अब नीचे आ रही है तो क्या हो रहा है, अब टेम्परेचर बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ेगा, नीचे आने पे तापमान बढ़ रहा है, ठीक है, और उसकी वजह से ये एयर क्या है, गर्म हो रही है। और जब एयर गर्म हो रही है तो वो नमी को निचोड़ ले रही है और आपकी एयर कैसी हो रही है, ड्राई हो जा रही है। आपने सर्दियां आते ही क्या लगाते हो, मॉइस्चराइजर लगाते हो, मॉइस्चर, मॉइस्चर से वर्ड है मॉइस्चराइजर। नमी तुम्हारी बॉडी से खत्म हो जाती है, क्यों मालूम है? एयर ड्राई जब होती है, एयर की एक खूबसूरती और है, जो एयर होती है वो नमी को निचोड़ने की उसकी आदत होती है, अगर वो जितनी सूखी होगी वो उतना नमी को निचोड़ेगी। अब वायुमंडल में तो नमी है नहीं, एयर यहां हमारे एटमॉस्फेयर में तो नमी है नहीं ठंडियों में, तो वो तुम्हारी बॉडी से, है ना, क्या करती है, तुम्हारी बॉडी से नमी को निचोड़ती है। एटमो वो क्या करती है, वो तुम्हारी बॉडी से मॉइस्चर को खींचती है और आपको क्या महसूस होता है, रूखापन। तब आपके हाथ, गाल, ये सब क्या हो रहे हैं, फट जाते हैं, राइट। और तब आप क्या लगाते हैं, मॉइस्चराइजर लगाते हैं। इसीलिए सर्दियों में मॉइस्चराइजर लगा रहे हो, गर्मियों में नहीं लगा रहे हो, क्योंकि गर्मी में वैसे ही तुम्हारे पसीना निकल रहा है, मॉइस्चर बहुत है, राइट। तो ये चीज आपको समझनी है यहां पर। अब हम क्या लिख सकते हैं, इसका मतलब अगर मैं यहां पर बात करूं, अगर मैं यहां बात करूं तो क्या मैं बोल सकता हूं कि यहां पर क्या, आप बताइए मुझे, आप बताइए, एयर गिर रही है नीचे, ड्राई एयर है, कभी क्या बादल बनेंगे नीचे गिरते हुए वायु से? कभी नहीं बन सकते। वायु से तो तभी बनेंगे जब कंडेंसेशन होगा, जब एयर ऊपर उठेगी, गर्म एयर ऊपर उठ के ठंडी होगी, कंडेंसेशन होगा तो जलबूंद बनेगी, है ना। तो यहां पर आप याद रखिएगा, गिरती हुई वायु से हमेशा याद रखना, गिरती हुई वायु से, जहां वायु गिर रही है, ठीक है, कारण कुछ भी हो, कारण कुछ भी हो, अगर वायु गिर रही है तो कभी भी बादल नहीं बनेंगे। हाई प्रेशर पे, ये तो हाई प्रेशर हमने टेम्परेचर के पर्सपेक्टिव से समझा, लेकिन हाई प्रेशर पे कभी भी याद रखना, हाई प्रेशर पे कभी भी आपको क्लाउड्स नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो यहां पर हम क्या लिख सकते हैं, क्लाउडलेस स्काईज, ठीक है। यहां पर हम क्या लिख सकते हैं, क्लाउडलेस स्काई, मतलब कि मेघ रहित, ठीक है, मेघ रहित आकाश आप कह सकते हैं आप। और अगर मेघ रहित आकाश है, अगर मेघ रहित आकाश है तो ऑब्वियस सी बात है, ऑब्वियस सी बात है, यहां पे बारिश होगी क्या? नहीं होगी, ठीक है। इसका मतलब नो रेन, नो प्रेसिपिटेशन, है ना। यहां पर वर्षा और वर्षण का अभाव होगा, और वर्षा का अगर अभाव है, यहां पर अगर वर्षा नहीं हो रही है, ठीक है, तो हमारा सीजन भी कैसा हो जाएगा, ड्राई हो जाएगा, ठीक है। सीजन कैसा हो जाएगा, ड्राई सीजन हो जाएगा। इसका मतलब यह है कि आपका शुष्क मौसम यहां होगा। इसका मतलब एक और है, बताओ मुझे, डेजर्ट में बारिश होती है? नहीं होती है। क्या डेजर्ट में लो प्रेशर होता होगा? डेजर्ट में हमेशा कैसा प्रेशर है? हाई प्रेशर है। इसका मतलब याद रखिएगा कि जहां पर आपको क्या मिलेगा, मरुस्थल मिलेगा। जहां पर आपको क्या मिलेगा, मरुस्थल मिलेगा। फिर से मैं बता रहा हूं, जहां पर आपको डेजर्ट मिलेगा, फिर वो चाहे ठंडा हो चाहे गर्म, फिर चाहे वो आपका क्या हो, चाहे वो मंगोलिया का हो, चाहे मंगोलिया का गोबी डेजर्ट हो, चाहे वो हमारा थार डेजर्ट हो, फिर चाहे सहारा हो, चाहे अटाकामा डेजर्ट हो, राइट, सारे जो डेजर्ट है, या ऑस्ट्रेलिया के जो डेजर्ट हो गए, है ना, गिब्सन एंड ऑल, तो याद रखिएगा कि ये जो डेजर्ट है ये हमेशा कहां होंगे, डेजर्ट पे हमेशा कैसा प्रेशर होता है, हाई प्रेशर। कभी कदार लो प्रेशर बनता है, मौसमी सीजनल बारिश हो जाती है कन्वेक्शनल रेनफॉल से, लेकिन नॉर्मली डेजर्ट में क्या होता है, नॉर्मली डेजर्ट में हाई प्रेशर होता है, ठीक है, ये चीज याद रखिएगा। दूसरी चीज मुझे बताइए, क्या यहां पर कभी भी साइक्लोन आ सकता है? साइक्लोन हमेशा जब गर्म एयर ऊपर उठेगी तभी आएगा, है ना, तो यहां साइक्लोन भी नहीं आ सकता। तो क्या मैं बोल सकता हूं हाई प्रेशर का मतलब क्या है? हाई प्रेशर का मतलब है एंटी साइक्लोनिक कंडीशंस।
क्या मैं बोल सकता हूं यहां पर हाई प्रेशर का मतलब क्या है? एंटी साइक्लोनिक कंडीशंस। मैं बोल सकता हूं प्रति चक्रवातीय, प्रति चक्रवातीय स्थिति, प्रति चक्रवातीय स्थिति बोल सकते हैं, बिल्कुल बोल सकते हैं, ठीक है। यहां पर स्थिति कैसी है? प्रति चक्रवाती स्थिति है आपकी, ठीक है। कैसी स्थिति है? प्रति चक्रवाती स्थिति है। कभी भी आपका यहां पर याद रखिएगा, कभी भी यहां पर आपको एयर नीचे गिरेगी, फैल जाएगी, इसको हम बोलते हैं एंटी साइक्लोन। याद है ना, आइसोबार गोल होते हैं, एयर दूर दूर जाती है, अपसरण होता है, वायु का अपसरण, अभी आपको मैंने जस्ट बताया था लेक्चर में। तो एंटी साइक्लोनिक कंडीशन होती है। अब यहां ना ही बारिश हो रही है, ना ही ओले पड़ रहे हैं, ना ही यहां पर तूफान आ रहा है। तो अगर ऐसा है तो क्या मैं बोल सकता हूं वायु दाब का जो रिलेशन है ये एटमॉस्फेरिक स्टेबिलिटी से है? क्या मैं बोल सकता हूं अगर हाई प्रेशर है तो वहां पर क्या होगा? एटमॉस्फेरिक स्टेबिलिटी होगी। मतलब कह सकता हूं मैं कि वायुमंडलीय, यहां पर बोल सकता हूं वायुमंडलीय स्थिरता होगी। बिल्कुल बोल सकते हैं कि यहां वायुमंडल स्थिरता होगी, क्योंकि भाई वायुमंडल स्टेबल है हमारा, यहां पर कोई भी परेशानी नहीं हो रही है। I hope आपको ये बात समझ में आई, I hope आपको ये बात समझ में आई। तो ये जो हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा है, ये कॉन्सेप्ट पढ़ा है किसके बारे में? ये high pressure low pressure with respect with temperature. अभी हम लोग देखेंगे, हमने बोला ना टेम्परेचर, जो प्रेशर बेल्ट्स हैं हमारी, उनको प्रभावित क्या करता है? टेम्परेचर। तो आपने देख लिया, जहां पर ठंडा होगा, जहां पर एयर आपकी ठंडी होगी, वहां पर कैसा होगा? हाई प्रेशर। मतलब कि अगर मैं पोल्स की इमेजिनेशन करूं, अगर मैं सोचूं अंटार्कटिका में, अगर मैं सोचूं आर्कटिक ओशन में, तो यहां पर कैसा प्रेशर होगा? तो आप कहेंगे सर सिंपल सी बात है ना, वायु ठंडी होगी। अभी आपने बताया वायु ठंडी है तो कैसा होगा प्रेशर? भाई वायु ठंडी है तो प्रेशर आपका हाई होगा। और अगर वायु गर्म है, कहां होगी गर्म? तो आप कहेंगे सर गर्म तो कई जगह होगी, लेकिन एक बहुत आसानी से आपको समझ में आ जाता है, इक्वेटर, है ना। इक्वेटर बड़ी आसानी समझ में आ जाता है। और इक्वेटर में कैसा प्रेशर होगा? हमेशा लो प्रेशर होगा, राइट। तो वो हम लोग अभी समझेंगे इसके बाद। लेकिन अब मैं आपको बताने जा रहा हूं क्या, अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कोरियोलिस फोर्स। तो अब हम लोग कोरियोलिस फोर्स को समझेंगे, लेकिन कोरियोलिस फोर्स से एक और पहले है फोर्स, उसको समझना जरूरी है, तभी आपको कोरियोलिस फोर्स समझ में आ पाएगा। और ये कैसे हमारे प्रेशर बेल्ट को प्रभावित करें, कैसे हमारे प्रेशर बेल्ट को इफेक्ट करें, उसको भी समझना पड़ेगा। तो पहले हम लोग यहां पर समझ लेंगे कि प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स क्या होता है, ठीक है। यहां पर हम लोग बात करेंगे प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स के बारे में, और ये प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स जो है ये किस तरीके से प्रभावित करता है किसको, हमारे जो प्रेशर बेल्ट है उनको। तो हम लोग यहां पर बात करने वाले हैं किसके बारे में, तो दाब प्रवणता बल के बारे में बात करने वाले हैं। दाब प्रवणता बल बहुत ही आसान है, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, कुछ बहुत ज्यादा समझना नहीं है, सिंपल सी बात है। जब मैं बात करता हूं दाब प्रवणता की, ठीक है, जब मैं बात करता हूं प्रेशर ग्रेडियंट की, तो ये जो शब्द है प्रवणता या ग्रेडियंट, अगर ये कभी भी आपके दिमाग में आए, चाहे टेम्परेचर ग्रेडियंट हो चाहे प्रेशर ग्रेडियंट हो, ये जो ग्रेडियंट शब्द होता है, है ना, इसका मतलब होता है अंतर, ठीक है। याद रखिएगा, यहां पर आपको एक चीज सिंपल सी बता रहा हूं कि जब भी ये वर्ड आए ग्रेडियंट, जिसको हम बोलते हैं प्रवणता, ठीक है, तो इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है अंतर।
याद रखिएगा इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है डिफरेंस या अंतर, ठीक है, इसका मतलब होता है डिफरेंस या अंतर। और ऑब्वियस सी बात है यहां पर प्रेशर ग्रेडियंट मतलब प्रेशर के बीच में अंतर, ठीक है। इसका मतलब यह हुआ कि जो प्रेशर ग्रेडियंट है, ठीक है, प्रेशर ग्रेडियंट पहले क्या होता है और फिर फोर्स के बारे में हम लोग देखते हैं क्या होता है। तो प्रेशर ग्रेडियंट अगर कोई आपसे पूछे, ठीक है, दाब प्रवणता किसी से पूछे, हिंदी में लिख लेना दाब प्रवणता, इसका मतलब होता है high pressure, high pressure minus low pressure. याद रखिएगा इसका मतलब क्या होता है, high pressure minus low pressure, ठीक है। मैं फिर से बता दे रहा हूं इसका मतलब क्या होता है, उच्च दाब माइनस निम्न दाब, इनके बीच का जो भी रिजल्टेंट है। जैसे सपोज, सपोज कहीं पर, अ, प्रेशर ग्रेडियंट हमें पता करना है कितना है, और वहां पर हमने देखा हाई प्रेशर कितना है, हाई प्रेशर है 1004 एमबी, ठीक है, और एक जगह आपका जो लो प्रेशर है वो कितना है, वो आपका है 1000 एमबी, ठीक है। तो ये एक आपका प्रेशर ग्रेडियंट हो गया। इसको अगर मैं मान लूं केस ए, इसको मान लूं मैं केस ए, ठीक है, ये केस ए है जिसमें हमारा प्रेशर ग्रेडियंट जो है वो कितना आया, वो प्रेशर ग्रेडियंट आया 4 एमबी, यही तो आया। 1004 एमबी में अगर आप 1004 एमबी में 1000 एमबी माइनस कर दें तो 4 एमबी बचता है। 4 एमबी हमारा क्या है, ये हमारा केस ए में हमारा प्रेशर ग्रेडियंट। अगर ऐसे ही मैं मान लूं एक केस बी, ऐसे ही मान लूं एक केस बी, दूसरा केस है जिसमें हमने देखा कि यहां पर जो, जो जगह है वहां पर प्रेशर ग्रेडियंट है 1012 एमबी, ठीक है, और यहां पर, यहां पर जो आपका you know, low pressure है, लो प्रेशर है 912 एम, आपका लो प्रेशर है नौ सौ बानवे एमबी, ठीक है, ये आपका है लो प्रेशर। तो यहां पर आप देख रहे हैं कि कितना अंतर हो गया, तो यहां पर अंतर है 20 एमबी का, ठीक है, यहां पर एमबी कितना अंतर है, यहां 20 एमबी का अंतर हो गया। अब मुझे बताइए केस ए में प्रेशर ग्रेडियंट ज्यादा है कि प्रेशर ग्रेडियंट आपका केस बी में ज्यादा है? तो ऑब्वियस सी बात है, क्लियरली हमें दिख रहा है यहां पर pressure gradient is what higher, यहां पर जो हमारा दाब प्रवणता है वो अधिक है, ये चीज हम क्लियरली देख सकते हैं, ठीक है, 20 एमबी और 4 एमबी में 20 एमबी ज्यादा होता है। अब आपको कुछ चीजें बतानी है, ठीक है, जैसे सपोज, जैसे सपोज ये है हमारा क्या, एक आइसोबार है, हमने बोला ये है हमारा 112 एमबी का आइसोबार, ठीक है, और एक आइसोबार आपका है जैसे हमने यहां बनाया नौ सौ बानबे एमबी का, ठीक है, इस तरीके से आपके आइसोबार्स, ये आपका आइसोबार है, ठीक है। अब जो प्रेशर ग्रेडियंट है, प्रेशर ग्रेडियंट इन दोनों के बीच का अंतर है, इन दोनों के बीच का डिफरेंस है, ये केस बी मान लो, हम लोग केस बी को समझ रहे हैं, ठीक है, जो मैंने अभी लिखा, ठीक है, तो यहां पर आप डिफरेंस देख रहे हैं। अब प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स क्या होता है? प्रेशर ग्रेडियंट वो फोर्स होता है जिसकी वजह से विंड्स जो हैं वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर मूव करती है। सिंपल सी बात है, अगर आपसे पूछे कि ये बल क्या है, दाब प्रवणता बल, तो ये वो बल है जो कि हाई प्रेशर से लो प्रेशर एयर के मूवमेंट को मजबूर करता है, ठीक है। तो अगर कोई आपसे पूछे कि यहां से एयर कैसे चलेगी, तो यहां से एयर हमेशा याद रखिएगा आइसोबार के परपेंडिकुलर होगी, ठीक है। तो मैं यहां पर बता दे रहा हूं कि प्रेशर ग्रेडियंट, प्रेशर ग्रेडियंट, ठीक है, याद रखिएगा, pressure gradient force, pressure gradient force is always, is always perpendicular, is always perpendicular to the isobars, to the isobars, ठीक है। तो यहां पर हिंदी में लिख लीजिए कि दाब प्रवणता बल, हिंदी में लिख लो, दाब प्रवणता बल समदाब रेखाओं के, दाब प्रवणता बल समदाब रेखाओं के हमेशा लंबवत होगा, ठीक है। तो मैंने क्या बताया यहां पर, यहां बताया 90 डिग्री पे पड़ेगा, समकोण होगा, है ना। समदाब आपका याद रखिएगा, समदाब रेखाओं के समकोण पड़ता है आपका क्या, दाब प्रवणता बल। तो याद रखिएगा दाब प्रवणता बल सदैव क्या होगा, समदाब रेखाओं के लंबवत पड़ेगा, समकोण पे पड़ेगा, ठीक है। और आपका प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स है क्या, अगर इसको डिफाइन करने को आए तो आप लिखेंगे फोर्स, फोर्स रिस्पॉन्सिबल, रिस्पॉन्सिबल, याद रखो, force responsible for the generation of winds, force responsible for the generation of winds. बहुत बड़ी बात बोल दी मैंने आपको यहां पर। क्या मैंने बताया यहां पर, मैंने बोला कि यह बल जो कि, बल जो कि पवन, पवन के उत्पत्ति के लिए, पवन की उत्पत्ति के लिए, पवन की उत्पत्ति के लिए उत्तरदायी है, पवन की उत्पत्ति के लिए उत्तरदायी है, ठीक है। मतलब यही रिस्पॉन्सिबल है, this is the force which is responsible for the generation of it. पवन अगर कहीं से चल रही है, अगर विंड्स चल रही है, तो विंड्स चलने के पीछे कारण क्या है, विंड्स चलने के पीछे प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स है आपका। प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स क्या है, जिसकी वजह से विंड्स चल रही है। विंड्स कैसे चलती है, तो ये है हमारा हाई प्रेशर, आप देख सकते हैं 1012 एमबी, और ये है हमारा क्या, लो प्रेशर। तो विंड हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर चलती है, और ये क्यों चल रही है, क्योंकि प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स है, ठीक है। तो प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स को हम लोग पीजीएफ से भी डिनोट करते हैं, ठीक है। ये जब हम लोग एटमॉस्फेरिक सर्कुलर और सर्कुलेशन पढ़ेंगे, है ना, जब हम लोग वायुमंडलीय परिसंचरण पढ़ेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, उसमें तुम्हें बहुत आसानी समझ में आएगा, ठीक है। तो ये याद रखिए पीजीएफ है, ये क्या है, पीजीएफ है। तो pressure gradient force, pressure gradient force basically क्या कर रहा है, विंड मूवमेंट को मजबूर करता है, विंड मूवमेंट्स को आप कह सकते हैं विंड्स को जनरेट करता है, ठीक है, एक तरीके से उत्पत्ति हो रही है, ठीक। अब आते हैं हम लोग किसके बारे में, अब आते हैं हम लोग बात करते हैं कोरियोलिस फोर्स के बारे में, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे किसके बारे में, कोरियोलिस फोर्स के बारे में, ठीक है। तो what is Coriolis force, what is Coriolis force, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे कोरियोलिस बल के बारे में, कोरियोलिस बल के बारे में, ठीक है। तो कोरियोलिस बल है क्या, व्हाट इज कोरियोलिस फोर्स, ये कोरियोलिस फोर्स है क्या, इसके बारे में हम लोग चीजों को समझेंगे। It is very important for your exam point of view, ठीक है। अब देखिए क्या है कि हमारे सरफेस पे, हमारे सरफेस पे जो भी चीज मूव कर रही है, ठीक है, जो भी चीज मूव कर रही है उस पे ये बल लग रहा है। तो आप बोलेंगे सर ये बल है क्या, वास्तव में ये बल है ही नहीं, वास्तव में ये प्रभाव है, इफेक्ट है, ठीक है। इसीलिए इसको हम लोग कोरियोलिस इफेक्ट भी बोलते हैं। लेकिन है क्या ये, इसको समझो। देखो एक चीज समझनी जरूरी है आपकी, एक चीज समझनी जरूरी ये है कि हमारा अर्थ सरफेस अगर हम देख लें, और ये हमारा मान लें इक्वेटर है, ठीक है, ये हमारे पोल्स हैं 90 डिग्री नॉर्थ 90 डिग्री साउथ, ठीक है। हमारा अर्थ जानते हो कि अर्थ पे एक एक्सिस है, है ना, अक्ष है, एक्सिस है, और हमारे एक्सिस पे, इस एक्सिस पे जो अर्थ है दैट रोटेट्स, वो क्या करता है, रोटेशन करता है, ठीक है। तो यहां पर हम जानते हैं कि एक रोटेशनल, यहां पर क्या है, रोटेशनल आप कह सकते हो फोर्स है जो लगता है हमारे अर्थ में, एक रोटेशनल फोर्स है, घूर्णन बल है आप कह सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर क्या है, घूर्णन बल है, घूर्णन बल या रोटेशनल फोर्स कह लो आप। तो हमारा अर्थ बेसिकली क्या है, हमारा अर्थ जो है वो वेस्ट टू ईस्ट घूमता है, ठीक है। हमारा जो अर्थ है, पृथ्वी जो है वो वेस्ट टू ईस्ट हमारी रोटेट करती है, ठीक है। और इसीलिए, इसीलिए यहां पर कोई भी चीज जो भी आपका गतिक, मतलब जो भी चीज मोशन पे है उस पे ये फोर्स लगता है, ठीक है। Any body which is in motion, इस पे कोरियोलिस फोर्स लगेगा। तो आप बोलेंगे कोरियोलिस फोर्स क्या है बेसिकली, सोचो, सोचो, है ना, यहां पर आप सोचो कि एक जगह है, यहां पर एक जगह है ए मान लो, एक जगह है यहां पर ए है, ठीक है, एक जगह यहां मान लो ए डैश है, दिस इज ए डैश, ठीक है। अब आप सोचिए, अब आप सोचिए कि आपने यहां से, यहां से कोई चीज यहां फेंकी हवा में, पत्थर या बॉल फेंका, आपने कोई चीज पत्थर या बॉल फेंकी, थ्रो करा, आपने थ्रो करा, जब आपने थ्रो करा तो आपने थ्रो सीधा करा, ठीक है, आपका जो डायरेक्शन था वो ये था, सीधा था, आपका डायरेक्शन क्या था, सीधा था, ठीक है, एकदम सही बात है। और आपने जब यहां पर थ्रो करा, जब आपने यहां पर थ्रो करा तो इस बॉल को, इस बॉल को यहां पे सीधे आ जाना चाहिए था ए पे, जब आपने सीधा थ्रो करा है तो यहीं आना चाहिए ना। लेकिन एक कहानी हो गई, कहानी क्या हो गई, कहानी ये हो गई कि जब तक ये बॉल पहुंचती, till the time this ball reaches the point A, right, what happened, the ये जो है आपका शिफ्ट कर गया, ये क्या हुआ, ये आपका शिफ्ट कर गया, और शिफ्ट करके ए डैश इधर आ गया, और तब तक ए आपका यहां पहुंच गया। तो आपने फेंका किधर था, आपने फेंका तो इस तरफ था, लेकिन क्या वो यहां पर पहुंचा?
वो एक्चुअली क्या हुआ, फेंका आपने सीधे, लेकिन वो पॉइंट आपका क्या हुआ, चला गया। तो अगर आप यहां से खड़े होकर देखेंगे, अगर यहां से खड़े होकर देखेंगे तो आप देखेंगे कि बॉल तो आपके पास फेंकी थी उन्होंने, लेकिन बॉल क्या हुई, डिफ्लेक्ट हो गई। बॉल क्या हुई, डिफ्लेक्ट हो गई, ठीक है। तो बॉल आप देखेंगे तो आपको ऐसा महसूस होगा कि आपके पास आ रही थी, लेकिन बॉल क्या हुई, इधर चली गई। तो आपको एक डिफ्लेक्शन नजर आएगा, एक क्या होगा, विक्षेपण नजर आएगा। इसका मतलब सिंपल सा यह है कि अगर आप, जैसे आप सपोज आपने मैरी गो राउंड देखा होगा, आपने ऐसे आप लोग बचपन में आप लोग ने मैरी गो राउंड, अंग्रेजी में इसको बहुत अच्छी भाषा में बोलते हैं मैरी गो राउंड, है ना, हम लोग तो चकर घिन्नी बोलते थे, ठीक है, हिंदी में। तो ये जो मैरी गो राउंड है, ये मैरी गो राउंड आपने देखा होगा इस तरीके से होता है, इस तरीके से होता है, है ना। और यहां पर जो है आप लोग खड़े हो जाते हैं और कोई नचाता है, सेंट्रीफ्यूगल सेंट्रीपिटल फोर्स लगता है बाहर अंदर, ये सब आपने देखा होगा, ठीक है। और ये इस तरीके से नाचता है, ये इस तरीके से नाचता है। अगर सपोज यहां कोई व्यक्ति बैठा दो आप, है ना, कोई व्यक्ति इधर बैठा दो, कोई व्यक्ति इधर बैठा दो, कोई व्यक्ति आप जो है इस तरफ बैठा दो यहां पर, ठीक है। अब मैं आपको बताऊं, अगर ये रोटेट कर रहा है, ये रोटेट कर रहा है जैसे हमारा अर्थ रोटेट कर रहा है, आप अगर इसके पास बॉल फेंकना चाहेंगे, आप इसके पास बॉल फेंकना चाहेंगे और ये रोटेशन ऐसे है, तो बॉल इसके पास ना आके बॉल किसके पास आएगी, बॉल इसके पास आएगी। तो ये जो है बेसिकली क्या है, ये हमारे रोटेशन का प्रभाव है, कोई बल वल नहीं है। It is just the effect. ये क्या है, ये इफेक्ट फील हो रहा है, ठीक है। तो कोरियोलिस फोर्स क्या है, कोरियोलिस एक व्यक्ति थे जिनका नाम था जीजी कोरियोलिस, ठीक है। ये क्या नाम था इनका, जीजी कोरियोलिस, ठीक है। इन्होंने इसके बारे में जो है, इन्होंने इसके बारे में बात करी, इस इस फोर्स के बारे में या इस इफेक्ट के बारे में बात करी। तो वास्तव में होता क्या है, ये जो कोरियोलिस फोर्स के बारे में बात करी इन्होंने, तो इन्होंने कहा जो हमारा अर्थ है, अर्थ है जो वो रोटेट कर रहा है और रोटेशन की वजह से एक डिफ्लेक्शन हो रहा है, ठीक है, रोटेशन की वजह से डिफ्लेक्शन हो रहा है। तो ये जो डिफ्लेक्शन हो रहा है इसी को उन्होंने क्या बोला, कोरियोलिस फोर्स बोला। मतलब आपने चीज यहां पर फेंकनी चाहिए, आपने चीज ऐसे फेंकनी चाहिए, ठीक है, वो चीज आपके पास ना जाके यूं घूम जाए, है ना। आपने चीज इस प्रकार से फेंकनी चाहिए, वो आपके पास यूं ना जाके यूं घूम जाए, है ना। क्यों ऐसा दिख रहा है? ऐसा इसलिए दिख रहा है क्योंकि आपका मूवमेंट हो जा रहा है। जब तक आप जहां पर बॉल फेंक रहे हैं वो अर्थ घूम जा रहा है। सोचो तुम्हें निशाना लगाना है तो तुमने निशाना एकदम सीधे लगाया, बहुत डिस्टेंस दूर है, है ना, आपने लगभग 300 मीटर पे निशाना लगाया, तो क्या तुम एकदम सीधे जब निशाना लगाओगे तो विंड विंड छोड़ दो, इसको वैक्यूम मान लो, विंड का कोई प्रभाव नहीं है, तुमने सीधे निशाना लगाया तो वो क्या जाके सीधे लग जाएगा? नहीं लगेगा कभी भी। तब तक अर्थ जो है हल्का सा घूम जाएगा, आपका अर्थ जो है वो हल्का सा घूम जाएगा। तो सीधे निशाना लगाया आपने तब तक वो घूम जाएगा। तो जिस पॉइंट पे तुमने एम करा था, अगर वो एकदम सीधे भी शूट होता है ना, तो सीधे शूट नहीं होगा, हल्का सा वो टिल्ट हो जाएगा, घूम जाएगी जगह।
और इसलिए आपको अंदाजे से शूटिंग करनी पड़ेगी, इसलिए शूटिंग बहुत आसान नहीं है। और ये तो केवल कोरियोलिस फोर्स बता रहा हूं, शूटिंग में तो आप जानते हैं कि एयर भी बहुत ज्यादा मूव करती है, एयर भी फ्रिक्शन का काम करती है, तो वो अलग कहानी है। लेकिन यहां पर कहने का मतलब यह है कि अगर आप लोग जो है देख रहे हैं यहां पर, अगर आपने कोई चीज, आपने क्या करा, आपने अर्थ में मूवमेंट हुआ, अर्थ का कोई मूवमेंट हुआ, तो यहां पर वो डिफ्लेक्ट हो जाएगा। इसका मतलब यह है, इसका मतलब यह है कि हमारे जो कोरियोलिस साहब हैं, कोरियोलिस साहब ने कुछ बात बोली, कोरियोलिस साहब ने कुछ बात कही, कहा ये सबसे पहली चीज तो उन्होंने कहा कि जो अर्थ का रोटेशन है, ठीक है, the rotation of the earth, या because of the rotation of the earth, because of the, because of the rotation of the earth, because of the rotation of the earth, ठीक है, हिंदी वाले लिख लें, पृथ्वी की घूर्णन गति के कारण, पृथ्वी की घूर्णन गति के कारण, because of the rotation of the earth, the moving body, the moving body on the earth surface या moving body on the earth deflects, deflects on the earth deflects, ठीक है। तो यहां पर मैंने बोला कि पृथ्वी के घूर्णन गति के कारण जो चलायमान वस्तु है वो विक्षेपित हो जाती है, जो चलायमान वस्तु है वो क्या हो जाती है, विक्षेपित हो जाती है। डिफ्लेक्ट मतलब होता है विक्षेपण, विक्षेपित हो जाती है, ठीक है। और इसी प्रभाव को, इसी डिफ्लेक्शन को, ठीक है, this is known as what, this is known as Coriolis force, ठीक है। तो इसी डिफ्लेक्शन को हम क्या बोलते हैं, कोरियोलिस फोर्स बोलते हैं, या क्योंकि ये फोर्स है ही नहीं वास्तव में देखोगे तो ये एक रोटेशनल इफेक्ट है, इसीलिए इसे कोरियोलिस इफेक्ट भी बोलते हैं, कोरियोलिस प्रभाव भी बोलते हैं, हिंदी में लिख लेना, कोरियोलिस बल या कोरियोलिस प्रभाव भी इसको बोलते हैं। डिफ्लेक्शन फोर्स है ये, this is what, this is a deflection force. अगर कोई आपसे पूछे कि कोरियोलिस फोर्स बेसिकली फोर्स है, नहीं यार, ये तो डिफ्लेक्शन फोर्स है, ये तो कह सकते हो विक्षेपण बल है एक तरीके से। क्या है, विक्षेपण बल, जो कि पृथ्वी के घूर्णन गति के कारण पैदा हो रहा है, इसी को हम कोरियोलिस फोर्स बोल रहे हैं। अब जीजी कोरियोलिस ने एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात बोली, जीजी कोरियोलिस ने एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात बोली। उन्होंने कहा कि जो हमारा हाई प्रेशर से लो प्रेशर एयर मूव करती है, ठीक है, तो ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में अलग तरीके से डिफ्लेक्ट होती है और सदर्न हेमिस्फीयर में अलग तरीके से डिफ्लेक्ट होती है। और इसको तुम ट्राई कर सकते हो, ग्लोब है ना, ग्लोब, ग्लोब को लेके उसके ऊपर मार्कर से अगर तुम एक बनाना कोशिश करोगे, अर्थ अगर वेस्ट टू ईस्ट घुमा के, तो तुम्हारा कोरियोलिस फोर्स तुम्हें समझ में आ जाएगा, ठीक है। इन्होंने क्या बोला, जीजी कोरियोलिस ने क्या बोला, ये इंपॉर्टेंट बात जो इन्होंने बोली, क्या बोली इन्होंने कहा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं। इन्होंने बोला कि सब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, northern hemisphere, northern hemisphere ठीक है, deflection is what, right hand, right hand deflection है। इन्होंने बोला क्या कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में डिफ्लेक्शन जो होता है वो किस तरफ होता है, राइट हैंड होता है, और सर्दर्न हेमिस्फीयर में, सर्दर्न हेमिस्फीयर में, ठीक है, डिफ्लेक्शन जो होता है वो कैसे होता है, याद रखिएगा सर्दर्न हेमिस्फीयर में लेफ्ट हैंड डिफ्लेक्शन इन्होंने बोला। ठीक है बेटा, क्या बोला, लेफ्ट हैंड डिफ्लेक्शन। ठीक है, सिंपल सी बात यह है कि अगर तुम उत्तरी गोलार्ध में हो, उत्तरी गोलार्ध में हो, ठीक है, और उत्तरी गोलार्ध में अगर कोई तुम गोली दाग रहे हो या उत्तरी गोलार्ध में आपकी हवा चल रही है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आपकी हवा चल रही है, तो वो हवा जो है ना दाएं हाथ बेटा घूमेगी, दाएं हाथ, है ना। तो आपने गोली चलाई तो ध्यान रखो कि तुम्हारा दोस्त जो है वो दाएं हाथ में ना हो, तुम्हारा जो है दुश्मन वो दाएं हाथ में हो, उसी गोली पड़े, है ना। अगर आर्मी और पुलिस में हो, ये ना सोचना तुम्हें हम क्रिमिनल बना रहे हैं, है ना, ऐसा ना सोचना। तो यहां पर आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि आपका सिपाही, इसको और करेक्ट कर देते हैं, आपका सिपाही जो है वो दाएं हाथ में ना हो, क्योंकि उत्तरी गोलार्ध में अगर हो तो गोली दागोगे तो गोली दागोगे तो गोली किधर मुड़ेगी, गोली जो है बेटा याद रखना वो दाएं हाथ में मुड़ेगी, ठीक है, ये चीज आपको याद रखनी। और अगर दक्षिणी गोलार्ध में है आप, सर्दर्न हेमिस्फीयर में, तो आप याद रखिएगा बाएं हाथ मुड़ेगी, लेफ्ट हैंड मुड़ेगी। तो यहां पर याद रखो अगर आप उत्तरी गोलार्ध में है बेटा, ठीक है, अगर नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में हो तो तुम्हें ये चीज याद रखनी है क्या कि ये दाईं ओर मुड़ेगी, किधर, ये दाईं ओर विक्षेपित होगी। और अगर आप दक्षिणी गोलार्ध में हैं तो ये किधर होगी, तो ये दक्षिणी गोलार्ध में आपका याद रखिएगा ये बाईं ओर होगी, बाईं ओर। ऐसा किसने बोला, ऐसा बोला जीजी कोरियोलिस ने, और इसी को हमने क्या बोल दिया, कोरियोलिस फोर्स बोल दिया, ठीक है। और ये कोरियोलिस फोर्स ही आपको समझाएगा, ये कोरियोलिस फोर्स हम लोग एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन में जब पढ़ेंगे, जियोस्ट्रॉफिक विंड जब हम लोग पढ़ेंगे, सब you know gradient wind पढ़ेंगे या सब जियोस्ट्रॉफिक विंड पढ़ेंगे, तब तुम्हें समझ में आएगा जो ये चक्रवात आते हैं ना, ये चक्रवात के पीछे भी कारण क्या है, चक्रवात के पीछे भी कारण कि वो सुई के विप-, विपरीत दिशा में क्यों घूम रही है, मतलब ये एंटी क्लॉकवाइज क्यों है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में साइक्लोन, और क्लॉकवाइज क्यों है आपका सदर्न हेमिस्फीयर में, उसके पीछे भी बेटा यही कारण है। ये हम लोग बाद में समझेंगे जब हम लोग एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन पढ़ेंगे, विंड के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। लेकिन यहां पर इस मूवमेंट को समझना बहुत जरूरी है, ये जो आपका मोशन है इसको समझना बहुत जरूरी है। अच्छा, इसमें थोड़ी सी कंफ्यूजन होगा तुम लोग को अभी, है ना, इसमें से कंफ्यूजन होगा, ये कंफ्यूजन हम लोग जो है इसको दूर कर देंगे, इस कंफ्यूजन को मैं दूर कर दूंगा। लेकिन कोरियोलिस फोर्स के बारे में पहली चीज ये समझनी जरूरी है, क्या बोल रहा है कि ये राइट हैंड की तरफ मूव करता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब, अब यहां पर क्या समझना जरूरी है, अब यहां पर क्या समझना जरूरी है कि ये क्या एयर पे भी लगता है। तो आप जानते हैं हमारा एयर जो है, अगर हम लोग बात करें, अच्छा एक चीज बताओ, हमारा जो अर्थ है, ठीक है, अगर हमारे अर्थ में हम लोग बात करें, ठीक है, तो हमारे अर्थ में क्या है, हमारे अर्थ में आप देखेंगे कि एयर जो है, या ये जो एयर है हमारा, ये एयर क्या है, ये एयर बेसिकली जो है ये अटैच है, किसके साथ अटैच है, ये एयर हमारा जो है अटैच है ड्यू टू ग्रेविटेशनल फोर्स।
ये बताइए मुझे, जो वायु है हमारी या जो एयर है, ये ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से अटैच है कि नहीं? बिल्कुल है, है ना, ये ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से अटैच है। मतलब कि अगर हमारी पृथ्वी यूँ घूमेगी सपोज ऐसे, तो ये भी जो है, ये भी इस पे भी घूमने का प्रभाव पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? बिल्कुल पड़ेगा, है ना। यहां की एयर पे भी पड़ेगा, इधर की एयर पे पड़ेगा, एटमॉस्फेयर पे, सभी एयर पे पड़ेगा, है ना। हमारे ओशन करेंट्स जो है ना, ओशन करेंट्स, उसमें भी कोरियोलिस फोर्स का ही बहुत बड़ा योगदान है। क्योंकि मैंने बताया कि हमारे अर्थ पे, पृथ्वी पे कोई भी चीज चल रही हो, फिर चाहे वो हवाई जहाज हो, एरोप्लेन, फिर चाहे वो चिड़िया उड़ रही हो, फिर चाहे आपने फायरिंग करी हो, फिर मिसाइल दागा हो, कुछ भी हो, उस पर कोरियोलिस फोर्स काम करता है, ठीक है। ये चीज आपको थोड़ी समझनी है। अब मैं प्रेशर बेल्ट पे जब आऊँगा तो आपको इसको बार, इसके बारे में थोड़ी सी चीज और जो है वो डीप में बताऊँगा, ठीक है। तो ये कोरियोलिस फोर्स है, लेकिन कोरियोलिस फोर्स में कुछ विशेषताएँ हैं कोरियोलिस फोर्स की, वो कोरियोलिस फोर्स की कुछ विशेषता समझ लो, ठीक है। मतलब कि फीचर्स ऑफ कह सकते हो, ठीक है, फीचर्स ऑफ कोरियोलिस फोर्स। ये कुछ बेसिक फीचर्स हैं जिससे आपको समझने में प्रेशर बेल्ट बहुत आसानी होगी, ठीक है। पहली चीज इसको लिख सकते हो, कोरियोलिस बल की विशेषताएँ, है ना, इसको इस तरीके से हेडिंग डाल सकते हो, कोरियोलिस बल की विशेषताएँ। तो पहली चीज एक याद रखिएगा आप क्या, कि जो कोरियोलिस फोर्स है ये वास्तव में क्या है, ये वास्तव में फोर्स नहीं है, इट इज एन इफेक्ट, ठीक है। तो ये याद रखना है आपको कि it is, it is not a force, rather it is, rather it is the effect of rotation of earth, जो मैंने बात बोली आपको, ठीक है। तो यहां पर आपको क्या लिखना है, आपको यहां पर समझना है कि हमारा जो कोरियोलिस बल है, हिंदी में लिख लो, वो वास्तव में बल ना होके पृथ्वी के घूर्णन गति का प्रभाव है। वो वास्तव में बल ना होके पृथ्वी के घूर्णन गति का प्रभाव है, पहली चीज तो ये, ठीक है। दूसरी चीज, ठीक है, दूसरी चीज, कोरियोलिस फोर्स क्या विंड की स्पीड को इफेक्ट करता है या विंड जनरेट करता है? आंसर इज नो, ठीक है। याद रखिएगा कोरियोलिस फोर्स जो है, सीएफ मतलब कोरियोलिस फोर्स, कोरियोलिस फोर्स केवल डिफ्लेक्शन है। मैंने बताया ये कोई फोर्स नहीं है, ये पीजीएफ नहीं है, ये प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स नहीं है, दाब प्रवणता बल नहीं है, इसकी वजह से पवन नहीं चल रही है, पवन प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स की वजह से चल रही है। ये केवल क्या है, डिफ्लेक्शन है, याद रखिएगा क्या है, ये डिफ्लेक्शन है। तो Coriolis force is just a deflection, ठीक है, इट्स जस्ट अ डिफ्लेक्शन। और यहां पर लिख लेना Coriolis force is not responsible for the, responsible for the generation of wind, for the generation of wind, ठीक है, तो यहां पर हिंदी में लिख लो कि कोरियोलिस फोर्स केवल एक विक्षेपण है, ये यह पवन की उत्पत्ति के लिए उत्तरदायी नहीं है, यह पवन की जो उत्पत्ति है उसके लिए उत्तरदायी नहीं है। ठीक है, याद रखिएगा। दूसरी चीज आपको एक चीज मैं बता दूं, यहीं पर नोट करके लिखना, पीजीएफ में मैंने जानबूझ के नहीं लिखा था, यहीं पर समझो इसको, नोट करके लिखो इसको ब्रैकेट में। ठीक है, ब्रैकेट में नोट करके क्या लिखना है, नोट करके ये लिखना है कि higher the pressure gradient force, higher is the velocity of wind, higher is the velocity of wind. ठीक है, तो यहां पर आपको क्या लिखना है, यहां पर आपको क्लियरली लिखना है कि जितना अधिक दाब प्रवणता बल होगा, जितना अधिक दाब प्रवणता बल होगा, पवन का वेग उतना अधिक होगा। ठीक है, तो प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स में आप याद रखिएगा कि जितनी ज्यादा प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स होगा, वेलोसिटी ऑफ विंड आपकी जो है उतनी ज्यादा होगी। वेलोसिटी ऑफ विंड आपका क्या है, उतना ज्यादा है, उतना अधिक आप कह सकते हैं पवन का वेग होगा। ये हो गई पहली चीज। ये तो क्या है आपकी, ये पहली चीज है जो आपको समझनी है, किसके बारे में, पीजीएफ के बारे में। तो यहां पर अगर आपसे कोई पूछे एग्जाम्पल के तौर पे, यहां पे ये हमने देखा था, ये पीजीएफ था, यहां पर एक पीजीएफ केस ए में था फोर एमबी और एक पीजीएफ आपका था ट्वेंटी एमबी। अब मुझको बताइए कहां पे स्पीड ज्यादा होगी, इस वाली स्पीड ज्यादा होगी यहां पर विंड की कि यहां पर विंड की स्पीड ज्यादा होगी? तो याद रखिएगा केस बी में पीजीएफ ज्यादा है, अंतर ज्यादा है प्रेशर में, है ना, हाई प्रेशर और लो प्रेशर में डिफरेंस ज्यादा है, इसलिए यहां पर आप कह सकते हैं क्या, स्पीड या velocity of wind will be more, velocity of wind will be क्या, higher, it will be higher, ये हम बोल सकते हैं ना। तो यहां पर हिंदी में लिख लो, क्या होगा कि इस वाले केस में जो है हमारे पवन का वेग जो है वो अधिक होगा। यही चीज मैंने आपको समझाई है, यही चीज मैंने बताई है यहां पर, ठीक है। लेकिन ये क्यों अभी यहां बताई, याद रखना यहीं पर, ये पहला पॉइंट है। दूसरा पॉइंट इसी में नोट करके लिख लो कि कोरियोलिस फोर्स इज, या ऐसे लिख लो, Coriolis force does not affect the velocity of the wind, does not affect the velocity of the wind. ठीक है, ये दूसरी चीज है, velocity of the wind. Clear है बात यहां पर? ठीक है, मैंने क्या बोला, मैंने यहां पर बोला सेकंड पॉइंट में कि कोरियोलिस फोर्स पवन के वेग को प्रभावित नहीं करती है। मतलब यह है कि कोरियोलिस फोर्स अगर आपका ज्यादा है तो वो हाई स्पीड नहीं कर देगी कर, आपके विंड्स की, ठीक है। लेकिन बट बट थर्ड पॉइंट याद रखिएगा कि जो मैग्नीट्यूड ऑफ कोरियोलिस फोर्स है, मैग्नीट्यूड ऑफ कोरियोलिस फोर्स, ठीक है, मतलब कि कोरियोलिस बल का, कोरियोलिस बल का याद रखिएगा परिमाण, कोरियोलिस बल का परिमाण, परिमाण ठीक है, मतलब कि कोरियोलिस बल का मैग्नीट्यूड की वो कितना डिफ्लेक्ट होगी डिपेंड्स, या कह सकते हो is directly, is directly related, related to the, to the speed of the wind, to the speed of the wind, ठीक है। यहां पर क्या बोला मैंने, मैंने बोला कोरियोलिस बल का जो परिमाण है, परिमाण, परिणाम नहीं, परिमाण जो है, मतलब कि उसका जो डिफ्लेक्शन है, कोरियोलिस बल का परिमाण पवन के वेग के साथ सीधा संबंध रखता है। लिख लो क्या रखता है, पवन के वेग के साथ सीधा संबंध। सीधा संबंध मतलब कि अगर आप कह लीजिए यहां पर इसका मतलब यह है कि अगर हायर वेलोसिटी है आपका, अगर आपका क्या है, पवन के वेग की अधिक वेलोसिटी है, तो इसका मतलब क्या है, हायर डिफ्लेक्शन है। इसका मतलब क्या है, हायर डिफ्लेक्शन मतलब higher Coriolis force. Coriolis force मैंने बताया क्या है, डिफ्लेक्शन है। कोरियोलिस फोर्स क्या है, विक्षेपण है। तो आप बोलेंगे अधिक अगर आपका वेग होगा तो आपका विक्षेपण भी अधिक होगा। मतलब कि अगर सोचो कोई स्पीड इस प्रकार से धीमी स्पीड है, यहां पर धीमी स्पीड का मतलब ऐसे तुम समझ लो हजार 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 एमबी है ऐसे, और यहां पर है नौ सौ अट्ठानबे एमबी, तो ये लो प्रेशर हो गया, ये हाई प्रेशर हो गया, और ये आपका क्या हो गया, पीजीएफ हो गया इस तरीके से, पीजीएफ प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स, जिसकी वजह से विंड मूव कर रही है, कहां, आइसोबार के परपेंडिकुलर सीधी की तरफ। भाई एकदम इसमें कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, सिंपल ऐसा समझो ना कि यहां पर हाई प्रेशर है, यहां लो प्रेशर है, इधर विंड मूव कर रही है, लेकिन यहां पर कितना हाई प्रेशर है, हजार एमबी, और यहां पर आपका लो प्रेशर कितना है, नौ सौ अंठानवे एमबी। इसका मतलब मुझे एक चीज बताओ, इनमें प्रेशर ग्रेडियंट कितना होगा, तो तुम कहोगे दो एमबी। क्या ये वास्तव में बहुत ज्यादा है? नहीं, ये वास्तव में बहुत ज्यादा नहीं है, है ना। तो एक आपका प्रेशर ग्रेडियंट इस तरीके से है, राइट, और एक सोचो प्रेशर ग्रेडियंट आपका, अगर ये एक प्रेशर ग्रेडियंट है अगर, और एक प्रेशर ग्रेडियंट ऐसा होता कि नौ सौ अट्ठानबे एमबी, ठीक है, और नीचे है एक सौ बारह एमबी, तो यहां प्रेशर ग्रेडियंट आपको ज्यादा दिख रहा है ना, यहां हाई प्रेशर आपका बहुत ज्यादा है और लो प्रेशर बहुत कम है, तो इनके बीच में क्या है, इनके बीच में जो प्रेशर ग्रेडियंट है, इनके बीच में जो प्रेशर ग्रेडियंट है वो क्या है, ज्यादा है। और प्रेशर ग्रेडियंट ज्यादा का मतलब क्या है बेटा, प्रेशर ग्रेडियंट का ज्यादा का मतलब है कि विंड की स्पीड क्या होगी, wind velocity will be more, wind की वेलोसिटी आपकी क्या होगी, ज्यादा होगी। अब आपको एक और चीज मैं बता रहा हूं यहीं पर, क्या, यही इसी के साथ साथ डिफ्लेक्शन के साथ, यहां पर आपका डिफ्लेक्शन अगर मैं मान लूं ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है, इसको मान ले रहा हूं, ये केस कब है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, ये केस भी कब है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है, ठीक है। तो इसमें मुझे बताइए विंड की स्पीड, इसमें विंड की स्पीड कहां ज्यादा होगी, इसको अलग से पेज में ले लेते हैं। यहां पर एक आपका है कंडीशन ऐसे हजार एमबी, ठीक है, और ये है आपका नौ सौ अट्ठानबे एमबी। ये है आपका PGF pressure gradient force, high pressure से लो प्रेशर चलती है विंड, हाई प्रेशर से लो प्रेशर विंड चलती है। और आपको मैंने बताया आइसोबार के हमेशा 90 डिग्री पे होती है, ये आइसोबार्स हैं आपके, समदाब रेखाएं हैं ये सीधी, इनके एकदम क्या होगा, परपेंडिकुलर लगेगी कि नहीं लगेगी, बिल्कुल लगेगी भाई, ठीक है। और इसी को हम क्या बोलते हैं, इसी को हम बोलते हैं पीजीएफ, इसी को क्या बोलते हैं, पीजीएफ बोलते हैं। लेकिन वास्तव में, वास्तव में होगा क्या, वास्तव में यहां पर डिफ्लेक्शन हो जाएगा ना, यहां पर डिफ्लेक्शन हो जाएगा विंड का। क्यों विंड का डिफ्लेक्शन हो जाएगा? क्योंकि इस पे कोरियोलिस बल काम कर रहा है। क्या काम कर रहा है? कोरियोलिस बल काम कर रहा है। जो प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स है वो सीधे ना जाके, विंड हमारी सीधे ना जाके क्या होंगी, अगर नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है, अगर कहां है हम, उत्तरी गोलार्ध में है, तो ये किस तरफ मूव करेगी, दाहिने हाथ। किस तरफ मूव करेगी, ये दाएं हाथ मूव करेगी, राइट हैंड मूव करेगी, है ना। अगर लेकिन यहां पे जो दूसरी कंडीशन है, जो मैं कंडीशन समझाने जा रहा था, यहां पे प्रेशर ग्रेडियंट हमारा कितना दिख रहा है आपको बताइए, यहां पे प्रेशर ग्रेडियंट है दो एमबी, इसका मतलब विंड वेलोसिटी बहुत कम होगी। एक आपकी कंडीशन हमने यहां पर ले ली और इस कंडीशन में हमने कहा कि यहां पर है आपका नौ सौ बानबे एमबी, ठीक है, और एक आपका आइसोबार जो है वो है एक हजार बारह एमबी, ठीक है। एक कंडीशन ये ले ली हमने, हजार बारह एमबी और नौ सौ बानबे एमबी। अब यहां पर भी प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स काम करेगा, वो भी 90 डिग्री पे, ठीक है। यहां पर भी पीजीएफ काम करेगा कि नहीं करेगा, वो भी 90 डिग्री पे काम करेगा, सीधे लगेगा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर, ये हम जानते ही हैं। विंड हमारी एयर मूव कैसा करना चाहेंगे, एयर की उत्पत्ति कैसी होगी, सीधे होगी। लेकिन आप जानते हैं क्योंकि हमारा अर्थ रोटेट कर रहा है इसलिए कोई भी चीज सीधा नहीं चल पाएगी। लेकिन यहां पर अगर प्रेशर ग्रेडियंट देखेंगे आप तो यहां प्रेशर ग्रेडियंट आपका 20 एमबी है। यहां प्रेशर ग्रेडियंट समझ लो कितना ज्यादा है, यहां 2 एमबी, यहां प्रेशर ग्रेडियंट 20 एमबी। इसका मतलब यहां पर कह सकता हूं ना मैं कि वेलोसिटी बहुत ज्यादा होगी। यही तो हमने देखा है कि अगर हमारा जो दाब प्रवणता बल है वो अधिक है तो वेलोसिटी भी तो हमारी क्या होगी, विंड की अधिक होगी, ये बात देखिए हमने। और अगर वेलोसिटी हमारी अधिक होगी तो हमने देखा कोरियोलिस फोर्स भी हमारा क्या होगा, ज्यादा होगा। और कोरियोलिस फोर्स वास्तव में कोई फोर्स है ही नहीं, ये डिफ्लेक्शन है। इसका मतलब डिफ्लेक्शन ज्यादा होगा, ये भी हम कह सकते हैं। इसका मतलब हमारा जो विक्षेपण है, ठीक है, विक्षेपण जो है वो ज्यादा होगा, ये बोल सकते हैं। कोरियोलिस फोर्स का मतलब क्या है, इसका मतलब, इसका मतलब हमारा विक्षेपण ज्यादा होगा। अगर वेग अधिक तो विक्षेपण अधिक। और अब आप यहां इस कंडीशन में देखेंगे तो इस कंडीशन में आपको कोरियोलिस फोर्स कुछ इस तरीके से दिखेगा, है ना, लगते हुए। और कोरियोलिस फोर्स की वजह से, कोरियोलिस फोर्स की वजह से, सॉरी, इस वजह से आप इस तरीके से आपको क्या दिखेंगी, विंड्स हमारी दिखेंगी मूव होते हुए। एक आपने विंड यहां देखी है ना, कोरियोलिस फोर्स उतना ज्यादा नहीं लग रहा है। एक आपने विंड यहां पर देखी, क्या ये बात समझ में आ रही है सबके? ठीक है, तो जितनी ज्यादा विंड होगी, स्पीड विंड की, जितना ज्यादा वेग होगा आपके पवन का, उतना अधिक विक्षेपण होगा। मतलब तेज अगर हवा है तो आपका डिफ्लेक्शन ज्यादा हो जाएगा, अगर धीमे हवा है तो डिफ्लेक्शन आपका कम होगा। सिंपल सी बात मैं बताना चाह रहा हूं, ठीक है। तो ये एक और हमारी विशेषता है जो मैंने यहां लिखी। क्या लिखी यहां पर? ये मैंने लिखी कि मैग्नीट्यूड जो है हमारा कोरियोलिस बल का जो परिमाण है वो किससे सीधे संबंधित है? स्पीड से। अगर स्पीड ज्यादा तो ज्यादा डिफ्लेक्शन, ज्यादा घूमेंगी हवाएं, और स्पीड कम तो आपकी क्या होगा? डिफ्लेक्शन आपका कम हो जाएगा। अब यहां पर आ गई विंड की स्पीड के बारे में बात। अब विंड की स्पीड के बारे में बात के साथ साथ हम लोग यहां पर एक चीज और समझ लें, वो ये समझना हमें है कि एक और फैक्टर आपको ये समझना है कि इक्वेटर पे, एट इक्वेटर, ठीक है, at equator the Coriolis force is minimum, in fact zero होता है, ठीक है। ये क्या है? हमारे विषुवत रेखा पे जो कोरियोलिस फोर्स लग रहा है वो जीरो है, ठीक है। और हमारे पोल्स पे जो है, पोल्स पे, पोल्स पे the Coriolis force is maximum, ठीक है। कोरियोलिस फोर्स जो होता है वो क्या होता है? मैक्सिमम होता है। अब इसको समझाना जो है, इसको समझने के लिए you know बहुत ज्यादा डेप्थ चाहिए, लेकिन वो आपके जीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से है नहीं, है ना, कि मैं साइन थीटा और ये सब आपको बताऊं। लेकिन इतना आपको ये आप कह लो, समझ लो, इसको एक तरीके से याद कर लो कि हमारा जो अर्थ है ना, अर्थ, अर्थ में इक्वेटर पे ये कोरियोलिस फोर्स मिनिमम होता है। कोरियोलिस फोर्स बेसिकली डिफ्लेक्शन होता है, कोरियोलिस फोर्स जो होता है डिफ्लेक्शन होता है, ठीक है। तो हमारा अर्थ जो घूमता है ना, हमारा अर्थ, तो हमारा अर्थ ऐसे घूम रहा है, ऐसे घूम रहा है हमारा वेस्ट टू ईस्ट, है ना। तो उसके वजह से ये कारण हो रहा है। क्या होता है बेसिकली इसमें, इसमें बेसिकली होता क्या है, अच्छा थोड़ा सा मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। ये है आपका क्या, ये है आपका इक्वेटर, ठीक है, और ये है आपका पोल्स, ये है आपका 90 डिग्री पोल्स, ठीक है। अब इसको समझाने की कोशिश करता हूं मैं थोड़ी सी। अगर आप यहां खड़े हैं, आप सोचिए इस प्रकार से खड़े हैं, इस तरीके से आप खड़े हैं, ठीक है, और एक आप यहां पर खड़े हुए हैं, एक आप यहां पे खड़े हुए हैं इस तरीके से। अब इसी को सेम तुम एयर भी ले सकते हो, यही तुम्हारी क्या हो सकती है, यही तुम्हारे आसपास एयर है, इसको एयर भी मान सकते हो, ये एयर है आपकी, है ना। अब एक चीज बताओ मुझे, ये मेरा हाथ देख रहे हो, ये मेरा ग्लोब मान लो, ये सेमी सर्कल है, ये जहां खत्म हो रहा है ये इक्वेटर है, जहां ये खत्म हो रहा है इक्वेटर है, है ना, ये ऐसे है, ये इक्वेटर है मान लो। मैं यहां खड़ा हुआ हूं, अब अर्थ मेरा घूम रहा है तो मैं उसके साथ साथ घूम रहा हूं, अर्थ मेरा घूम रहा है तो मैं उसके साथ साथ घूम रहा हूं। क्या मैं देख सकता हूं यहां पर? तो अर्थ अगर मैं देखूं तो जैसे जैसे अर्थ घूम रहा है वैसे वैसे मैं भी ऐसे ऐसे अर्थ के साथ घूम रहा हूं, बोर्ड के पीछे से आके ऐसे रोटेट कर रहा हूं। लेकिन क्या, क्या मैं इस प्रकार से रोटेट कर रहा हूं? क्या यहां पर एयर जो मेरी है वो क्या घूम रही है इस प्रकार से? नहीं, एयर तो मेरी साथ साथ ऐसे जा रही है, है ना, पीछे से बोर्ड के ऐसे निकल जा रही है सिंपल से ऐसे। एयर अपनी जगह पे, मतलब मेरा जो पेन है, ये पेन, ये पेन अगर ऐसे है तो ऐसे ही चल रहा है, ये सिंपल ऐसे घूम जा रहा है।
पेन का खुद रोटेशन नहीं हो रहा है, यूं यूं रोटेशन पेन नहीं घूम रहा है, ऐसे घूम नहीं रहा है पेन, पेन यहीं पे खड़ा हुआ है, ये अर्थ घूमा, अर्थ घूमा, अर्थ के साथ घूमते हुए चला गया। स्टेशनरी है यहां पर, स्टेशनरी है, ये अर्थ घूम रहा है, ऐसे घूम जा रहा है ये अर्थ के साथ। लेकिन सोचिए अगर आप यहां पर खड़े हैं, लेकिन आप ऐसे सोचिए अगर आप यहां पर खड़े हैं, ठीक है, आप ऐसे खड़े हैं अगर, if you are standing like this, तो यहां पर एयर जो है, एयर जैसे जैसे आपका अर्थ यूं घूम रहा है, जैसे जैसे यहां पर अर्थ है, अर्थ आकार घूम रहा है आपका, तो आप भी ऐसे घूम रहे हैं कि नहीं घूम रहे बताइए, ऐसे घूम रहे हैं कि नहीं, आप भी अर्थ के साथ रोटेट कर रहे हैं यहां पर, ठीक है। यहां पर अर्थ का रोटेशन नहीं हो रहा है, यहां पर आप अगर देखेंगे तो यहां पर कोई भी एयर जो है वो रोटेट नहीं कर रही है, लेकिन यहां आप देखेंगे मैक्सिमम रोटेशन हो रहा है, यहां पर मैक्सिमम एयर का रोटेशन हो रहा है, एयर, एयर घूम रही है। अर्थ का रोटेशन देखोगे तो यहां मिनिमम है, लेकिन एक यहां पर इसके ऊपर जो एयर है वो एयर तो यहां घूम रही है कंटिन्यूअसली 24 घंटे में, है ना, लेकिन यहां पर क्या है, ये, ये घूम ही नहीं रहा है। ये समझो, समझो ऐसे करके यहां समझ लो ये इक्वेटर है, ऐसे ही मान लो इक्वेटर है, ये यूं घूम रहा है ऐसे, है ना, इसमें ऐसे घुमाव नहीं हो रहा है ऐसे। लेकिन जैसे जैसे आप, जैसे जैसे आप इस तरफ जाएंगे पोल्स की तरफ, एयर आपकी क्या होने लगेगी, एयर आपकी ऐसे घूमने लगेगी, राइट। इसीलिए क्या होता है कि ये पोल्स पे क्या है, मैक्सिमम है, और यहां पर ये मिनिमम है। इतना जीएस के लिए बहुत जरूर, इतना आपके जीएस के लिए जो है बस इतना बहुत है, इससे ज्यादा आपको जरूरत नहीं है, ठीक है। एक चीज और याद रखिएगा आप, एक चीज और याद रखिएगा, फिफ्थ पॉइंट, कि कोरियोलिस फोर्स है ना, कोरियोलिस फोर्स का डायरेक्ट संबंध होता है किससे, मास ऑफ द एयर से, मास ऑफ द एयर से, ठीक है। अगर आपका वायु राशि अधिक है, है ना, यहां पर लिख सकते हो वायु के द्रव्यमान से, वायु के द्रव्यमान से, मतलब कि अगर आपकी एयर ज्यादा है, एयर घनी है, ज्यादा है और वो चल रही है, तो डिफ्लेक्शन ज्यादा होगा। एयर अगर आपकी विरल है, है ना, डेंसिटी नहीं है एयर में, स्पार्सली आपकी है, स्पार्स एयर है, तो डिफ्लेक्शन भी आपका कोरियोलिस फोर्स में नहीं होगा, ठीक है। तो ये चीजें जो है आपको थोड़ी सी समझनी है, ये चीजें आपको थोड़ी सी समझनी है। अब हम लोग जो बात करेंगे वो बात करेंगे प्रेशर बेल्ट के बारे में। तो अब कोरियोलिस फोर्स हम लोग ने समझ लिया है, अब हमको समझना है कि प्रेशर बेल्ट्स हमारी कैसी हैं। तो आइए प्रेशर बेल्ट के बारे में हम लोग यहां पर थोड़ा सा समझते हैं, ठीक है। तो प्रेशर बेल्ट हम लोग पहले इस डायग्राम को समझेंगे, फिर इस डायग्राम पे आएंगे, ठीक है। तो आप यहां पर देखिए, ये हम लोग यहां पर देख सकते हैं कि ये बना हुआ है हमारा क्या, 5 डिग्री नॉर्थ से लेके 5 डिग्री साउथ। अब ये वो रीजन है, अगर आप ध्यान से समझेंगे, ये वो रीजन है जो कि बहुत ज्यादा गर्म होता है नॉर्मली, है ना, क्योंकि यहां पर परपेंडिकुलर रेस पड़ती है, मैंने अभी आपको बताया था, इससे पहले लो प्रेशर के बारे में समझाया था इक्वेटर पे। तो यहां पर ऑब्वियस सी बात है कि यहां पर एयर कैसी होगी बताओ, एयर ऊपर की तरफ जाएगी यहां पर, ऑब्वियस सी बात है यहां पर जो है एयर ऊपर की तरफ जाएगी कि नहीं जाएगी, यहां पर एयर ऊपर की तरफ जाएंगी। अभी हम लोग देखेंगे कि यहां से एयर आती है और ये एयर जो है फाइव डिग्री नॉर्थ से इस तरीके से ऊपर की तरफ चली जाती है, ठीक है, इस तरीके से ऊपर की तरफ चली जाती है, राइट। ये जो हमारा है प्रेशर बेल्ट जहां ऊपर एयर जा रही है, ऑब्वियस सी बात है ये कैसा है, ये लो प्रेशर है। ये कैसा प्रेशर है, लो प्रेशर। लेकिन यहां पर एक क्वेश्चन आपके दिमाग में आना चाहिए कि सर ये जो निम्न दाब पेटी है, है ना, ये जो लो प्रेशर बेल्ट है, ये लो प्रेशर बेल्ट कैसे बनी? तो आप यहां पर क्लियरली क्या बोलेंगे, आप कहेंगे कि ये थर्मली इंड्यूस्ड है। ये क्या है, थर्मली इंड्यूस्ड है। ये टेम्परेचर की वजह से ही तो बना है। ये कह सकते हो कि नहीं कि तापजनित है, इसको कह सकते हो कि नहीं कह सकते हो? बिल्कुल कह सकते हैं ये तापजनित है, है ना। ये ताप के कारण, तापमान ज्यादा था, तापमान ज्यादा था, एयर गर्म हुई, एयर गर्म होकर ऊपर उठ गई, है ना। यही तो हमने समझा था, तापमान ज्यादा था, एयर गर्म हुई, एयर गर्म होकर ऊपर उठ गई, और उठती हुई एयर, असेंडिंग एयर, है ना, हमारी आरोही हवाएं जो होती है, आरोही वायु जो होती है, वो क्या क्रिएट करती है, वो लो प्रेशर क्रिएट करती है। तो हमारा जो है इक्विटोरियल लो प्रेशर के बारे में अगर आपको बात करनी होगी, ये क्या कहलाएगा, फाइव डिग्री, फाइव डिग्री याद रखिएगा, फाइव डिग्री साउथ से लेके फाइव डिग्री नॉर्थ जो है ये कहलाएगा इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट। ये हमारी पहली प्रेशर बेल्ट है जो कि कहलाएगी क्या, विषुवत रेखीय निम्न दाब पेटी। और ये निम्न दाब पेटी बनी किसकी वजह से, निम्न दाब पेटी बनी हुई है टेम्परेचर की वजह से। तो इसके बारे में कुछ चीजें हैं, आओ यहां पर लिख लेते हैं इसके बारे में कुछ चीजें, यहां पर हम लोग लिख लेते हैं। तो सबसे पहले हमारी जो पहली प्रेशर बेल्ट है वो क्या है, equatorial low pressure belt, equatorial low pressure belt, ठीक है। यहां पर याद रखिएगा कि ये है इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट। अब इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट में हमें क्या-क्या समझना है, पहली चीज तो समझनी है, इसको हिंदी में लिख लो, विषुवत रेखीय निम्न दाब पेटी, विषुवत रेखीय निम्न दाब पेटी। सबसे पहले तो इसका एक्सटेंशन, तो ये फाइव डिग्री नॉर्थ से लेके फाइव डिग्री साउथ तक आपका रहती है, ठीक है। ये फाइव डिग्री नॉर्थ से लेके फाइव डिग्री साउथ तक आपका इस प्रकार से रहती है, ठीक है। दूसरी चीज आपको यहां पर ये समझनी है कि जो हमारा इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट है ये थर्मली इंड्यूस्ड है, हमने देखा, ठीक है। ये कैसा है, ये थर्मली इंड्यूस्ड है, मतलब कि ये तापजनित है, थर्मली इंड्यूस्ड, ठीक है, ताप प्रेरित कह सकते हो तुम। ये क्या है, ताप प्रेरित है, तापमान की वजह से बना है। आप जानते हैं यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर गर्मी की वजह से एयर क्या हो रही है, आरोहण हो रहा है। यहां पर क्या है, असेंडिंग एयर है बिकॉज दे आर वार्म, ठीक है, ascending air as they are warm, as they are warm. तो यहां पर हम लोग लिख सकते हैं कि यहां पर आरोही वायु है। कैसी वायु है, तो आप कह सकते हैं आरोही वायु है। क्यों है, क्योंकि यह, यह क्या है, यह गर्म है, यह क्या है, गर्म है। तो ये चीज हम बोल सकते हैं यहां पर ये गर्म है इसलिए ये ऊपर की तरफ उठ रही है, राइट।
इसके साथ साथ यहां पर आपको एक चीज और समझनी होगी कि ये जो वो बेल्ट है, ये वो बेल्ट है जहां पर आपका ट्रेड विंड्स आ रही हैं उपोष्ण कटिबंध से, ठीक है। अगर आप देखेंगे, हम लोग यहां पर देखेंगे तो यहां पर हमें पता चलेगा ये जो 30 डिग्री है ना, 30 डिग्री यहां से विंड्स आती हैं और यहां पर आके टकराती हैं। तो हम लोग देखेंगे कि ये विंड जो है इधर से इस तरीके से आती है सरफेस में, सरफेस में इस तरीके से आती है। डायरेक्शन इसका ऐसे ही रहेगा, डायरेक्शन चेंज ना करना, इसके बारे में हम डायरेक्शन में भी बात करेंगे। तो ये विंड्स आती हैं, ये इस तरीके से आके यहां टकराती हैं। सिमिलरली ये भी यहां से इधर से आती हैं सदर्न हेमिस्फीयर से, और ये विंड आके यहां पर मिल जाती है, ठीक है, ये विंड आके यहां पर मिल जाती है। तो बेसिकली अगर आप देखेंगे यहां पर तो ये 30 डिग्री से जो विंड्स आ रही है ये 5 डिग्री पे आके ऊपर खड़ी हो जाती है। अब आपको एक चीज मैं बताऊं, यहां पर, यहां पर एक चीज बताऊं कि अगर आप यहां खड़े हैं, ठीक है, तो आपको विंड ही महसूस नहीं होगी। एक बहुत बड़ी बात, यहां अगर आप खड़े हुए हैं जीरो डिग्री पे तो तुम्हें विंड महसूस हो रही है क्या? विंड महसूस ही नहीं हो रही। क्यों नहीं हो रही है? क्योंकि विंड्स जो है ये फाइव डिग्री पर पहुंचते पहुंचते इतनी गर्म हो जाती हैं कि ये यहीं से ऊपर उठ जाती हैं, ये यहीं से ऊपर उठ जाती है। मतलब कि ये विंड्स आ रही हैं आपकी और इस प्रकार से फाइव डिग्री से ऊपर उठ जा रही है, विंड्स आ रही हैं और इस तरीके से फाइव डिग्री से उठ जा रही है, है ना। मतलब यहां पे देख सकते हो ये विंड्स ऐसे चली और ये इस प्रकार से ऊपर उठ गई, ये इस प्रकार से ऊपर उठ गई। तो ये जो क्षेत्र है जहां पर आपके विंड्स, अगर यहां पर तुम खड़े हो, अगर आप यहां पर खड़े हैं तो क्या आपको विंड महसूस होगी? आपको विंड महसूस ही नहीं हो रही है। तो ये जो क्षेत्र है ये क्या है? काम बेल्ट है, है ना। ये क्या है? ये काम बेल्ट है, यहां पर विंड्स आपकी नहीं है। तो याद रखिएगा आप ये यहां पर कि ये क्या है, दिस, ये फाइव डिग्री से फाइव डिग्री जो होता है, फाइव डिग्री नॉर्थ से लेके फाइव डिग्री साउथ तक जो क्षेत्र है ये क्या है? काम विंड बेल्ट है। ये क्या है? काम विंड बेल्ट है, ठीक है। शांत पवन पेटी है ये, शांत पवन पेटी। और ये शांत पवन पेटी क्यों है? ये शांत पवन पेटी क्यों है? तो याद रखिएगा ये शांत पवन पेटी जो है इसलिए है, यहां पर लिख लो, क्योंकि winds, winds coming from, winds coming from sub tropical, winds coming from sub tropical regions, regions warm up and rises, rises before reaching 5 degree latitude। ठीक है, हिंदी में बता दे रहा हूं मैं यहां पर, हिंदी में क्या लिखना है आपको, हिंदी में लिख लीजिए, ये शांत पवन पेटी इसलिए है, ये शांत पवन पेटी इसलिए है क्योंकि, क्योंकि उपोष्ण कटिबंध से, उपोष्ण कटिबंध से आने वाली पवनें, उपोष्ण कटिबंध से आने वाली पवनें पांच डिग्री अक्षांश पर पहुंचते पहुंचते, पांच डिग्री अक्षांश तक पहुंचते पहुंचते गर्म होकर ऊपर उठ जाती है, गर्म होकर ऊपर उठ जाती है, गर्म होकर ऊपर उठ जाती है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आप कह सकते हैं ये क्या होती है, राइज कर जाती है। ये जो है आपका, ये क्या होता है, राइज कर जाती है। यहां फाइव डिग्री साउथ है, यहां पर आपका क्या है, फाइव डिग्री नॉर्थ है। तो ये क्या हो रही है, विंड्स यहां पर आपका राइज कर जा रही है। तो यहां पर विंड्स है ही नहीं, या विंड्स हैं भी तो बहुत वीक विंड्स हैं, ठीक है। तो यहां पर ये काम विंड बेल्ट है जो, ठीक है, ये याद रखिएगा क्या है, वीक, वीक और नो विंड्स वाला एरिया है, ठीक है। ये जो है आपका, ये कमजोर है ना पवन वाला क्षेत्र है, कमजोर पवन, या तो पवन है ही नहीं या कमजोर पवन क्षेत्र। और इसी को जो काम विंड बेल्ट है, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं डोलड्रम। इसको हम क्या बोलते हैं, डोलड्रम बोलते हैं। आप लोग बहुत बहुत बार आपने सुना होगा ये डोलड्रम पेटी है, डोलड्रम पेटी है। तो डोलड्रम पेटी कौन सी है? डोलड्रम पेटी वो है जहां पर हवा गर्म होकर ऊपर उठ जा रही है, यहां पर शांति है। अगर यहां पर तुम खड़े हो, यहां पर खड़े हो तो तुम्हें यहां पर हवा महसूस नहीं होगी, ठीक है। तो एक चीज तो ये हो गई आपकी डोलड्रम वाला कॉन्सेप्ट मैंने बताया। दूसरी चीज, ये जो विंड्स आ रही हैं, ये जो विंड्स आ रही हैं, ठीक है, ये जो विंड्स आ रही हैं, इन विंड्स को हम बोलते हैं ट्रेड विंड्स। इन विंड्स को हम क्या बोलते हैं, ये जो दोनों तरफ से विंड्स आ रही हैं इनको ट्रेड विंड्स बोलते हैं, या हिंदी में व्यापारिक पवन बोलते हैं, ठीक है। ये व्यापारिक पवन है या ट्रेड विंड्स है, है ना। और ये आके यहां कन्वर्ज कर रही हैं, देखो तुम, ये आके क्या हो रही है, इक्वेटर पे कन्वर्ज कर रही है। मैंने बताया था लो प्रेशर पे हमेशा कन्वर्जेंस होता है एयर का, यहां पर कन्वर्जेंस हो रहा है एयर का, और कन्वर्जेंस के बाद क्या हो गया, एयर बताओ जब आके टकराएंगी तो क्या होगा, उसके पास कोई चारा ही नहीं ऊपर उठने के अलावा। एयर जब आके टकराएंगी तो उसके ऊपर चारा क्या है, वो ऊपर ही उठेगी, राइट। तो यहां पर ये जो एयर आके कन्वर्ज करती है और ऊपर उठ जाती है, ठीक है। तो इस जोन को, इस जोन को जहां पर ये एयर आके टकराती है, इस जोन को हम लोग बोलते हैं क्या, इसे बोलते हैं आईटीसीजेड, ठीक है। याद रखिएगा यहीं पर आपका एक कॉन्सेप्ट आपको और रखना है याद, कि फाइव डिग्री नॉर्थ से फाइव डिग्री साउथ तक, फाइव डिग्री नॉर्थ से फाइव डिग्री साउथ तक, ठीक है। बेसिकली, बेसिकली मेजॉरिटी यही है जो डोलड्रम वाला क्षेत्र है, इसी को हम बोलते हैं क्या, इसी को हम बोलते हैं इंटरट्रॉपिकल, इंटरट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन, ठीक है। इसी को हम बोलते हैं इंटरट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन बोलते हैं, इंटरट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन, ठीक है। ये इंटरट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन या इसको बोलते हैं आईटीसीजेड। क्या बोलते हैं इसको, आईटीसीजेड, अंतराह उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र, हिंदी में लिख लेना, अंतराह उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र, आईटीसीजेड बोल लो, आसान है। आईटी का मतलब क्या हुआ, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ यहां पर है आपका थर्टी डिग्री नॉर्थ, यहां पे है फाइव डिग्री नॉर्थ, ठीक है, यहां पे है आपका फाइव डिग्री साउथ और यहां पर है आपका थर्टी डिग्री साउथ, ठीक है। अब ये जो क्षेत्र है ना थर्टी डिग्री से लेके थर्टी डिग्री तक, ये बेसिकली ट्रॉपिकल जोन है। ये क्या है? उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है, ठीक है। और इंटर मतलब होता है कि उसी के अंदर चलना, है ना। इंटर मतलब क्या होता है? अंदर चलना, जैसे इंटर स्कूल कंपटीशन है ना। तो यहां पर कहने का मतलब है ये विंड्स इस तरीके से चलती हैं, ये विंड्स इस तरीके से चलती हैं, और इधर से विंड्स इस तरीके से चलती हैं, इधर से ये विंड्स इस तरीके से चलती हैं, और आके जिस क्षेत्र में कन्वर्ज हो रही हैं, जहां पर आके अभिसरण हो रहा है इनका, उसी को हम क्या बोल रहे हैं? कन्वर्जेंस जोन बोल रहे हैं, है ना। और आईटीसी का बहुत बड़ा रोल होता है हमारे मॉनसून में, वो हम लोग देखेंगे कि क्या होता है जब हम लोग एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन पढ़ेंगे, तो इसको और डिटेल में मैं बताऊंगा आपको आईटीसीजेड के बारे में, ठीक है, वो हम लोग डिटेल में करेंगे। तो आईटीसीजेड कौन सा जोन है? जहां पर ट्रेड विंड्स आके मिल रही हैं, बेसिकली इतना याद रखो। अब ये शिफ्ट होती हैं, ऊपर नीचे होती हैं, इसकी पूरी कहानी है, डोल्ड्रम की पूरी कहानी है, ये हम लोग एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन में पढ़ेंगे, विंड्स, जिसमें विंड्स पढ़ेंगे। प्रेशर में अगर हम लोग यहां बात करें तो याद रखिएगा आईटीसीजेड का मतलब क्या है? आईटीसीजेड का मतलब है डिप्रेशन। आईटीसीजेड को क्या होता है? इसको हम डिप्रेशन भी बोलते हैं, इसको हम ट्रोफ भी बोलते हैं, मतलब इसको हिंदी में हम जो है, हिंदी में क्या बोलते हैं? इसको गर्त भी बोलते हैं, गर्त। जहां पर आईटीसीजेड है, गर्त मतलब समझ लो ना, जहां पर इसका मतलब आईटीसीजेड है वहां पर प्रेशर कैसा होगा? वहां पर प्रेशर हमेशा लो होगा। ये चीज तो क्या होगी, एकदम क्लियर हो गई। क्या होगा यहां पर? निम्न दाब होगा, याद रखिएगा। तो आईटीसीजेड का संबंध किससे है? निम्न दाब से है। और आईटीसीजेड का संबंध हम लोग बाद में देखेंगे कि मानसून से भी है यार, है ना। मानसून बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, हम लोग देखेंगे क्या होते हैं इक्वेटोरियल वेस्टर्लीज एंड ऑल। तो यहां पर हमने ये देखा, यहां पर हमने ये देखा कि ये जो हमारी बेल्ट है, ये जो हमारी बेल्ट है, ये कहलाती है विषुवत रेखीय निम्न दाब पेटी, ठीक है, पांच डिग्री से लेके पांच डिग्री साउथ, है ना। अब ये शिफ्ट होती है, क्या होता है वो आगे की कहानी में हम लोग आगे के लेक्चर में समझेंगे। अब यहां पर देखिए, अब आप एक चीज समझिए, अब हम लोग आते हैं यहां पर पोल्स के बारे में बात करते हैं, पोल्स के बारे में। तो पोल्स पे आप जानते हैं, पोल्स पे हवाएं बहुत ठंडी होती है, और हवा ठंडी होगी तो हवा क्या होगी, नीचे की तरफ आएगी। हवा ठंडी होगी तो नीचे की तरफ आएगी, राइट। पोल्स में हवा ठंडी है, नीचे की तरफ आ रही है, और नीचे की तरफ जब ये हवा आ रही है तो मैंने बोला हवा किसी कारणवश नीचे आएगी तो वहां प्रेशर कैसा होगा, तो आप बोलेंगे हाई प्रेशर। भाई हवा ऊपर जा रही है तो लो प्रेशर, यही कॉन्सेप्ट बताया मैंने आपको अभी। और हवा अगर नीचे आ रही है तो हाई प्रेशर, ठीक है। तो हाई प्रेशर तो है, लेकिन यहां पर भी ये जो हाई प्रेशर है ये कैसा हाई प्रेशर है, ये थर्मली इंड्यूस्ड है कि नहीं है बताओ। ये कह सकता हूं ना तापमान की वजह से है। अगर ये हवा आपकी ठंडी है तभी तो नीचे आ रही है, ये किस कारण नीचे आ रही है, ये इस कारण नीचे आ रही है क्योंकि आपकी बहुत ठंडी है, तो ये तापजनित है कि नहीं है, ये आपका जो है तापजनित है। अब एक चीज और समझो यहां पर, अब एक चीज और समझो यहां पर पोलर रीजन्स में जो ये एयर नीचे आ रही है पोल्स पे, धरती पे आ रही है, ऐसा तो है नहीं ड्रिलिंग मशीन है कि धरती के नीचे चली जाएंगी खोद के, ऑब्वियसली बात नहीं जा पाएंगी, एयर है तो ये क्या होंगी, फैल जाएंगी। मैंने बताया हाई प्रेशर में हमेशा क्या होता है, डाइवर्जेंस होता है, नीचे गिरेंगी फैल जाएंगी। तो ऑब्वियसली बात है यहां फैलने के लिए पोल्स में क्या है, पोल से फैल के ये अलग अलग क्षेत्रों में जाएंगी, किस तरफ, 60 डिग्री की तरफ। तो ये किस तरफ चली जाएंगी, ये इस तरफ चली जाएंगी, ये पोल से इस तरफ की तरफ मूव कर जाएंगी। क्लियर है यहां तक बात आपके, ठीक है। तो यहां पर जो हम देख रहे हैं ये भी क्या है, ताप जनित है। तो आइए इसके बारे में भी लिख लेते हैं, इसके बारे में भी समझ लेते हैं हम लोग, ठीक है। जो हमारा कौन सा है क्षेत्र, अब यह है हमारा ध्रुवीय क्षेत्र, ठीक है। तो इसमें हम लोग यहां पर लिख लेते हैं क्या, यहां पर लिख सकते हैं पोलर हाई प्रेशर रीजन, यहां पर पोलर हाई प्रेशर रीजन, ठीक है। अब देखो यहां पर बेल्ट नहीं लिखा है, यहां पर मैंने क्या लिखा है, यहां पर मैंने रीजन लिखा है, रीजन्स है ना, रीजन क्षेत्र, उत्तरी ध्रुव में, दक्षिणी ध्रुव में। भाई देखो बेल्ट जो है ना, बेल्ट यहां बांध सकते हो, गले में पट्टा बांध सकते हो, ठीक है। सर पे तुम टोपी पहन सकते हो केवल, तो सर पे तुम्हारे क्या होगा, क्षेत्र होगा, ठीक है। कभी भी यहां पर बेल्ट नहीं पहन सकते, इसलिए हम लोग रीजन बोलते हैं। पहली चीज बेसिक चीजें कुछ आपको मालूम होनी चाहिए। ये आप जानते हैं कहां पर है, 90 डिग्री नॉर्थ और साउथ पोल में है, 90 डिग्री नॉर्थ और साउथ पोल में है, है ना। अब ये जो आप देख रहे हैं, ये जो आप देख रहे हैं यहां पर प्रेशर, ये प्रेशर क्यों है, तो आप ये कह सकते हैं दिस इज थर्मली इंड्यूस्ड, है ना। Cold air, cold air becomes heavier, या cold air actually is heavier, becomes heavier and subsides, and subsides, subsides मतलब होता है नीचे आना, सबसाइड्स मतलब होता है नीचे आना, ठीक है। तो आप कह सकते हैं ठंडी एयर, ठंडी वायु, ठीक है, ठंडी वायु भारी होकर, ठंडी वायु भारी होकर क्या होती है, भारी होकर अवतलित होती है। अवतलित, अवतलित मतलब होता है नीचे गिरना, अवतलित होती है, ठीक है। तो भारी होगी क्या होती है, अवतलित होती है। ये बेसिक चीज है कि यहां पर क्या होगा, नीचे की तरफ गिरेगी, और नीचे की तरफ गिरेगी इसीलिए क्या होगा, यहां पर कह सकते हो उच्च दाब का विकास होगा। किसका, उच्च दाब का विकास, ठीक है। तो यहां पर आप लिख सकते हैं, यहां पर आप लिख सकते हैं कि हाई प्रेशर डेवलप हो जाएगा, high pressure will be developed, high pressure will be developed, ये चीज आप यहां पर लिख सकते हैं, ठीक है। दूसरी चीज, यहां से जो आपकी विंड्स जनरेट होती है, यहां से जो विंड डाइवर्जेंस होता है, यहां हो रहा ऑब्वियसली बात है, क्या हो रहा है, डाइवर्जेंस हो रहा है, डाइवर्जेंस ऑफ एयर, है ना, यहां पर डाइवर्जेंस ऑफ एयर हो रहा है, ऑब्वियसली बात है। यहां पर कह सकते हो वायु का अपसरण हो रहा है, हो रहा है कि नहीं, तो वायु का अपसरण हो रहा है, डाइवर्जेंस हो रहा है, क्लियर है बात। तो वायु का जो अपसरण हो रहा है या डाइवर्जेंस जो हो रहा है, उसकी वजह से जो विंड चल रही है, इसको हम बोलते हैं क्या, पोलर विंड, और इसको बोलते हैं पोलर ईस्टर्लीज। अब ये easterly, <coughs> I am really sorry, कट करो। पर अब यहां पर हम लोग देखेंगे कि डाइवर्जेंस ऑफ एयर जो है, डाइवर्जेंस ऑफ एयर में आपको एक चीज समझनी है। क्या समझना है? डाइवर्जेंस ऑफ एयर में आपको समझना है कि यहां पर विंड जो चलेगी उसका नाम है पोलर ईस्टर्लीज। अब ये ईस्टर्लीज क्यों है, वेस्टर्लीज क्यों है, ये हम लोग विंड में समझेंगे जब हम लोग कोरियोलिस फोर्स के इफेक्ट को समझेंगे। तो इनको बोलते हैं पोलर ईस्टर्ली विंड्स, ठीक है, इनको बोलते हैं ध्रुवीय, ध्रुवीय पूर्वी पवन, ठीक है, ध्रुवीय पूर्वी पवन बोलते हैं, ठीक है। और ये किस तरफ जाती है? ये जाती है 60 डिग्री में। ये कहां जाती है? 60 डिग्री में। इसके साथ ये लिख लेना कि ये जो पूर्वी पवने हैं, पूर्वी पवने, इसके बारे में लिख लेना, ये यह है ना वाताग्र, वाताग्र निर्माण के लिए, वाताग्र निर्माण के लिए उत्तरदायी है, ठीक है। तो English में इसको लिख लो, क्या यहां पर English में लिख लीजिए कि it is, it is responsible, it is responsible for the formation of, formation of fronts. क्या होता है फ्रंट्स, इसके बारे में अभी बाद में बात करेंगे, ठीक है। ये फ्रंट्स के लिए होती है, अभी आ रहे हैं फ्रंट्स पे हम। ये फ्रंट्स के लिए, वाताग्र के लिए आपका जिम्मेदार होती है। क्या होता है अभी मैं लिखवा रहा हूं, उसको समझ, बस इतना लिख लीजिए फिलहाल, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, ये हमारा ध्रुवीय, ये हमारे क्या हो गया, ध्रुवीय हमारे कह सकते हैं आप प्रेशर बेल्ट है, दाब पेटी है, ये ध्रुवीय हमारी दाब पेटी है, ठीक है। अब यहां पर क्या हो रहा है देखो, अब यहां समझो, बहुत ध्यान से समझिए आप। अच्छा, यहां से जो है विंड्स आपकी इसी तरीके से चल रही है, ठीक है, ईस्टर्न डायरेक्शन में विंड्स आपकी इस तरीके से चल रही है। इधर देखेंगे तो विंड्स इस तरीके से चल रही है, ये जिनको हमने पोलर ईस्टर्ली बोला, ये हमारी पोलर ईस्टर्ली विंड्स हैं। विंड्स के बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे। अब यहां पर एक कंडीशन आपकी आ जाती है, यहां पर आपको कुछ समझना पड़ेगा, बड़ा ही इंपॉर्टेंट। जब विंड्स यहां से ऊपर जाती है, यहां देख रहे हो एयर है, ये not actually wind, sorry, ये एयर है। एयर जब आपकी ऊपर जा रही है तो एयर ऊपर जाके क्या कर रही है, एयर ऊपर जाके, आपको मैंने बताया था ना थर्टी यूनिट वाला कॉन्सेप्ट, ये मैंने आपको बताया था यहां पर, इस वाले कॉन्सेप्ट पे देखो हम लोग आ जाते हैं यहां वाले कॉन्सेप्ट पे, ठीक है। ये देखिए इस कॉन्सेप्ट पे आप जल्दी से आ जाइए। देखिए हम लोग जो पहला हम लोग ने कॉन्सेप्ट यहां देखा था प्रेशर वाला, ठीक है, उस कॉन्सेप्ट पे आ जाते हैं हम लोग, ये वाला, ठीक है, ये वाले कॉन्सेप्ट पे आ जाओ। अब देखो इस कॉन्सेप्ट, इस कॉन्सेप्ट पे अगर आप आ गए तो आप देखिए कि यहां हम देख रहे हैं कि ये एयर ऊपर की तरफ गई और इस एयर ने क्या करा, यहां पर धक्का लगा लगा के यहां पर एयर को ज्यादा इकट्ठा कर लिया। तो यहां हमें क्या दिख रहा है, यहां हमें दिख रहा है हाई प्रेशर हो गया है, किसके रेस्पेक्ट में, इसके रेस्पेक्ट में, क्योंकि यहां से एयर नीचे चली गई, ठंडी थी, यहां से नीचे, नीचे एयर चली गई और नीचे एयर चली गई तो यहां प्रेशर कैसा हो गया, यहां प्रेशर हो गया लो आपका, यहां प्रेशर हो गया कैसा, लो प्रेशर हो गया। तो ऊपर आप देख रहे हैं यहां हाई प्रेशर है इक्वेटर के ऊपर और यहां पर आपका लो प्रेशर है। अब आइडली तो जो है मूवमेंट, आइडली आपका मूवमेंट कैसा होना चाहिए, आइडली आप जानते हैं कि मूवमेंट जो है आइडली आपका वो कुछ इसी तरीके से होना चाहिए, लेकिन हम लोग यहां पर देखते हैं, ठीक है, आइडली आपका मूवमेंट जो है उस तरीके से होना चाहिए। अब यहां पर चीजों को थोड़ा समझो, अब यहां थोड़ा सा चीजों को समझना पड़ेगा, ठीक है।
कि हम लोग अभी तक जो बात कर रहे हैं, विंड बना रहे हैं, ये सरफेस पे बना रहे हैं, है ना, ये हम लोग सरफेस पे विंड्स बना रहे हैं। आपने देखा पोलर पोल से चलने वाली इस तरफ जो मैंने बनाया, ये भी क्या है, ये भी हमने विंड्स पे बनाया है, ठीक है। लेकिन अब हम लोग को कहानी कुछ और भी समझनी है। यहां पर जब ये एयर ऊपर गई, यहां पर एयर ऊपर गई, तो यहां पर क्या बना, यहां पर एयर ऊपर गई तो ऊपर जाके आपका हाई प्रेशर बन गया। क्यों हाई प्रेशर बना? क्योंकि बेसिकली ऐसा माना जाता है कि ऊपर एक ऐसी परत है जिसके ऊपर आपको धक्का नहीं लग रहा है, वहां पर कंप्रेशन हो रहा है, ऐसा मानते हैं, ठीक है। ऐसा कई लोग बोलते हैं ट्रोपोपॉज जैसा भी बात बोलते हैं, वास्तव में ऐसा है नहीं, लेकिन ऐसा बोला जाता है कि ट्रोपोपॉज भी एक ढक्कन है, तो कई थ्योरी उससे भी आ, आप कह सकते हैं संबंधित है। वैसे ही समझ लो अभी फिलहाल, तो बाद में हम लोग इसको जो है चेंज करके करेक्ट थ्योरी को समझ लेंगे, लेकिन अभी भी फिलहाल समझिए ऊपर जब जाता है तो यहां पर क्या हो जाता है, हाई प्रेशर हो जाता है। यहां पे क्या हो रहा है, हाई प्रेशर हो रहा है, और यहां पर आपका क्या है, लो प्रेशर है, यहां पर आपका लो प्रेशर है। तो एयर को आइडियली हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ मूव करना चाहिए। एयर जो है हमारी वो आइडियली ऐसे ही मूव करनी चाहिए, ठीक है, एयर को ऐसे मूव करना चाहिए और एक आपका ऐसे सर्कल बन जाना चाहिए। यहां पर क्योंकि हाई प्रेशर है, है ना, और यहां पर क्या है, यहां पर हमारा लो प्रेशर है, तो आइडियली तो सर्कल हमारा ऐसा बन जाना चाहिए, एक ऐसा सेल बन जाना चाहिए था, एक कोशिका जिसमें एयर ऐसे मूव कर रही है। लेकिन क्या वास्तव में ऐसा है? नहीं है, इसको ना बनाना, ऐसा है नहीं, है नहीं, इसको ना बनाना, ये ऐसा है नहीं। होता क्या है, देखो होता क्या है, 30 डिग्री पे ये जो है, ये 30 डिग्री पे एयर आके 20 से लेके 30 डिग्री पे ये एयर आपका क्या करती है, सबसाइड कर जाती है, नीचे की तरफ आ जाती है, अवतलन हो जाता है यहां पर। आप बोलेंगे ऐसा क्यों हो रहा है? बेटा ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि इसमें काम कर रहा है क्या, इसमें काम करता है हमारा Coriolis force, rotation of the earth जो पढ़ाया था वो आप समझना है। अब मैं आपको बता रहा हूं, यहां पर इसको छोड़ दो, इस विंड को छोड़ दो, हम लोग ऊपर की विंड के बारे में बात करते हैं, ठीक है। ऊपर की विंड, ऊपर की विंड में वास्तव हो क्या रहा है, वास्तव में हो क्या रहा है, कोरियोलिस फोर्स कैसे वास्तव में प्रभावित कर रहा है ऊपर की विंड में। इसको आप ऐसे समझ सकते हैं, इसको आप ऐसे समझिए, ठीक है, यहां पर हम देख सकते हैं इसको, आप इस तरीके से समझिए, है ना, यहां पर इस तरीके से समझिए, यहां पर हम लोग इसको जो है विल मेक अ डायग्राम, ठीक है, यहां पर आप लोग जो है एक डायग्राम बना लीजिए। तो यहां मान लिया हमने इक्वेटर है, दिस इज इक्वेटर, ये हमारा क्या है, इक्वेटर है, ठीक है। और ये जो हमारा है this is what, this is poles, ये क्या है हमारे, ये हमारे 90 डिग्री पोल्स है। ये क्या है, 90 डिग्री पोल्स हैं या 90 डिग्री ध्रुव इसको आप बोल सकते हैं, 90 डिग्री ध्रुव है या आपके 90 डिग्री पोल्स हैं, ठीक है। अब इसमें होता क्या है, देखो हमें नीचे वाली एयर से मतलब नहीं है, हमें नीचे वाली एयर से मतलब नहीं है, हमें ऊपर वाली एयर से मतलब है। अब ऊपर हमारा जो है, यहां पर मान लो this is what, this is, यहां मान लो दिस इज 30 डिग्री, ये मान लो दिस इज 60 डिग्री, ठीक है। और ये हमारे अक्षांश हैं ऐसे 30 डिग्री के लैटिट्यूड है और ये 60 डिग्री के लैटिट्यूड है, है ना। इसको मैं लाइन ही बना देता हूं इनफैक्ट ऐसे।
ठीक है। अब हम लोग ऊपर की तरफ की बात कर रहे हैं, हाइट के बारे में बात कर रहे हैं, हम लोग सरफेस की एयर की बात नहीं कर रहे हैं, हम लोग जो नीचे वहां नहीं, हम लोग ऊपर जो एयर है वहां बात कर रहे हैं। ऊपर आपने देखा इक्वेटर के पास क्या था, हाई प्रेशर है ना, और यहां पर क्या है, यहां पर हमने देखा था यहां पर ऊपर लो प्रेशर है। मैं ऊपर बात कर रहा हूं पोल्स के ऊपर की तरफ, है ना। अब यहां पे विंड्स जो है बेटा, विंड्स, विंड्स जो है मेरी हाई प्रेशर लो प्रेशर की तरफ मूव करेंगे। तो विंड्स को आइडियली कैसे मूव करना चाहिए, इस तरीके से मूव करना चाहिए विंड्स को मेरी, है ना। High pressure low pressure, PGF, PGF का कॉन्सेप्ट यहां लगना चाहिए, है ना। लेकिन आप एक चीज सोचिए कि यहां पर ऊपर की तरफ आपके फ्रिक्शन नहीं है। हमारे सरफेस पे क्या होता है, सरफेस पे हमारे फ्रिक्शन होता है, ऊपर हमारा फ्रिक्शन नहीं है, राइट। और फ्रिक्शन नहीं है तो आप यहां पर कह सकते हैं विंड स्पीड बहुत ज्यादा होगी। तो क्या मैं कह सकता हूं यहां पर velocity will be more, velocity will be more, भाई सरफेस से तो ज्यादा ही होगी वेलोसिटी, क्यों? क्योंकि यहां पर फ्रिक्शन नहीं है, है ना। Because, because no friction is there, because of less friction कह सकते हो, ठीक है। यहां पर फ्रिक्शन है ही नहीं, है ना। तो इस तरीके से आप ये बात समझ सकते हैं। इसको रोक दो। तो यहां पर एक्चुअली क्या है कि यहां पर हमने देखा, मैंने आपको बताया क्या है कि वेलोसिटी यहां कम हो जा रही है, ठीक है। यहां हमें ध्यान देना है ये कि यहां पर क्या हो रहा है, वेलोसिटी आपकी कम हो जाती है ऊपर की तरफ, क्योंकि यार फ्रिक्शन तो है नहीं, है ना। तो ऊपर ये कैसे बिहेव करता है, एक्चुअली हमारा पीजीएफ तो ऐसा ही है, हाई प्रेशर इधर है और लो प्रेशर आगे है, पीजीएफ तो ऐसा है। लेकिन आप जानते हैं ये कहां पर है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। ये हम एग्जाम्पल कहां का ले रहे हैं, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर का ले रहे हैं एग्जाम्पल। अच्छा, इसको ये भी याद रखना कि एग्जाम्पल जो हम लोग ले रहे हैं ये उत्तरी गोलार्ध का एग्जाम्पल है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर का एग्जाम्पल है, ठीक है। और नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्या होगा कि ये विंड जो है, इस विंड को सीधे चलना चाहिए, क्योंकि हमारा पीजीएफ तो यही कह रहा है, प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स, दाब प्रवणता बल तो इसको सीधे जाने के लिए कह रहा है। लेकिन आप जानते हैं कि जो विंड है, हमारा कोरियोलिस फोर्स क्या होता है, वो विंड के 90 डिग्री पे लगता है। ये चीज आपको समझनी है। अगर सपोज आपका इस प्रकार से विंड है ये, ठीक है, ये विंड की डायरेक्शन है, तो कोरियोलिस फोर्स इस पे कैसा लगेगा, कोरियोलिस फोर्स इस पे इस तरीके से लगेगा, ठीक है। कोरियोलिस फोर्स जो है वो इस तरीके से लगेगा। अगर पीजीएफ ऐसा है, ये हमारा एक्चुअल विंड है, तो हमारा कोरियोलिस फोर्स कैसे लगेगा, इस तरीके से, ठीक है। और अगर इस तरीके से कोरियोलिस फोर्स लगेगा तो ये क्या कर रहा है, बेसिकली विंड ऐसे जा रही है, ये विंड को घसीट रहा है, विंड ऐसे जा रही है, विंड को क्या कर रहा है, घसीट रहा है, ये विंड ऐसे जा रही है, विंड को घसीट रहा है। तो होगा क्या यहां पर, होगा ये कि विंड की डायरेक्शन कुछ ऐसी हो जाएगी, विंड की डायरेक्शन कैसी हो जाएगी, फर्स्ट स्टेज में ऐसी हो जाएगी। तो यहां पर क्या हो जाएगा, विंड की डायरेक्शन जो है, ये विंड की डायरेक्शन हमारी कैसी हो जाएगी, ये विंड की डायरेक्शन हमारी कुछ कुछ इस प्रकार से हो जाएगी, एक्चुअल विंड हमारा ऐसा हो जाएगा, दिखेगा, है ना। फिर ये आगे बढ़ेगा, फिर ये आगे बढ़ेगा, फिर जब ये आगे बढ़ेगा तो क्या होगा, अब आप याद रखिएगा कोरियोलिस फोर्स जो है वो विंड के 90 डिग्री लगता है, तो अब इस तरह से लगेगा। अब ये विंड को और ज्यादा बेंड करने की कोशिश करेगा और विंड जो है हमारी कैसी हो जाएगी, इस प्रकार से हो जाएगी। विंड हमारी जो है वो इस प्रकार से हो जाएगी। तो यहां पर हम देखते हैं क्या, यहां पर आते आते हम देखते हैं कि ये विंड जो है, ये विंड आते आते यहां पर इस एंड में ये विंड हमारी इस प्रकार से टर्न कर जाती है, ठीक है। और ये विंड्स आपको ऐसे नजर आती हैं 30 डिग्री पे, 30 डिग्री पे आप देखेंगे तो ये विंड आपको इस प्रकार से नजर आएंगी, ठीक है। मतलब ये एकदम लैटिट्यूड के पैरेलल चलने लगती है। इनको जाना कहां था, हाई प्रेशर से लो प्रेशर यहां पहुंचना था, इनको पहुंचना था हाई प्रेशर से लो प्रेशर यहां पर, लेकिन ये क्या हो जाती है, ये 30 डिग्री पे ऐसे आपको हॉरिजॉन्टल हो जाती है, 30 डिग्री के पैरेलल हो जाती है। अगर 30 डिग्री यूं जा रहा है तो ये भी इसके पैरेलल हो जा रही है, ठीक है। इसका मतलब यह है कि ये जो 30 डिग्री अक्षांश हमारा है, जो 30 डिग्री अक्षांश है उसके ये पैरेलल हो जाएंगे। अब अच्छा एक चीज बताइए मुझे, ये कब तक ऐसे पैरेलल चलती रहेंगी? क्या ये हमेशा ऐसे पैरेलल चलती रहेंगी? ये कितनी ऊंचाई पे है? क्या ये विंड्स जो है ठंडी नहीं होंगी? ये विंड्स ठंडी होंगी। ये विंड्स क्या होंगी? ये विंड्स आपकी जो है ये पैरेलल तो हो ही जाएंगी, इसके साथ साथ ये विंड्स जो हैं ये क्या हो जाएंगी, एयर हमारी ठंडी हो जाएंगी, इट विल बिकम कोल्ड. और ठंडी हो जाएंगी तो भारी हो जाएंगी, और भारी हो जाएंगी तो ऑब्वियस सी बात है ये क्या होंगी, ये विंड्स जो हैं ये विंड्स इस प्रकार से यहां पर डिप करेंगे। विंड्स क्या हो जाएंगी, विंड्स जो हैं वो इस प्रकार से डिप करना प्रारंभ कर देंगी, सतह पे जाना चालू कर देंगी। तो आप देखेंगे कि ये विंड्स जो कि पैरेलल चल रही हैं ये डूब जा रही है, ठीक है, ये आपका सिंक कर जा रही है इस प्रकार से। तो यहां देखिए आप, तो इनको जाना तो कहां चाहिए था, जाना चाहिए था इनको सीधे इधर, यहां पर हाई प्रेशर से, हाई प्रेशर से लो प्रेशर आना चाहिए था, लेकिन होगा क्या कि यहां पर कोरियोलिस फोर्स की वजह से, बिकॉज ऑफ कोरियोलिस फोर्स, और कोरियोलिस फोर्स क्या है, अर्थ का रोटेशन है, अर्थ का रोटेशन है, इसकी वजह से ये डिप कर जा रही है नीचे, है ना। एक्चुअली डिप ना करती है, चलती रहती है, लेकिन ठंडी होती है बहुत। इसलिए क्या होता है कि हमारा 30 से लेके, एक्चुअली 35 से लेके, 35 डिग्री से लेके लगभग 25 डिग्री या 20 डिग्री तक ये जो है यहां पर एयर नीचे डिप करती है। यहां पर एयर क्या होता है, नीचे की तरफ क्या होंगी आपकी, सिंक करेंगी, यहां पर अवरोहण होगा, यहां पर डिसेंडिंग एयर होगी, ठीक है। अब ऑब्वियस सी बात है, ये जो एयर है ना, ये एयर नीचे आते आते, ये नीचे आते आते क्या हो जाती है, गर्म हो जाती है बहुत, है ना। और नीचे आते आते गर्म होके ये क्या होती है, यहां पर बहुत ज्यादा हाई प्रेशर होता है। यहां बेसिकली क्या होता है, नीचे आते आते यहां पर इनको बहुत ज्यादा हाई प्रेशर मिलता है, और ये हाई प्रेशर की वजह से क्या होती है, इस प्रकार से टर्न कर जाती है। ये हाई प्रेशर की वजह से इस प्रकार से क्या होती है, ये आपका ये बेंड कर जाती है, टर्न करके इस तरफ मूव कर जाती है। एक चली जाती है 60 डिग्री की तरफ और एक चली जाती है किस तरफ, एक चली जाती है हमारा 0 डिग्री की तरफ, ठीक है। तो ये इस तरीके से बेंड हो जाती है। अब एक चीज बताओ यहां पर मुझे, यहां पर अगर एयर नीचे गिर रही है और आप अगर यहां खड़े हैं तो यहां पर क्या होगा, कैसा प्रेशर होगा, ऑब्वियस सी बात है, ये एयर नीचे आ रही है तो एयर को दबा रही है, यहां पर कंप्रेशन हो रहा है एयर का, तो यहां पर प्रेशर कैसा होगा? तो आप बोलेंगे सर उच्च वायु दाब होगा। ऐसी जगह पे यहां पर प्रेशर कैसा होगा? हाई प्रेशर होगा, उच्च वायु दाब होगा, ठीक है। लेकिन यहां पर एक एक्सेप्शन है। यहां पर एक्सेप्शन क्या है? यहां पर हाई प्रेशर भी है और हाई प्रेशर के साथ साथ यहां पर हाई टेम्परेचर भी है। आप कहेंगे सर ये कैसे पॉसिबल है? क्योंकि सर आपने तो बताया था अभी कि अगर उच्च तापमान होगा, अगर उच्च तापमान होगा तो उच्च तापमान में एयर जो है वो गर्म होकर ऊपर उठेगी। बिल्कुल यहां पर भी कोशिश करती है एयर, एयर ऊपर उठने की कोशिश कर रही है लेकिन उठ नहीं पा रही। तो आप बोलेंगे कैसे बोलते चलो, तो यहां पर क्या है, यहां हाई प्रेशर के साथ यहां पर हाई टेम्परेचर भी है। यह बड़ी बात है कि हाई प्रेशर के साथ हाई टेम्परेचर है। अब आप कहेंगे सर यहां तो गर्म एयर जो है, एयर को गर्म होना चाहिए, ऊपर उठना चाहिए। बिल्कुल यहां पर कोशिश भी ऐसी थी, यहां पर एयर ऊपर उठने की कोशिश करता है, लेकिन फिर क्या हो रहा है, लेकिन फिर जो है यहां पर आप जानते हैं अर्थ का रोटेशन जो है ना वो इस टेम्परेचर पर ओवर पार कर दे रहा है, उसको ओवर पार कर दे रहा है। मतलब कि टेम्परेचर जो आपका यहां पर है वो इतना ताकतवर नहीं है कि वो अर्थ के रोटेशन के प्रभाव को क्या कर पाए, कम कर पाए, ठीक है। यहां पर मैं आपसे क्या बोल रहा हूं, यहां पर यह बोल रहा हूं कि हमारा यहां पर अगर आप देखेंगे, ठीक है, तो अर्थ जो है, अर्थ अर्थ रोटेट कर रहा है और उसकी वजह से कोरियोलिस फोर्स लग रहा है। कोरियोलिस फोर्स की वजह से क्या हो रहा है, कोरियोलिस फोर्स की वजह से विंड्स की डायरेक्शन चेंज हो जा रही है, विंड्स की डायरेक्शन चेंज हो जा रही है, इस तरह हो जा रही है। ये 30 डिग्री के लैटिट्यूड के पैरेलल है, ये ऐसे जा ही नहीं पा रहा है, ये मुड़ ही जा रहा है, यहां पहले ही मुड़ गया। क्यों? क्योंकि डिफ्लेक्शन इतना हो गया और ये ठंडा है, और ये ठंडा है, मतलब कि यहां टेम्परेचर भी काम कर रहा है और आपका ये कोरियोलिस फोर्स भी काम कर रहा है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह हुआ कि यहां पर अगर आप देखेंगे, ठीक है, यहां पर अगर आप देखेंगे तो आपको एक चीज बड़ी क्लियरली समझ लेनी है। क्या क्लियरली समझ लेना है कि यहां पर ये जो 30 डिग्री वाला है ये डायनेमिकली इंड्यूस्ड तो है, ये डायनेमिकली इंड्यूस्ड तो है। आप बोलेंगे सर डायनेमिकली इंड्यूस्ड मतलब कि ये गतिक जनित तो है। यहां पर इस वाले जोन में, इस वाले जोन में हम ये कह सकते हैं कि बेसिकली यहां पर ये कैसे बना है। अगर आपसे पूछा जाए ये प्रेशर, हाई प्रेशर ये कैसे बन रहा है, तो आप कहेंगे सर ये हाई प्रेशर बन रहा है because of earth's rotation. ये तो ठीक है, लेकिन यहां पर टेम्परेचर, तापमान का भी खेल है, ठीक है। यहां पर जो है एयर अगर ठंडी नहीं होगी, अगर ये कूल एयर नहीं होंगी तो ये सिंक ही नहीं करेंगी। लेकिन वास्तव में एक बार तो सिंक करना ही पड़ेगा, क्योंकि मैंने आपको बताया कितनी देर तक ऐसे चलती रहेंगी, ये ठंडी होंगी और ठंडी होकर नीचे ही की तरफ सिंक करेंगी, ठीक है। और जहां पर सिंक करेंगी, जहां पर सिंक करेंगी वहां पर प्रेशर कैसा होगा, हाई। लेकिन यहां हाई टेम्परेचर क्यों है, यहां हाई टेम्परेचर क्यों है? क्योंकि आप याद करिए मैंने आपको बताया था कि जहां हाई प्रेशर होता है वहां पर कभी भी क्लाउड्स फॉर्म नहीं होते हैं। आप कहेंगे हां सर ये तो बताया था। और सोचिए 25 से लेकर 35 डिग्री पे क्या यहां पर बहुत ज्यादा सनरेज स्लांटिंग होगी?
नहीं। इनफैक्ट 23 एंड हाफ डिग्री पे तो आप जानते हैं नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में 21 जुलाई को परपेंडिकुलर होती है, है ना। इसका मतलब यहां पर स्लैंटिंग भी नहीं होंगी सनरेज। इसका मतलब इंसोलेशन, जो सूर्य से रोशनी आ रही है, जो इंसोलेशन है वो भी यहां पर हाई होगा। इसका मतलब क्या होगा, यहां पर इंसोलेशन आपका हाई है और इंसोलेशन हाई है, इसीलिए तो आपका टेम्परेचर क्या है, टेम्परेचर यहां पर हाई है। तो बारिश भी नहीं हो रही है, एयर ऊपर भी नहीं उठ रही है और इंसोलेशन भी ज्यादा है, तो यार ये तो अलग ही कंडीशन हो गई। ये कंडीशन बेसिकली आपकी क्या है, ये कंडीशन है डेजर्ट की कंडीशन। ये अगर कंडीशन आप देखेंगे तो ये कंडीशन कैसी है, ये कंडीशन है डेजर्ट की। जहां पर आप देख रहे हैं, जहां पर आप देख रहे हैं कि यहां पर आपको डेजर्ट मिलेगा। क्यों? क्योंकि टेम्परेचर भी ज्यादा है, बारिश भी नहीं हो रही है, प्रेशर है हाई, तो यहां पर आपको डेजर्ट मिलेगा। और ये स्पेशल कंडीशन है, और ये कंडीशन कैसा है, डायनेमिकली इंड्यूस्ड। तो अगर मैं यहां पर बात करूं, अगर हम लोग इसके बारे में यहां बात करें, ठीक है, इसके बारे में यहां पर देखें अपने इस डायग्राम में, तो यहां पर हम क्लियरली समझ सकते हैं कि ये जो है विंड इस तरीके से नीचे की तरफ आएगी, ये नीचे की तरफ आएगी और फिर इधर जाएगी ये, और ये इस तरफ जाएगी, ठीक है। अब क्या मैं ये बोल सकता हूं, ये वाला जो हमने बोला ये हमारा क्या है, गतिजनित है, डायनेमिकली इंड्यूस्ड है, ठीक है। और यहां से अगर आप देखेंगे, यहां से अगर आप देखेंगे तो आपका एक विंड इस तरफ जा रहा है, एक विंड यहां से इस तरीके से निकल रही है, ठीक है, और दूसरी आप देख रहे हैं एक इस तरीके से निकल रही है इधर जाने वाली। मतलब कि ये जो 30 डिग्री से 35 डिग्री है, ये जो आप देख रहे हैं यहां पर 30 डिग्री से लेके 35 डिग्री, ये नॉर्थ में 30 से लेके 35 डिग्री, और साउथ में आप देख सकते हैं यहां पर 30 से लेके 35 डिग्री, ठीक है। ये जो है ये बेसिकली क्या है, ये आप कह सकते हैं विंड को जनरेट कर रहा है, है ना, ये विंड्स को जनरेट कर रहा है, यहां से विंड्स आपकी पैदा हो रही हैं। और कौन सी विंड्स पैदा हो रही हैं, तो एक आपकी कहलाती है व्यापारिक पवनें, जो हमने बताया ये वाली, और एक जो ये वाली है इनको हम बोलते हैं पछुआ पवन, इनको हम क्या बोलते हैं, पछुआ पवन, ठीक है। इनको हम बोलते हैं वेस्टर्लीज, इनको हम बोलते हैं क्या, वेस्टर्लीज, ठीक है। तो वेस्टर्लीज यहां से बेसिकली पैदा हो रही है, यहां से आप कह सकते हैं वेस्टर्लीज पैदा हो रही है, ठीक है। तो इनके बारे में अगर हमें लिखना हो, इनके बारे में लिखना हो तो कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो हम लोग यहां पर लिख सकते हैं इसके बारे में, ठीक है। तो आइए इसके बारे में हम लोग लिख लेते हैं यहां पे, ठीक। आप हेडिंग डाल लीजिए यहां पर, इसमें लिखेंगे आप sub tropical, sub tropical high pressure belt, sub tropical high pressure belt, ठीक है। तो यहां पर आप हाई प्रेशर बेल्ट के बारे में बात कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। यहां पर बात कर रहे हैं किसके बारे में, उपोष्ण, यहां पर बात कर रहे हैं उपोष्ण उच्च वायु दाब पेटी, उपोष्ण उच्च वायु दाब पेटी के बारे में बात कर रहे हैं। क्या ये बात समझ में आ रही है आपके? उपोष्ण उच्च वायु दाब पेटी के बारे में बात। अब यहां पर आपको एक समझना है चीज क्या, यहां पर आपको यह समझना है कि इसमें इसका विस्तार कहां पर है। तो ये बेसिकली 30 से लेके 35 डिग्री नॉर्थ साउथ हेमिस्फीयर दोनों में रहता है। दोनों आप हेमिस्फीयर में, दोनों गोलार्धों में 30 से लेके 35 डिग्री पे आपको ये मिलेगा, ठीक है। इनको जो है हम लोग हॉर्स लैटिट्यूड भी कहते हैं, इन्हें जो है हॉर्स लैटिट्यूड्स भी कहा जाता है, इन्हें क्या है अश्व अक्षांश भी कहा जाता है, अश्व अक्षांश कहा जाता है, ठीक है। अब इन्हें अश्व अक्षांश क्यों कहा जाता है, इसके पीछे एक कहानी है, इसके पीछे एक कहानी है, थोड़ी सी कहानी में इंटरेस्टिंग कहानी है, इसलिए बता देता हूं मैं यहां पर। अब यहां पर आप देखिए अगर, तो जैसे आप यहां देख रहे थे, जैसे आप यहां पर देख रहे थे कि कोई भी एयर नहीं है, उसी प्रकार आप देख रहे हैं विंड इस तरीके से मूव कर जा रही है और इस आदमी पे, इस व्यक्ति पे कोई भी विंड नहीं पड़ रही। मतलब कि ये वाला जो जोन है ये भी कुछ डोल्ड्रम जैसा होगा, है ना। ये जोन भी जो है ये भी किस कुछ क्या है, डोल्ड्रम जैसा है जोन आपका। तो यहां पर होता क्या है, यहां पर भी एयर आपको बहुत कम मिलती है, यहां पर भी एयर बहुत कम मिलती है। तो यहां पर भी हम कह सकते हैं क्या, यहां पर भी हम कह सकते हैं, ठीक है, कि हमारा यहां पर कह लीजिए ये जो हॉर्स लैटिट्यूड है ये क्या है, वीक विंड एरिया है, ये क्या है, वीक विंड जोन है, ठीक है। तो आप यहां पर कह सकते हैं कमजोर पवन का क्षेत्र है ये, ये कमजोर पवन का क्षेत्र है, इतना हम लोग क्लियरली कह सकते हैं, ये कमजोर पवन का क्षेत्र है, वीक विंड जोन है ये, ठीक है। तो यहां पर आपने क्या देखा, यहां पर आपने देखा हॉर्स लैटिट्यूड, हॉर्स लैटिट्यूड अश्व अक्षांश आपने देखा, यहां पर वीक विंड जोन आपको ये नजर आ रहा है। अब ये वीक विंड जोन क्यों है, क्योंकि विंड्स जो हैं वो जैसे ही आती हैं नीचे पूरा उतर ही नहीं पाती हैं, पहले ही वहां इतना हाई प्रेशर होता है कि वो लो प्रेशर की तरफ भाग जाती है, ठीक है। यहां पर अगर आप देखेंगे तो यहां पर हो क्या रहा है बेसिकली, यहां पर हो ये रहा है कि यहां पर ये पूरा नीचे उतर पाए, ये विंड्स पूरी आपकी जो एयर है ये एयर नीचे उतर पाए, इससे पहले ही ये एयर क्या होती है, ये एयर डाइवर्ज कर जाती है, है ना। और यहां पर क्या हो जाता है, वीक विंड हो जाता है। लेकिन यहां पर आपका वीक विंड जो है ये डोल्ड्रम से कैसे आपका अलग है, है ना, it is different from doldrum. यहां पर लिख सकते हो it is different from doldrum, different from doldrum. ये डोल्ड्रम से कैसे अलग है, डोल्ड्रम में भी तो विंड्स नहीं चल रही है, तो फिर ये डोल्ड्रम से कैसे अलग है? It is doldrum different from doldrum because, because यहां पर लिख लो, because it is a high pressure zone, it is a high pressure zone. तो ये जो जोन देख रहे हो ये क्या है, हाई प्रेशर है, वहां लो प्रेशर था। तो आप यहां लिख सकते हैं, यहां पर क्लियरली लिख सकते हैं कि यह डोल्ड्रम से भिन्न होता है, या डोल्ड्रम से भिन्न होता है क्योंकि यह उच्च वायु दाब क्षेत्र है। तो आप वीडियो पॉज करके लिख सकते हैं, यह डोल्ड्रम से भिन्न होता है क्योंकि यह उच्च वायु दाब क्षेत्र है, ठीक है। ये चीज आपके क्लियरली समझ में आ जानी चाहिए। दूसरी चीज यहां पर आपको लिख लेना है, ठीक है, क्या कि trade winds, ट्रेड विंड्स, ठीक है, मतलब कि व्यापारिक पवनें, ट्रेड विंड्स, व्यापारिक पवन, ठीक। दूसरा and westerlies, and westerlies, and westerlies, ठीक है, जिसको आप बोलते हैं पछुआ पवन, पछुआ पवन, westerlies, originates, originate, originate from this belt, from this, originate from this belt, इसी बेल्ट से क्या हो रही है, इसकी उत्पत्ति हो रही है। तो लिख सकते हैं व्यापारिक पवनें एवं पछुआ पवनों की उत्पत्ति इसी, इसी पेटी सर पेटी से होती है, ठीक है। और दूसरी याद रखिएगा कि ये जो आपका है, ठीक है, ये बेल्ट जो है, ये बेल्ट जाना जाता है किसके लिए, वार्म डेजर्ट्स के लिए। ये बेल्ट जाना जाता है किनके लिए, वार्म डेजर्ट्स के लिए। तो आपके जितने भी वार्म डेजर्ट हैं, आपके जो भी गर्म मरुस्थल हैं, थार, अरब के मरुस्थल, ठीक है, फिर आपका सहारा, अटाकामा, है ना, ग्रेट सैंडी, विक्टोरिया, मोजावे, है ना, सोनोरन, जो भी आपके डेजर्ट्स हैं वो सारे डेजर्ट्स कहाँ हैं, वो सारे डेजर्ट्स इसी बेल्ट पे पड़ते हैं, थर्टी डिग्री वाले बेल्ट पे पड़ते हैं, ठीक है। और इस थर्टी वाले डिग्री बेल्ट पे याद रखिएगा कि रेनफॉल नहीं होती है। और यहां पर, यहां पर आपको याद रखना है क्या कि आपका यहां पर टेम्परेचर भी क्या होता है, मैक्सिमम। अर्थ में सबसे ज्यादा टेम्परेचर, सबसे अधिकतम तापमान आपको यही मिलेगा। क्यों? क्योंकि यहां पर सोचिए बारिश ही नहीं हो रही है और आसमान एकदम खुला है, बादल होते तो एटलीस्ट बादलों से टकरा के कुछ प्रकाश जो है वो वापस लौट जाती, लेकिन यहां बादल ही नहीं है, है ना। और ये तीस डिग्री के आसपास है, मतलब कि यहां पर जो सूर्य की किरणें हैं वो बहुत ज्यादा तिरछी भी नहीं है, इसलिए यहां पर सबसे ज्यादा आपको क्या मिलेंगे, सबसे ज्यादा गर्म क्षेत्र आपको यही मिलेंगे। फिर चाहे वो लीबिया हो, पाकिस्तान हो, ईरान हो, है ना, भारत हो, सब गर्म क्षेत्र आपको यहीं पर मिलेंगे। तो यहां पर याद रखिएगा टेम्परेचर मैक्सिमम होता है, ठीक है, यहां पर मैक्सिमम टेम्परेचर होता है और यहां पर प्रेशर क्या होता है, हाई होता है। तो यहां पर जो टेम्परेचर और प्रेशर के बीच में रिलेशन है उसको ओवर पार कौन कर जा रहा है, उसको ओवर पार कर जा रहा है अर्थ का रोटेशन, ठीक है। तो यहां पर याद रखिएगा कि ये जो बेल्ट है, ये जो बेल्ट है, ठीक है, ये क्या है हमारी डायनेमिकली इंड्यूस्ड बेल्ट है, डायनेमिकली इंड्यूस्ड बेल्ट। और ये कैसे डायनेमिकली इंड्यूस्ड है, ये कैसे हमारी गतिक जनित है, क्यों बोला मैंने गतिक जनित है, तो यहां याद रखिएगा कि ये गतिक जनित इसलिए है क्योंकि यहां पर हमने देखा कोरियोलिस फोर्स की वजह से हॉरिजॉन्टल हो जाती है एयर थर्टी डिग्री के, है ना, मतलब कि ऐसे सपोज ये ऊपर का मैं बता रहा हूं, ऊपर का, ये मैं सरफेस के ऊपर का बता रहा हूं, मैं सरफेस वाली विंड का नहीं बता रहा हूं। यहां पर अगर इक्वेटर है तो यहां पर इक्वेटर पे क्या है, सरफेस में, सरफेस में तो लो प्रेशर है, लेकिन जब आप ऊपर गए तो क्या मिला आपको, हाई प्रेशर मिला। और जब आप थर्टी डिग्री पे जा रहे हैं तो क्या हो रहा है कि विंड्स को चलना तो यूं चाहिए था, लेकिन विंड्स क्या होती है, विंड्स करते करते ऐसे घूम जाती है, है ना। विंड्स को जाना तो कहां चाहिए था, जाना तो सीधे चाहिए था, जाना तो सीधे चाहिए था 90 डिग्री के पास, लेकिन वहां नहीं जाती है और विंड्स क्या हो जाती है, विंड्स इस तरीके से मुड़ जाती है, ठीक है। और क्या हो जा रही है ये, ये 30 डिग्री लैटिट्यूड जो है उसके पैरेलल हो जा रही है, उसके समानांतर चल रही है। और फिर क्या होगा, ऑब्वियस सी बात है, ये क्या हो जाएंगी, ठंडी हो जाएंगी, ये बाद में ठंडी हो जाएंगी, और ठंडी हो जाएंगी तो नीचे गिरेंगी, ठंडी हो जाएंगी तो क्या होगा, नीचे गिरेंगी, और नीचे आते आते वो गर्म होती जाएंगी, नीचे आते आते गर्म होंगी, जैसे जैसे वो गर्म होंगी वैसे वैसे नमी को निचोड़ लेंगी। मैंने जो आपको पहले कॉन्सेप्ट बताया, जैसे जैसे वो नीचे आएंगी वैसे वैसे वो गर्म होंगी, और गर्म होंगी तो क्या करेंगी, वो हमारे मॉइस्चर को एटमॉस्फेयर से एब्जॉर्ब कर लेंगी, और उसकी वजह से वहां पर क्या हो जाएगा, ड्राइनेस हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो बेल्ट होती है ना, ये ड्राई बेल्ट होती है। क्या होती है, ये शुष्क क्षेत्र है, ये शुष्क क्षेत्र है, ठीक है। और ऐसे क्षेत्र में हमेशा क्या होता है, एंटी साइक्लोनिक कंडीशन होती है। हमेशा क्या होगा, एंटी साइक्लोनिक कंडीशन। तो यहां पर प्रति चक्रवाती स्थिति होती है, एंटी साइक्लोनिक कंडीशन होती है, प्रति चक्रवाती स्थिति यहां पर होती है, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, sub tropical high pressure belt. अब हमारा बचा क्या, अब हमारा बचा आप देखेंगे अगर, तो हमारा बचा यहां पर आप देख सकते हैं कि ये वाली बेल्ट जो है, दिस बेल्ट, हाँ ये देखिए, तो यहां पर हमने देखा यहां पर क्या है, हाई प्रेशर है, और ये हाई प्रेशर जो हमने देखा ये किसकी वजह से है, रोटेशन ऑफ अर्थ की वजह से है, कोरियोलिस फोर्स की वजह से है, रोटेशन ऑफ अर्थ, पृथ्वी के घूर्णन गति के कारण है, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, डायनेमिकली इंड्यूस्ड है। ये क्या है, टेम्परेचर से इसका मतलब कम है, ये डायनेमिकली इंड्यूस्ड ज्यादा है। हालांकि टेम्परेचर भी रोल प्ले कर रही है, अगर ये यहां पर एयर जो है हमारी कोल्ड एयर ना हो तो ये नीचे ही नहीं गिरेगी, लेकिन ये कोल्ड हो क्यों रही है, क्योंकि ये आपको मैंने बताया कि कोरियोलिस फोर्स काम कर रहा है और ये इस तरीके से नीचे आ रही है। अब यहां पर आप बताइए मुझे, ये वाली जो एयर है जो पोल से आ रही है ये बहुत कोल्ड होंगी, और यहां से जो एयर आ रही है ये बहुत वार्म है, डेजर्ट से आ रही है, ये बहुत गर्म होंगी। दोनों जब टकराएंगी, दोनों जब टकराएंगी, गर्म और ठंडी हवाएं जब टकराएंगी तो क्या होगा, ऑब्वियस सी बात है कि धरती के नीचे तो घुसेंगी नहीं। अगर टकरा रही हैं, अगर ये टकरा रही है यहां पर तो ड्रिल करके नीचे तो जाएंगी नहीं, ऑब्वियस सी बात है टकरा रही है तो ऊपर ही जाएगी, टकराव होगा तो ऊपर जाएगा। लेकिन ऊपर कौन सी एयर जाएगी, तो ऊपर जो है यहां पर, ऊपर जो है ये जो वार्म एयर है यहां से आ रही, ये वार्म एयर क्योंकि हल्की होगी, ये वार्म एयर इसलिए ऊपर चली जाएगी। ये वार्म एयर क्या होगा, इस प्रकार से ऊपर चली जाएगी, ठीक है। और यहां पर जो है ये वार्म एयर ऊपर चली जा रही है, क्यों जा रही है? अच्छा ये इतनी भी वार्म नहीं है, आप बताइए मुझे 60 डिग्री लैटिट्यूड, 60 डिग्री अक्षांश ध्रुवों के पास इतनी क्या वार्म होंगी एयर? नहीं, इतनी तो नहीं होंगी यार, है ना, ठंडी ही होंगी, बहुत ज्यादा वार्म नहीं होंगी। लेकिन तब भी मतलब आप जब मैं बोलता हूं ना वार्म, तो इसको अगर मैं बोल रहा हूं कि यहां पर इसका टेम्परेचर है माइनस फाइव डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है, और ये वाली टेम्परेचर मान लो फोर डिग्री सेंटीग्रेड है, ठीक है, तो दोनों के कंपैरिजन में क्या है, दोनों के कंपैरिजन में ये वाली वार्म है, ऐसा है वार्म। चार डिग्री सेंटीग्रेड वाली भी वार्म है, क्योंकि इधर से जो आ रही है वो माइनस में है, वो ध्रुवों से आ रही, पोल से आ रही है, भाई पोल से आ रही है तो बहुत ठंडी होगी, राइट। और ये कहां से आ रही है, ये आ रही है हमारे डेजर्ट वाले एरिया से, थर्टी डिग्री से, गर्म क्षेत्र से आ रही है, मरुस्थल से आ रही है, डेजर्ट से आ रही है, तो ऑब्वियस सी बात है गर्म होगी। लेकिन तब भी ये 60 डिग्री पहुंचते पहुंचते 4 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाती है। लेकिन दोनों में कंपैरिजन होगा तो कॉन्ट्रास्ट होगा, और कॉन्ट्रास्ट होगा तो क्या होगा, गर्म एयर जो है ये ऊपर की तरफ उठ जाएगी, ये वाली एयर क्या होगी, ऊपर की तरफ उठ जाएगी, ठीक है। और जो ये वार्म एयर है, ये जो कोल्ड एयर है, ये बेसिकली इस तरीके से नीचे यहां चली जाएगी, इस तरीके से यहां नीचे क्या होगा, इस तरीके से ये रहेगी, और इसी के सहारे पे आपकी जो है ये ठंडी हवा जो है वो सॉरी जो गर्म हवा है वो ऊपर चली जाएगी, ठीक है। तो यहां पर भी, यहां पर भी आप देखेंगे तो कैसा प्रेशर है, यहां पर भी लो प्रेशर है। लेकिन क्या यहां पर टेम्परेचर की वजह से लो प्रेशर है? भाई टेम्परेचर की वजह से तो 4 डिग्री सेंटीग्रेड वाली एयर जो है उसको ऊपर ही नहीं उठना चाहिए। यहां पर इसलिए है ये, ये इसलिए है क्योंकि यहां पर जो ये एयर आ रही है, ठीक है, ये जो एयर आ रही है यहां से और इधर से जो आपकी एयर आ रही है, ये दोनों टकरा रही हैं, टकराने की वजह से हो रहा है, टेम्परेचर की वजह से नहीं। और ये एयर ऊपर जाएगी, एयर ऊपर जाएगी इस प्रकार से, एक एयर इस तरफ चली जाएगी, है ना, और एक एयर इस प्रकार चली जाएगी। क्योंकि यहां पर आप देखते हैं यहां पर क्या है, यहां पर है लो प्रेशर, यहां पर है लो प्रेशर, यहां हो जाएगा हाई प्रेशर ऊपर, और यहां भी है क्या, हाई प्रेशर। ऊपर कुछ अलग सिनेरियो है, ऊपर कुछ अलग सिनेरियो है, नीचे कुछ अलग सिनेरियो है। नीचे यहां लो प्रेशर, यहां हाई प्रेशर, यहां लो प्रेशर, यहां हाई प्रेशर, क्योंकि एयर ऊपर उठी तो लो प्रेशर, ठीक है, किसी भी कारण वजह से उठी। अब टकरा के उठ रही है, गर्मी की वजह से उठ रही है, कुछ भी हो सकता है। लेकिन क्या मैं इसको बोल सकता हूं कि यह भी जो है डायनेमिकली है, यह भी हमारा क्लियरली, ये भी हमारी जो क्लियरली है गतिजनित है, ये भी आप कह सकते हैं कि ऑब्वियस सी बात है टेम्परेचर की वजह से नहीं है, ये भी गतिजनित है। अगर एयर टकराती ना आके, एयर टकराएंगी नहीं तो खड़ी नहीं होंगी, ठीक है। तो ये चीज आपको देख रहे हैं आप, ये हमारे प्रेशर बेल्ट्स हैं, ठीक है। तो यहां आप देख सकते हैं ये है हमारा 60 डिग्री से 65 डिग्री के बीच में उपध्रुवीय, है ना, इसको हम लोग सब पोलर बोलते हैं। सब पोलर, ये सब पोलर कहां पर है, 60 से लेके 65 डिग्री के बीच में, ठीक है। और ये जो आप देख रहे हैं ना, ये ये एक जो धार बन जा रही है यहां पर, इसको बोलते हैं फ्रंट, इसको हम बोलते हैं फ्रंट। ये फ्रंट आपका 60 डिग्री पे पड़ता है। इसी 60 डिग्री से 65 डिग्री पे आपके शीतोष्ण चक्रवात आते हैं, टेम्परेट साइक्लोन्स आते हैं। क्यों आते हैं, कैसे आते हैं, उसके लिए आपको फ्रंट समझना पड़ेगा, तब आप जाके आगे क्या समझ पाएंगे, आप वाताग्र समझेंगे, फ्रंट समझेंगे, तो आपको शीतोष्ण चक्रवात समझ में आएगा। लेकिन आखिरी हमारा जो प्रेशर बेल्ट बचा है वो 60 डिग्री वाला है। इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं, वो हम लोग लिख लेते हैं, है ना, जो आपको मालूम होनी चाहिए। आपके पेपर में आए तो आपको, आप ये नहीं कहेंगे कि हिमांशु सर ने बताया नहीं। तो ये होता है आपका sub polar, sub polar low pressure belt. अब ये प्रेशर बेल्ट जो है कैसा है, ये sub polar low pressure belt है, ठीक है, क्लियर है बात यहां पर आपकी। तो ये है आपका उपध्रुवीय निम्न वायु दाब पेटी, उपध्रुवीय निम्न वायु दाब पेटी। अब ये कहां से कहां तक है, तो याद रखिएगा 60 से लेके 65 डिग्री नॉर्थ से साउथ है, ठीक है, ये जो प्रेशर बेल्ट है ये डायनेमिकली इंड्यूस्ड है, ठीक है, इसको आप बोल सकते हैं ये क्या है, ये डायनेमिकली इंड्यूस्ड है, ये टेम्परेचर की वजह से नहीं है क्योंकि टेम्परेचर तो यहां पर बहुत ठंडा था, ठीक है, ये टेम्परेचर तो यहां पर बहुत ठंडा था, ठीक है, डायनेमिकली इंड्यूस्ड है, तो यहां पर आप कह सकते हैं ये गतिजनित है। दूसरी चीज याद रखिएगा, दूसरी चीज याद रखिएगा, ये प्रेशर क्यों बनता है, क्योंकि यहां पर कन्वर्जेंस हो रहा है, किसका, convergence of, convergence of polar cold polar easterlies, convergence of cold polar easterlies, ठीक है, एंड एंड यहां पर है आपका वेस्ट वार्म वेस्टर्लीज, इनका कन्वर्जेंस हो रहा है, इनका कन्वर्जेंस हो रहा है, उसकी वजह से जो वार्म एयर है वो ऊपर उठ जा रही है, ठीक है, तो इनकी वजह से ये बन रहा है, कन्वर्जेंस है, तो इसको हिंदी में लिख सकते हो, यह है कोल्ड पोलर, ठंडी ध्रुवीय पूर्वी पवन, ठंडी ध्रुवीय पूर्वी पवन एवं गर्म पछुआ पवन, एवं गर्म पछुआ पवन के अभिसरण के कारण, के अभिसरण के कारण यहां पर क्या होता है, यहां पर आपको लो प्रेशर मिलता है, ठीक है। ये चीज आपको समझनी है, ये चीज आपको अपने दिमाग में बैठा लेनी है, ठीक। तो यहां पर आपने देखा क्या है, ये हमारा, ये हमारा सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट है, सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट है। एक चीज यहां पर लिख लीजिएगा कि यहीं पर it is famous for what, fronts. ये क्या है, ये फ्रंट्स के लिए फेमस है, वाताग्र के लिए फेमस है। आप बोलेंगे सर वाताग्र होता क्या है, देखो बड़ा बड़ा ही लंबा टॉपिक है, लेकिन इसको छोटे में मैं बता देता हूं। तो एक ये काल्पनिक ढाल है बेसिकली, ये क्या है, एक काल्पनिक ढाल है, एक इमेजिनरी स्लोप है। आप क्या बोल सकते हैं, ये एक इमेजिनरी स्लोप है, या आप कह सकते हैं काल्पनिक ढाल है। इमेजिनरी स्लोप बोल लो या हिंदी में लिख लो काल्पनिक ढाल, है ना। और इस ढाल के सहारे एक तरफ रहती है आपकी क्या, एक तरफ रहती है आपकी कोल्ड एयर, कोल्ड भारी एयर होती है, कोल्ड एयर जो होती है भारी होती है, एक तरफ रहती है कोल्ड एयर और एक तरफ आपका होता है क्या, वार्म एयर, एक तरफ आपकी होती है वार्म एयर जो कि आपकी हल्की होती है, ठीक है। और ये जो इमेजिनरी, भाई एक चीज बताओ, फ्रंट क्या होता है? फ्रंट मतलब होता है ऑपोजिट कॉन्ट्रास्ट वाली एयर मासेस, है ना, विपरीत विपरीत विशेषताओं वाली जो आपकी वायु राशि है वो आमने सामने है। जैसे हम बोलते हैं बैटल फ्रंट, बोलते हैं ना बैटल फ्रंट, इधर पाकिस्तान खड़ा इधर हम खड़े हैं और बीच में क्या है, फ्रंट है, दोनों विपरीत हैं, मानसिकता विपरीत है। वैसे ही एक आपकी गर्म वायु राशि है, एक आपकी ठंडी वायु राशि है, दोनों आमने सामने खड़े हैं और बीच में ये जो बन गया ये एक काल्पनिक ढाल बन जाती है, काल्पनिक ढाल, है ना, जिसके सहारे वार्म एयर जो है ऊपर की तरफ चढ़ती है, वार्म एयर ऊपर की तरफ चढ़ती है। ये जो काल्पनिक ढाल है ना, ये ढाल जो येलो कलर का मैंने मार्क करा, ये हाईलाइट कर रहा हूं, ये है तुम्हारा फ्रंट। ये क्या है, फ्रंट। अब फ्रंट अलग अलग किस्म के होते हैं, कोल्ड फ्रंट, वार्म फ्रंट, वो हम लोग बाद में करेंगे, है ना, वो हमारा बाद का टॉपिक होगा, तो आपको वहां पर समझ में आएगी। तो यहां पर बेसिकली आप देखेंगे तो क्या है, यहां पर याद करेंगे कन्वर्जेंस हो रहा है, कन्वर्जेंस से ही आपका फ्रंट बन रहा है। और याद रखिएगा इसी कारणवश ये जो बेल्ट है, ये बेल्ट फेमस है किसके लिए, टेम्परेट साइक्लोन्स के लिए फेमस है। ये किसके लिए फेमस है, टेम्परेट साइक्लोन्स के लिए, ठीक है। ये याद रखिएगा, शीतोष्ण, ये शीतोष्ण चक्रवात के लिए फेमस है। मैं फिर से बता दे रहा हूं बेटा, ये किसके लिए फेमस है? शीतोष्ण चक्रवात के लिए फेमस है, ठीक है। तो कुल मिला के यहां पर अगर हम लोग देखें अपने प्रेशर बेल्ट को, यहां पर हम लोग अगर अपनी प्रेशर बेल्ट को देखें इस तरीके से, ठीक है, हाँ ये तो ये है हमारी प्रेशर बेल्ट, ये है हमारी प्रेशर बेल्ट ऐसे अर्थ पे, है ना। इधर भी हम लोग ने हॉरिजॉन्टल डायग्राम के माध्यम से भी इधर हमने प्रेशर बेल्ट समझ रखी है। अब एक्चुअली क्या है कि यहां पर जो ये सेल बन जाना है ना, सेल, इनका नाम है यार, इनको हम बोल रहे हैं क्या, हेडली सेल, हेडली कोशिका। इनको हम लोग क्या बोल रहे हैं, हेडली कोशिका बोल रहे हैं, ठीक है। इन्हीं को बोलते हैं हेडली सेल। इसी यहां पर देख रहे हो, इसको बोलते हैं Ferrel cell, Ferrel cell, Ferrel कोशिका, और इसको बोलते हैं पोलर सेल, इसको बोलते हैं क्या, पोलर सेल, ठीक है। ये हमारे सेल भी हैं, ये हमारे सेल भी हैं। तो ये एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन वाले चैप्टर में हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। लेकिन यहां पर आप जो देख रहे हैं, यहां पर ये देख रहे हैं आप, एक प्रेशर बेल्ट है हमारी, ठीक है, ये एक प्रेशर बेल्ट है, ये एक प्रेशर बेल्ट है। इसी तरीके से नीचे भी हमारी प्रेशर बेल्ट है, ठीक है, और high pressure low pressure, high pressure low pressure वाली बेल्ट है। इनमें से आप देख सकते हैं कि दो जो हैं, जो इक्वेटर वाली प्रेशर बेल्ट है और पोल्स वाली प्रेशर बेल्ट है, ये थर्मली इंड्यूस्ड है तापमान की वजह से, और दो आपकी जो 30 डिग्री वाली है और 60 डिग्री वाली है, ये अर्थ के रोटेशन की वजह से आपकी बनी है, ठीक है। तो ये आपका जो है ये प्रेशर बेल्ट टॉपिक में मैंने आपको पूरी चीज बताई। लेकिन एक चीज आपको बता दूं जाते जाते कि ये हमारी जो प्रेशर बेल्ट है ये परमानेंट नहीं है। ये जो प्रेशर बेल्ट है ये प्रेशर बेल्ट शिफ्ट होती रहती हैं, सन के मूवमेंट के अकॉर्डिंग ये क्या होती हैं, शिफ्ट होती हैं। तो ये जो है यहां से हम लोग स्टार्ट करेंगे एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन, और हम लोग बात करेंगे कि जो हमारे विंड पैटर्न है, विंड पैटर्न सरफेस पे कैसे चलता है, और हमारा विंड जो है वो अपर एटमॉस्फेयर पे, अपर ट्रोपोस्फेयर पे कैसे चलता है, वो हम लोग समझेंगे एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन में, जो कि मेरा नेक्स्ट फोकस में टॉपिक आएगा। तब तक के लिए इस टॉपिक को एंजॉय करिए, इस टॉपिक को याद करिए, अच्छे से समझिए। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, take care, bye bye.